Hi friends, what's up? So now we are revising a chapter which is called as Prevention of Money Laundering Act 2002. So ये हमारा कंटिन्यूएशन चल रहा है revision series for May 22 and November 22 का। जल्दी से अपनी टीचर के बुक में, मॉड्यूल में, जो भी आपके पास स्टडी मटेरियल है वहां से निकाल लीजिए, because we are starting with POMELA. क्या शुरू करने जा रहे हैं हम लोग इसको बेटा? POMELA, Prevention of Money Laundering Act 2002, 2002। अब 10 मार्क की वेटेज का चैप्टर है, 2 मार्क एमसीक्यू मान लीजिए तो 12 मार्क के आसपास का आपको मिलेगा मिलेगा। People appearing for paper number 6D, बेटा 2 रुपए एक्स्ट्रा आप देखे ना स्विस बैंक के अंदर, सेम है, थोड़ा सा और एक्स्ट्रा पार्ट भी है वहां पर, बट 85-90% सेम यही है, 10% कुछ और एक्स्ट्रा था, थोड़ा सा वो शेड्यूल वेड्यूल दे रखे पीछे, बाकी पूरा सेम है। तो आपका 6D का भी यहाँ पर Revision हो रहा है। तो Prevention of Money Laundering Act 2002। I again repeat boss, it's a revision class, it's not a regular batch, it's not a crash course, not a fast track batch. यहाँ पर हम खाली रिवाइज करेंगे विद एग्जाम ओरिएंटेड थिंग्स, ठीक है। Let's start. अगर आपको किसी को डिटेल लेक्चर चाहिए please refer to the website, ठीक है। आ जाओ। Prevention of Money Laundering Act 2002, Prevention of Money Laundering Act 2002। Sir prevention मतलब क्या हो गया? रोकना, ऑफ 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 का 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 सर मनी पैसा पैसा, लॉन्ड्रिंग लॉन्ड्रिंग स्त्री स्त्री नहीं पता, होल्ड ऑन, एक्ट कानून कौन से ईयर में आया था? 2002, क्या उसको 2002। सर लॉन्ड्रिंग मतलब क्या? बेसिकली हवाला करना। क्या करना बच्चों? हवाला, ओवरहेड्स। I hope आपको पता होगा हवाला क्या होता है, मेरे को नहीं पता एक्चुअली हवाला क्या होता है, मतलब ना मैंने सुना, ना कभी देखा, ना कभी किया, कभी नहीं ऐसा किया। कौन बोला भाई? झूठ बोला? हाँ चौमार देगा सब। कौन बोला, कौन बोला? अब सुनो, लॉन्ड्रिंग का मतलब क्या होता है। अब फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल क्या, मैं मुंबई में हूं, ठीक है। अब मेरे को है ना, मेरे को है ना मुंबई में एक खोखा चाहिए, समझते हैं? एक खोखा 1 करोड़ रुपया, 10 पेटी चाहिए, 10 लाख रुपया, सुना होगा ना ऐसा कुछ। अब अपने जो करण भैया है वो रहते हैं जयपुर में। अब जयपुर के जितने भी बच्चे हैं, मतलब जितने भी पापा लोग हैं, पैसा ही पैसा, अरे बड़े बड़े पैसा, पूरा कच्चे का पैसा बोलते हैं। सुना होगा ना आप लोगों ने कच्चे का पैसा, ब्लैक मनी। तो कलकत्ता और जयपुर, राजस्थान, ये दो जगह ऐसा जहां पर बहुत ही कैश होता है। वैसे मैं नहीं बोल रहा ऐसे, मतलब लोग कहते हैं, मेरे को नहीं पता, मैं जब लोगों को सुनता मैं तुम्हें बता रहा हूं। अब मैंने करण को बोला, करण करण करण, मेरे को मुंबई में 1 करोड़ रुपए चाहिए। बोला सर टेंशन मत लो, मैं भिजवाता हूँ। तो कोई जो बच्चा होगा, जो पढ़ाकू बच्चा होगा, बोला हाँ सर सर वो जाएगा बैंक में, बैंक में जाएगा, वो आरटीजीएस का फॉर्म भरेगा, एंड आरटीजीएस का फॉर्म भरेगा, वो आपके अकाउंट में आ जाएगा। ओ हो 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 बेटा, अगर बैंक में पैसा आएगा तो सर जीएसटी लगेगा, ए सर इनकम होगा तो इनकम टैक्स लगेगा, सर लोन होगा तो लोन वोन दिखाना पड़ेगा। अपने को चाहिए रोकड़ा, कैश, कैश मांगता है, कैश मांगता है।
करण गया वहां के एक हवाला एजेंट के पास, उसने क्या किया, एक करोड़ रुपया दिया। आधे घंटे में, आधे घंटे में, एक घंटे में, दो घंटे में मुंबई, मुंबई का जो बंदा है, उस हवाले एजेंट का जो कुरियर पार्टनर बोलते हैं, आपने सुना होगा ऐसा एक वर्ड जब आपने आर्टिकलशिप किया, आंगड़िया, आंगड़िया, वो अपने एजेंट को मुंबई वाले को देगा। सर वो पहचानेगा कैसे आपको? मैं क्या करूंगा, मेरे पास एक दस रुपए का नोट होगा, उस नोट का एक नंबर होगा, वो मैं करण को दूंगा। मतलब करण नोट नंबर one two one two three four five six, ये मेरा नोट का नंबर है। तो करण क्या करेगा, उस एजेंट को वहां दे देगा। वो एजेंट अपने मुंबई वाले एजेंट को नंबर देगा। मैं जाऊंगा ना, मैं उसको जानता ना वो मेरे को जानता, मैं क्या करेगा, वो नोट देगा दस रुपए का, दस रुपए चला गया, वापस नहीं मिला, दस रुपए चला गया, एंड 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 एक करोड़ रुपया हाथ में मुंबई में दो घंटे के अंदर। वाह बड़ा वाह, क्या स्कीम है सर, वाह स्कीम है। अरे इलीगल है क्या ये? इलीगल। तो ये तो मैंने आपको इंडिया लेवल का एग्जांपल दिया, मेरे को चाइना से पैसा चाहिए, चाइना, चाइना से तो ऐसे सर अपना कट्टर चल रहा है। तो वो क्या बोलते हैं, अगर दूसरी देश से या दूसरी जगह से आप कुछ अनअकाउंटेड मनी, आप अनअकाउंटेड असेट्स कुछ इंडिया में मंगाते हो तो क्या हो जाती है वो सर, उसको बोलते हैं मनी लॉन्ड्रिंग। उसको प्यार से हम कहते हैं हवाला, हवाला करना पाप है, ऐसा किताब में लिखा हुआ है, ठीक है। मेरे को मत देखो, मेरे को मत देखो, अपन ये सब नहीं करते ना, अपन बताते, ये सब कुछ नहीं होता, मुझे नहीं पता, ठीक है। आपकी बुक में जो दे मैं आपको वही पढ़ा रहा हूँ। तो दैट्स बेसिकली your money laundering. अब मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के अंदर और बहुत सारे ऑफेंसेस हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल, ध्यान से सुनना, कौन बोला भाई washing powder Nirma, washing powder Nirma, washing powder Nirma, वही लग रही सकता दूध सी सफेदी निरमा में आई रंगीन कपड़ा, तो मेरे को आगे नहीं आता, ठीक है, एकदम सेम लग रही है ना। अब ये मेरा इंडिया है, मैं हूं मुंबई में, ठीक है। अब क्या है, अपने दुबई में, दुबई में हूं, मेरी मर्जी, ये मेरा वर्ल्ड मैप है, मैं दुबई किधर भी बनाऊं, तुम्हारा क्या जाता है, तुम अपनी बुक में बनाओ। हमारे एक शेख साहब है, शेख मोहम्मद अब्दुल उल फकीर अमीर खान करण साहब, ये हमारे शेख साहब है। क्या होता है, ये दुबई में अल हबीबी अल हबीबी वल्ला वल्ला वहां लैप डांस करते हैं। अब लैप डांस क्या होता है बच्चों, ये डाउट डाउट ही रह जाएगी जीवन भर, ये इसको मैं करके दिखा नहीं सकता, मेरा पार्ट टाइम जॉब नहीं है। शेख साहब वहां पैसे कमाते हैं। अब मैंने शेख साहब को बोला, शेख साहब वल्ला वल्ला हम का मुंबई में पैसा मांगती, शेख साहब बोले हम तुमको मुंबई में पैसा देती, कितना पैसा मांगती तुमको? हम बोले हमको दो ही करोड़ रुपया मांगती। तो एक रास्ता क्या है, शेख साहब जाएंगे दुबई के बैंक में, Western Union money transfer, Thomas Cook, HDFC bank, वहां जाके पैसा दे देंगी, ठीक है। एंड वो बैंक वाले क्या करके वो पैसा इंडिया में भेज देगी, मुंबई में भेज देगी, बराबर ट्रांसफर करके, करेक्ट। बट ये कौन सा बिजनेस से पैसा कमाया, कहां से पैसा आया, हमेशा ऐसा शक रहेगा। अब शेख साहब गलत गलत काम करके पैसा कमा रहे हैं, बराबर, वो बता नहीं सकता, नहीं सर मैं तो लैप डांस किया था वहां से पैसा कमा, मैं तो पोल डांस किया था, पोल समझ सकता, पोल पोल पोल, नहीं सर नहीं बता सकता, इज्जत क्या रह जाएगी, वहां लोग इसको शेख समझते हैं, वहां पर कुछ और करता है, सर नहीं, नहीं चलेगा। तो शेख साहब ने क्या किया, ये पैसा भेजा पाकिस्तान, पाकिस्तान से पैसा गया अफगानिस्तान, अफगानिस्तान से पैसा गया नेपाल, नेपाल से पैसा गया श्रीलंका, श्रीलंका राम सेतु के तहत होते हुए ये पैसा पहुंचा Mumbai. So at the end क्या हुआ, शेख साहब का पैसा घूम फिर के मुंबई से आया ना। अब अज्यूम करो, अज्यूम अज्यूम ऐसा होना नहीं चाहिए, भगवान ऐसा होना नहीं चाहिए। अज्यूम करो मुंबई में पैसा पकड़ा गया, मुंबई में जब बेटा पैसा पकड़ा गया तो पुलिस आके बोले भाई ये भी पैसा कहां से आया? मैं बोला लंका से आया। श्रीलंका वाले, श्रीलंका पैसा कहां से आया? नेपाल से आया। वही साहब जी नेपाल से आया, नेपाल से आया। नेपाल वाले बोले कहां से? अफगानिस्तान से आया। ढिसके आओ, ढिसके आओ, अफगानिस्तान चले गए वो लोग। अफगानिस्तान से पैसा कहां से? पाकिस्तान से आया। अरे भैया पाकिस्तान कहां से आया? दुबई से पैसा आया। जब तक अथॉरिटीज जो भी है इस एक्ट की पहुंचेंगे तब तक शेख साहब और मेरा एक और ट्रांजैक्शन हो चुका होगा। ये भी क्या है? मनी लॉन्ड्रिंग। क्या है बच्चों? ये भी money laundering. When you change the origin, when you change the source, when you change the origin, when you change the source, it is called as money laundering. समझा? तो ये भी मनी लॉन्ड्रिंग में आ गया, हवाला भी मनी लॉन्ड्रिंग में आ गया, चेंजिंग ऑफ सोर्स भी आपका मनी लॉन्ड्रिंग में आ गया। और क्या होता है सर मनी लॉन्ड्रिंग? मजा आया सर, मजा आया बेटा। एक होता है प्लेसमेंट, एक होता है लेयरिंग और एक होता है इंटीग्रेशन। पीएलआई बोलते हैं इसको हम लोग। तीन लेवल्स है, placement, layering, integration. Placement, layering, integration. अब देखो मैंने कुछ गलत ढंग से पैसा कमाया, गलत ढंग से पैसा कमाया, अब तुम करो, देखो ऐसा होता नहीं है, मैं बता रहा हूँ, आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। अरे बच्चे ने फीस दी अपने को कैश में, एग्जाम्पल है, ऐसा होता नहीं है, कोई कोई लिखेगा ना कुछ भी कमेंट में, ठीक है, नहीं तो पता चला इनकम टैक्स वाले मेरे घर पे आ जाएंगे। देखो इनकम टैक्स वालों, पुलिस वालों, फॉर्मूला के अथॉरिटी वालों, ये सारी बातें काल्पनिक है, उनका वास्तविक जीवन से कोई लेना देना नहीं है, मैं पहले बता रहा हूँ। It's is only for the fun and the example of the class. तो बच्चों ने कैश में पैसा दिया, no income tax, no GST, रोकड़ा रोकड़ा, बराबर। तो मेरी जो इनकम थी वो अनअकाउंटेड इनकम है, बराबर। पैसा आया अपने पेन ड्राइव का, गूगल ड्राइव का, बुक्स का पैसा आया, क्लासेस का पैसा आया, अपन क्या किया, उससे बीएमडब्ल्यू खरीद लिए। चलो बीएमडब्ल्यू बीएमडब्ल्यू का टायर खरीद लिया अपन। अभी शक्ल देखो अपनी, एकदम गरीब, सब फुल गरीब, एकदम मतलब गरीब अमीर लगता है आपके सामने, पर अपने पास बीएमडब्ल्यू है, या ब्लैक कलर, जेट ब्लैक। <laughs> अबे हेलो <laughs> ठीक है, अपने पास बीएमडब्ल्यू है। तो मैंने क्या किया, मेरा जो अनअकाउंटेड, मेरा जो इलीगल जो मनी था, ठीक है, बिकॉज इट्स अनअकाउंटेड इनकम, मैंने क्या किया उसको, उससे मैंने गाड़ी खरीद ली, मैंने एक एसी खरीद लिया, एक पंखा खरीद लिया, ट्यूबलाइट खरीद लिया, कंप्यूटर खरीद लिया, लैपटॉप खरीद लिया, आईपैड खरीद लिया, पेंसिल खरीद लिया, अरे भैया ये माउस है, माउस, माउस भी खरीद लिया मैंने। तो मेरे लिए तो वो इलीगल था ना, पर जिससे मैं खरीद कर उसका तो लीगल होगा, बराबर। तो मैंने जो मेरी इलीगल अनअकाउंटेड मनी थी उसको इंडिया के टेंडर में, इंडिया के लीगल टेंडर चैनल में इंट्रोड्यूस कर दिया। अरे मेरे लिए इलीगल पर तुम्हारे लिए तो लीगल होगा। अगर तुम्हारी दुकान से मिठाई खरीद के लेकर आया, जोधपुर वासी हो, अपने चतुर्भुज के गुलाब जामुन मुझे बहुत पसंद है, तो चतुर्भुज वाले से मैं गुलाब जामुन लेकर दस किलो गुलाब जामुन, हर बच्चे को Law के पेन ड्राइव के साथ गुलाब जामुन, गुलाब जामुन, गुलाब जामुन। तो भैया मेरे लिए तो वो इलीगल है, पर चतुर्भुज वाले के तो भैया लीगल होगा ना वो, बरोबर। तो इसको क्या किया मैंने, प्लेसमेंट कर दिया। तो मेरे, मेरी जो इलीगल मनी थी, मेरी जो अनअकाउंटेड मनी थी, मैंने क्या कर दिया उसको इंडिया के लीगल चैनल में डाल दिया। That's called, that's called as placement, that's called as placement. Sir what is layering? अभी क्या हुआ था, आठ नवंबर दो हज़ार सोलह को हादसा हो गया था। आठ नवंबर दो हज़ार सोलह को हादसा हुआ था। अरे भैया अबे नोटबंदी, और कोई बंदी नहीं बोला अपन ने, नोटबंदी हुई थी, नोटबंदी, अरे डीमोनेटाइजेशन, बरोबर। अभी क्या है, अपने पास पच्चीस करोड़ रुपए था कैश, एग्जाम्पल है। अपन ने क्या किया, अपने सारे स्टाफ को, सारे बच्चों को बोला लाइन में खड़े रहो, कीप वन इन डिस्टेंस, हर को ढाई ढाई लाख रुपए दिया, हर को ढाई ढाई लाख रुपए दिया, और मैंने कहा तुम्हारे अकाउंट में डाल दीजिए, इकतीस मार्च के बाद मेरे को तुम बैंक से निकाल के दे देना। तो यहां पर क्या हुआ, मेरी जो बड़ी अमाउंट थी, मेरी जो बड़ी बड़ी अमाउंट थी, मैंने क्या किया, छोटा छोटा टुकड़ा किया, छोटा छोटा टुकड़ा क्या कर दिया उसको, लेयरिंग कर दिया। तो मेरी जो इलीगल मनी थी आज भी इलीगल ही है। देखा होगा ना आपने, सुना होगा ऐसा कुछ हुआ होगा दो हज़ार सोलह में, आई थिंक आप हाँ छोटे होंगे बट ठीक है, नॉलेज हो गई थोड़ी सी। Layering, so what is integration? छोटे छोटे अमाउंट को बड़ा अमाउंट कर दिया। आपने एक मूवी देखी होगी, शिवाजी द बॉस, याद है ऐसा कुछ, शिवाजी द बॉस, इबिराम, याद है ऐसा कुछ? तो वो क्या करता है, वो लोगों से पैसा इकट्ठा करवाता है और उनके जो विदेश में, यूएस में जो रिलेटिव्स है उनको बोलता है कि वहां आके मुझे पैसा दे। तो अमाउंट का छोटा छोटा टुकड़ा किया एंड वहां विदेश में आके उसको पूरा पता है, वो मूवी का ध्यान होता है, पूरा ट्रक भर के पैसा होता है। That's called integration, that's called integration. Sir वो भले वो चेंज ऑफ सोर्स हो, भले वो हवाला हो, भले वो प्लेसमेंट हो, भले वो लेयरिंग हो, भले वो इंटीग्रेशन हो, कुछ भी हो, सब मिला के क्या होता है मेरा मनी लॉन्ड्रिंग, मनी लॉन्ड्रिंग। सर और क्या होता है मनी लॉन्ड्रिंग में? अरे एक्चुअली क्या है, अभी अपने पता है डीटी का पेपर समुंदर है, तुमको बाहर से कितना भी चिल्ला चिल्ला कर लो, yes people, yes people, good morning, good evening, good night, yes people, कितना भी कर ले, पर एट द एंड तुम थोड़ा बहुत तो मन का ही लिखोगे। नरेंद्र मोदी जी कॉन्सेप्ट, फुल मन की बात है ना, कोई हंसेगा नहीं।
अब क्या हुआ, अपन ने सोचा कि अभी गर्मी का सीजन आ रहा है, बच्चों को वैसे बहुत स्ट्रेस है, तो अपन हर एग्जाम सेंटर के बाहर वन फोर्टी फाइव का पेपर शुरू डेढ़ बजे, और फिर सेकंड शिफ्ट रखते थे अपन साढ़े चार सवा चार बजे, क्योंकि डीटी में लोग चार सवा चार बजे निकलना शुरू कर देते। अपन क्या किए, चालू हो गए drugs drugs drugs, सब स्टफ स्टफ सब स्टफ स्टफ स्टफ, चरस, गांजा, heroin, marijuana, cocaine, brown sugar, LSD, paper, ठीक है, वीड, सब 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 अपन बेच रहे। आओ आओ, छोटी सी पुड़िया, छोटी सी पुड़िया, मतलब ऐसा मूवी दिखा रहे टिक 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 करके ऐसा वाला, अरे मेरा रोज का काम नहीं है रे, तो अपन वहां बेच रहे हैं। सवा चार बजे मेरे को पता है डीटी में लोग आ ही जाते हैं बाहर, अपन बेच रहे। कॉस्टिंग में तो तीन बजे बाहर आ जाते हैं, ग्रुप टू ये बेनिफिट होता है। तो अपना क्या है, तो मस्त इनकम फ्रॉम बिजनेस। मेरे को पुलिस वाले पकड़ के ले गए, बोला सर आपने पैसे कमाए, बोला हाँ। अरे मेहनत के पैसे, कड़ी धूप में तीन बजे कॉस्टिंग के टाइम में, तीन बजे कड़ी धूप में डीटी में सवा चार बजे मैं बाहर खड़ा होके, और वो भी सीए वाले बच्चों को मैं बेच रहा हूं, उनको सबसे पहला चाहिए सर डिस्काउंट, उनको पहला क्या चाहिए डिस्काउंट, सर पेटीएम कैशबैक कर देना सर, सर मेरा दोस्त भी लेगा कितना डिस्काउंट देगा सर, पेनड्राइव में तो इतना डिस्काउंट मांगते हैं, तो ये लोग ड्रग में तो लेंगे, लेंगे डिस्काउंट दे दे के सर क्या कमाए, कुछ बचता ही नहीं सर, इतना खर्चा वर्चा। एक सेकंड, ड्रग्स बेचे सर आप, ड्रग्स बेचे हो, सही है कि गलत है? सही है कि गलत? Boys behave yourself. Sir तो गलत है, गलत है। It is also offence in money laundering. Drugs व्रग्स बेचना भी it's an offence in money laundering. समझा आपको चीजें? अब क्या हुआ, अपने एक जयपुर के स्टूडेंट है टीना, अरे पापा पैसा ले, पैसा बहुत पैसा पापा का, एकदम बिल्डर है, बिल्डर पापा फुल पैसा, बॉडी बिल्डर, बिल्डर है, बिल्डर, बिल्डिंग बनाते हैं, बहुत पैसा है। हमने क्या किया, टीना को किडनैप कर लिया। अब क्या है, मेरे से अकेले से तो होगा नहीं, तो मैं फिर अपना एक एक है अलग सा बच्चा, बहुत सारे बच्चों को पता होगा चीज, सुमित, मैं सुमित, मैं सुमित को फोन किया, सुमित क्या एवर रेडी बॉय है, एवर रेडी बैटरी उसके सामने फेल है, हर वक्त चार्ज रहता है ये। मैं सुमित अपने को टीना को किडनैप करने का, बहुत पैसा चाहिए अपना, सो अरे सारा टेंशन मैं आएगा आगे, मैं मैं आएगा। अब क्या है, अपना एक स्टूडेंट है अतुल, ये मुंबई में रहता है अतुल, तो मैं और सुमित टीना को किडनैप कर लिया। अरे भगवान, बड़े बड़े भारी है। हम पापा को फोन किया, पापा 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 आपकी बेटी हमारे कब्जे में है, अगर आपको आपकी बेटी सही सलामत चाहिए तो हमसे आप, अरे नहीं, आप हमें एक करोड़ रुपए दे दो। पापा बोले आप रख लो, नहीं चाहिए। कैसे पापा है रे। फिर फोन किया, पापा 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 आपकी बेटी हमारे कब्जे में है, अगर आपको आपकी बेटी चाहिए तो हमको पचास लाख रुपए दे दो। पापा बोला अरे हमको नहीं चाहिए रे, रखो तो। पापा देखो लास्ट फाइनल फिगर ना आपका ना मेरा, पापा ग्यारह हजार रुपए फाइनल फिगर, ग्यारह हजार रुपए। पापा बोले ठीक है मैं आता हूं। तो पापा आए, तो बच्चों पापा आए गाड़ी में, पापा आए गाड़ी में, पापा के पास एक आईफोन भी था, ठीक है। अब पापा आए, पापा से हमने ग्यारह हजार रुपया कैश लिया, ग्यारह हजार रुपया कैश लिया। पापा जो एक गाड़ी लाए थे, ये हमने गाड़ी भी रख ली। पापा के पास आईफोन था, आईफोन भी ले लिया। अरे पापा के पास एक है ना जंजीर थी, जंजीर, अरे कुत्ते के बांधने वाली नहीं, गले में जो बांधते हैं सोने की चेन, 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 वो भी ले लिया हमने। और टीना को दे, अरे पापा अरे बड़ी भारे, कितना खाते, कितना कैसा खिलाते तो इसको, सारे दिन को पिज्जा चाहिए, पिज्जा, चीज बर्स्ट, वो भी एक एक टाइम में लार्ज साइज चार पिज्जा खा गई है। जितना हम कमाए नहीं उतना तो हमारा एक्सपेंस हो गया यहाँ पर, हम लोग लॉस में चल रहे पापा, भेज दिया टीना को। अब हमने किडनैपिंग की है, सुना ना, फिरौती, रैंसम मांगते, ransom. Sir it is money laundering, it is also an offence in money laundering. तो मनी लॉन्ड्रिंग में बहुत सारे अलग अलग, ऐसा नहीं खाली पैसों की हेराफेरी है, यहाँ पर और भी बहुत सारी लिस्ट दे रखी है, हमको सारी लिस्ट याद नहीं करनी है। कुछ शेड्यूल्ड ऑफेंस होते हैं, शेड्यूल है तीन ए बी सी, वहां पर दे रखा है कि ये शेड्यूल ऑफेंस में, अगर ये शेड्यूल ऑफेंस है तो you are guilty of offence of money laundering. तो सर हमने गाड़ी कमाई पापा से, हमने ग्यारह हजार रुपए कमाए, हमने आईफोन कमाए, हमने चेन कमाया। ये जो चार चीजें ना, ये जो चार चीजें हैं, इसको अपन Law की भाषा में इस चैप्टर के अंदर क्या बोलेंगे अपन इसको? प्रोसीड्स ऑफ क्राइम। क्या बोलेंगे इसको बच्चों अपन? प्रोसीड्स ऑफ क्राइम। क्या बोलेंगे इसको अपन? ए बाबू बाबू, इसको हम बोलेंगे प्रोसीड्स ऑफ क्राइम। क्या बोलेंगे बच्चों इसको अपन? प्रोसीड्स ऑफ क्राइम। अच्छा, अब मेरे को पता था, मेरे को पता था कि ये पुलिस आएगी मेरे को लेके जाएगी। मैंने क्या किया, ये ग्यारह हजार रुपया अतुल के घर पे रख दिया। ये जो ग्यारह हजार रुपया अतुल के घर पर है, अतुल को नहीं पता मैंने कांड किया है। Sir you are guilty of offence of money laundering. Sumit ने मेरी मदद किया, अरे उठाने में भैया सुमित ने मेरी मदद की, Sumit is guilty of offence of money laundering. ये पैसा अतुल के घर पे रखा था, अतुल के घर पर था, he is also guilty of offence of money laundering. बच्चों he is also guilty of offence of money laundering. तो उसको भी एक बार पुलिस लेके जाएगी, बाद में उसको प्रूव करना पड़ेगा कि बस उसके पास नॉलेज नहीं था इस चीज का। पर एक बार तो sir whoever is involved directly or indirectly, whoever is involved directly or indirectly in the offense of money laundering is guilty of offense of money laundering. अब क्या हुई, तुमको पता मेरे पास दिमाग बहुत तेज है, बहुत, अरे सर बहुत तेज है, हमको पता था पुलिस आएगी हमको पकड़ के लेके जाएगी। हम क्या किए, ये ग्यारह हजार रुपए में से कुछ पैसे का हमने क्या किया, हमने साइकिल खरीद लिया, साइकिल है मेरा, वो कोई हंसेगा नहीं, ह्यूमन बीइंग का साइकिल है, या साइकिल खरीद लिया अपन। और अभी सुबह सुबह क्या बहुत ही तकलीफ होता है, तो सुबह के लिए हम लोग एक लोटा खरीद लिया, लोटा। साउथ बॉम्बे साउथ दिल्ली पीपल लोटा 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 लोटा, अरे खेत में जाते ना पटरियों पर लोटा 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 खरीद लिया हम लोग। पुलिस आई, बोले ये भी लगा गाड़ी दे, मैंने लेके जा गाड़ी, आईफोन दे दे दिया आईफोन। चेन, अरे चेन तो मैंने अपने शेख भाई को भेज दी थी ऊपर विदेश दुबई में, मैं बोला उसको काम आएगा वहां पर। वो भी वो भी प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है, भले वो इंडिया में हो भले वो विदेश में हो। सर वो तो आ नहीं पाएगी, कोई बात नहीं, आ नहीं पाएगी तो उसका वर्थ, वर्थ इंडिया में हम उसको क्या मान लेंगे, वो भी प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है। वो वर्थ को भी उसके, उसके वर्थ को हम क्या मान लेंगे, proceeds of crime. Whether the property is in India और sent abroad, both, both properties are proceeds of crime. Sir Atul के घर पे जो पैसा है वो भी प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है। अब वो पैसे से क्या किए, हम खरीद लिए, क्या खरीदे, लोटा और साइकिल। तो जो लोटा और साइकिल खरीदे, क्या ये, ये, ये भी प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है? The answer is yes, ये भी सब प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है। सर ये लोटा, ये, ये जो साइकिल है, ये भी प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है। मतलब व्हाटएवर प्रॉपर्टी डायरेक्टली और indirectly whether in India और सेंट अब्रॉड, सब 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 मिला के क्या बन जाएगा मेरा प्रोसीड्स ऑफ क्राइम। डेफिनेशन इस चैप्टर की जान है, एग्जाम में आती है। सो देखो मैं मॉडल से कुछ डेफिनेशन है जो आपके लिए बता पढ़ा देता हूँ एक बार आपको, नोट्स में उनका रेफरेंस दिया हुआ है, डेफिनेशन एज इट इज याद करनी पड़ेगी, एग्जाम में आती है। सर एग्जाम में पूरा लिखे अपन, टूटा फूटा इंग्लिश में लिख लो, पर कोशिश करो पूरा लिखने के लिए। डोंट चेंज द मीनिंग, अपनी ओन भाषा में लिखोगे मार्क्स मिल जाएंगे आपको। Sir section two, definition section two में आएगी, क्या बोलता है, तो मैं मॉडल के पेज नंबर 3.3 पर हूँ, 3.3 पहला डेफिनेशन है मेरा मनी लॉन्ड्रिंग का। सर क्या कहता है, sir money laundering has a meaning which is assigned to it in section 3। फिर मनी क्या बोलता है, सेक्शन 2 बोलता है मनी लॉन्ड्रिंग का डेफिनेशन में सेक्शन 3 में दिया हुआ है, तो हम सेक्शन 3 पढ़ते हैं। हुसोएवर, यहां से हुसोएवर डायरेक्टली मतलब मैं, और इनडायरेक्टली अटेम्प्ट्स टू इंडल्ज मतलब सुमित, और नोइंगली असिस्ट और knowingly is a party और is actually involved in any process और activity connected with proceeds of crime. I hope you are clear with proceeds of crime. वो लोटा, साइकिल, आईफोन, गाड़ी, चेन, इंक्लूडिंग उसका concealment, possession, acquisition, use and projecting और क्लेमिंग इन टैक्स। मैं क्या करूँ यहाँ पर, मैं पुलिस वालों को क्या बोलूंगा, अरे भैया ये तो मेरे खून पसीने के मेहनत की कमाई है, मैं उनको कैसा प्रोजेक्ट कर रहा हूँ, कैसा प्रोजेक्ट कर रहा हूँ सर, ये अनटेंटेड प्रोजेक्ट कर रहा हूँ इनको मैं। अनटेंटेड मतलब बेदागी, हिंदी में इसे कहते हैं बेदागी, जबकि इस पर तो दाग लगा हुआ है ना, क्योंकि जो पैसे कमाए हो, ये जो प्रॉपर्टी कमाए हो सर आप ये तो गलत ढंग से कमाए हो, तो इस पर तो दाग लगा हुआ है, पर मैं उसको कैसे प्रोजेक्ट कर रहा हूँ एज अनटेंटेड, एज बेदागी। I am guilty of offence of money laundering. मैंने काम किया है, सुमित ने मेरी मदद की, अतुल ने भी मेरी मदद की इनडायरेक्टली, सर वो भी सबके सब गिल्टी हो जाएंगे मनी लॉन्ड्रिंग के लिए।
Sir, and projecting or it claiming it as untainted property. बेटा अनटेंटेड मतलब होता है बेदागी property. He shall be guilty of offence of money laundering. He shall be guilty of offence of money laundering. He shall be guilty of offence of money laundering. Clear इतना चीज? तो पहले डेफिनेशन आपकी मनी लॉन्ड्रिंग की। नंबर 2, प्रोसीड्स ऑफ क्राइम आ सकती है एग्जाम में। प्रोसीड्स ऑफ क्राइम एग्जाम्पल ध्यान रखो, बहुत सिंपल है सर। वो गाड़ी, वो चेन, वो आईफोन, सर सर सब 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 वो प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है। It says any property derived or obtained directly or indirectly by a person as a result of criminal activity. हमने किडनैपिंग की थी, रैंसम मांगा था हमने, relating to a scheduled offence, act में शेड्यूल में दिया हुआ है सारी चीजें, और the value of such property, अगर प्रॉपर्टी नहीं है तो उसकी वैल्यू, वैल्यू, और where such property is taken or held outside the country then the property equivalent to the value held within the country or abroad. तो भैया अगर विदेश जा चुके तो उसका, उसका भी आप वैल्यू पकड़ लोगे। Sir, proceeds of crime include property not only derived or obtained from the scheduled offense, but also any property which may directly or indirectly be derived or obtained as a result of any criminal activity relatable to a scheduled offense. See, मैंने वो गाड़ी, मैंने वो जो, अ, चेन है, वो जो साइकिल है सर, वो गलत ढंग से कमाई है, तो वो तो मेरा प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है। अब अज्यूम करो वो पैसों से मैंने क्या किया, दूध की डेयरी डाल दी, दूध की डेयरी, वो साइकिल में मैं जाके सुबह सुबह जाके लोगों को डिलीवरी देता हूँ दूध की। सर जो उससे भी आप जो पैसा कमाओगे ना वो भी प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है, क्योंकि उसका जो मेन ओरिजिन है, मेन जो सोर्स है वही गलत था ना सर, वही टेंटेड था। आप उसको प्रोजेक्ट करो अनटेंटेड, तो सर जो भी उससे आप कमाओगे वो भी क्या हो जाएगा सर, वो प्रोसीड्स ऑफ क्राइम मान लेंगे। सर प्रॉपर्टी का था सब लिख देने का, सब प्रॉपर्टी मतलब sir property means any property और assets whether corporeal, incorporeal, movable, immovable, tangible, intangible, सब सब सब, एंड इंक्लूड्स अ डीड इंस्ट्रूमेंट्स जो बता रहा है ओनरशिप, क्या बता रहा है जो ओनरशिप और interest in such property wherever located, wherever located. So property के definitions are corporeal, incorporeal, tangible, intangible, movable, immovable, सब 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 सब, इंक्लूडिंग द जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं ना ओनरशिप के पेपर्स, अग्रीमेंट, सर वो भी क्या हो जाएगा आपका प्रॉपर्टी मान लेंगे हम। Sir what do you mean by payment system? Payment system means a system which is enabled to be affected between a payer and a beneficiary. जो पे कर रहा है पेयर, जिसको दिया beneficiary, involving clearing, payment, settlement service और ऑल ऑफ देम। जैसे भीम यूपीआई हो गया, रेजर पे हो गया आपका, पेमेंट गेटवेज हो गए, सीसी एवेन्यू हो गया आपका, पे यू मनी हो गया आपका, जी पे हो गया आपका। It includes credit card operation, debit card operation, smart card operation, money transfer operation और अदर सिमिलर ऑपरेशन। तो ये डेफिनेशन है किसकी, पेमेंट सिस्टम की, याद करनी पड़ेगी। सर शेड्यूल ऑफेंस तीन होते हैं, शेड्यूल ए, बी, सी, मतलब part A, part B, part C. Part B में अमाउंट दे रखी है, मिनिमम, मिनिमम कितना अमाउंट होना चाहिए, मिनिमम 1 करोड़, मिनिमम 1 करोड़। तो शेड्यूल आपको जो लिस्ट है पूरी याद करने की जरूरत नहीं, आप इतने भी क्वेश्चंस एग्जांपल्स के सब कवर हो जाएगा उसी में। पार्ट ए में है, पार्ट बी में है, पार्ट सी में। पार्ट बी में बोलते हैं तभी जाएगा if the amount of the offence is minimum, minimum 1 crore, minimum 1 crore, minimum 1 crore. Sir transfer का मतलब क्या होता है? Sir transfer include sale, purchase, mortgage, pledge, gift, loan, सब कुछ भी दिया, बेचा, गिफ्ट दिया, लोन दिया, सब सब मिला के क्या हो जाएगा वो ट्रांसफर।
Sir what do you mean by the word banking company? HDFC bank हो गया, सरस्वत बैंक हो गया, बैंक ऑफ इंडिया हो गया। Sir it means a banking company as per Companies Act और a cooperative bank as per Societies Act to which BRA Banking Regulation Act 1949 applies. ठीक है, तो डेफिनेशन है खाली बैंकिंग की। इंपॉर्टेंट, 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 चारों मार्क करो, चारों इंपॉर्टेंट। तो पहली जो डेफिनेशन है बेनिफिशियल ओनर की, अब ध्यान से सुनना। एचडीएफसी बैंक में मेरा धोबी है, धोबी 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 द लॉन्ड्री का है, रामू, रामू का अकाउंट है एचडीएफसी बैंक में। वो स्वैग है रामू का, अपना ही आज तक एचडीएफसी में अकाउंट नहीं है, भाई साहब का है। उसमें कभी 10 लाख आता है, कभी 1 लाख आता है, कभी 20 लाख आता है, कभी 40 लाख आता है। रामू कौन है? धोबी। ये जो अकाउंट है रामू का, ये एक्चुअल अकाउंट है मेरा, मेरा। तो एक्चुअली वो अकाउंट खुलवा रखा है रामू के नाम पर, पैसा वहां पड़ा है मेरा, कौन से बैंक में? एचडीएफसी बैंक में। तो एक एक डेफिनेशन को ध्यान से देखना। पहले मैं बात करता हूं बेनिफिशियल ओनर की। किसकी? बेनिफिशियल ओनर। बेनिफिशियल ओनर कौन होगा sir? It means an individual who ultimately owns और controls a client of a reporting entity. Sir reporting entity कौन हुआ sir? HDFC bank. Reporting entity कौन हुआ सर? एचडीएफसी बैंक। देखो नीचे लिखा हुआ है sir, reporting entity means a banking company, financial institution, intermediary और a person carrying on a designated business और प्रोफेशन। तो वो नीचे बता रहा है क्या, क्या होता है डेसिग्नेटेड, वो बाद में देखते हैं। इसको बोलते हैं अपन FBI, financial institution, banking company, intermediary. So sir reporting entity क्या हो गया मेरी सर? एचडीएफसी बैंक हो गया reporting entity. Sir beneficial owner कौन हो गया? एग्जाम्पल में देखिए तो बेनिफिशियल ओनर कौन हो जाएगा? एबी, क्योंकि अल्टीमेटली वही कंट्रोल कर रहा है किसको? क्लाइंट को। क्लाइंट कौन हो गया? Ramu. It means a person who is engaged in a financial transaction or activity with the reporting entity and includes a person on whose behalf the person who engaged in the transaction activity is acting. तो बेटा रामू कौन हो जाएगा हमारे लिए? ये क्लाइंट हो जाएगा, ये बेनिफिशियल ओनर हो जाएगा और एचडीएफसी बैंक हो जाएगा मेरे लिए रिपोर्टिंग एंटिटी। इसको हम लोग एफबीआई भी बोलते हैं, financial institution, banking company, intermediary. Sir financial institution क्या होता है? Sir financial institution means means क्या क्या? अब फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो डिफाइन किया गया एज पर आरबीआई एक्ट और chit fund company, housing finance company, एंड ऑथराइज पर्सन हो गया, कोई पेमेंट सिस्टम ऑपरेटर हो गया सर, कोई एनबीएफसी हो गई, and the department of post in government of India, ये भी क्या हो जाएगा मेरे साथ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। आ सकता है एग्जाम में एक एक मार्क का, बताओ कौन बीओ है, मतलब बेनिफिशियल ओनर है, कौन क्लाइंट है, कौन एफबीआई है, कौन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। सर इंटरमीडिएरी क्या होते हैं? बिचौले। इंटरमीडिएट कौन सर? बिचौले। कौन कौन sir? Stock broker, sub broker, share transfer agent, banker to an issue, trustee to a trust deed हो गया, एज पर सेबी जितने भी लोग हैं sir, portfolio manager, investment bank, सब आ जाएंगे वहां पर। Sir an association registered under forward contracts regulation act, sir कोई intermediate as per pension fund regulatory development act, sir और recognise stock exchange as per SECRA 1956। तो ये आपको पहचानने के लिए आ सकते हैं, रटा नहीं मारनी है, पहचानने के लिए आ सकती है। पेपर 4 में भी आ सकते हैं, पेपर 6 में भी आ सकते हैं। बहुत लोग करते नहीं है, करके जाना चाहिए इनको। सर रिकॉर्ड्स, रिकॉर्ड मतलब क्या? कोई कागज हुआ, कोई फ्लॉपी में हुआ, कोई डिस्केट में हुआ, मतलब डिस्क में हुआ, कोई पेन ड्राइव में हुआ, कहीं भी हार्ड कॉपी में हुआ, सॉफ्ट कॉपी में हुआ, वो क्या हो जाएगा मेरे लिए? Record. It means records maintain form of books और स्टोर्ड इन कंप्यूटर और such other form as may be prescribe. तो हार्ड कॉपी में हुआ या सॉफ्ट कॉपी में हुआ, क्या हो जाएगा मेरे लिए सर? वो रिकॉर्ड्स, रिकॉर्ड्स। सर फिर ये लोग ने डिफाइन कर रखा है कि सर ये क्या होता है, और a person carrying on a designated business और प्रोफेशन, ये लोग ने नीचे डिफाइन कर दिया सर। तो ये सरकार ने बताया कि भैया रिपोर्टिंग एंटिटी में और कौन कौन आ सकते हैं। A person carrying on activities for playing games of chance of cash और kind and include such activities associated with casino, casino वाले लोग, कसिनो वाले, लॉटरी टिकट्स वाले लोग, ये भी कौन हो जाएंगे सर? ये लोग भी रिपोर्टिंग एंटिटी में आएंगे। सर रिपोर्टिंग एंटिटी क्यों? क्योंकि इनको बोला गया कि आपके पास कभी आप पेमेंट आती है या पेमेंट आप किसी को दे रहे हो तो आप हमें इंटीमेट कीजिए। Sir inspector general of registration appointed as per registration act 1908, inspector general of registration appointed under section 3 of registration act. Sir real estate agent, real estate agent, real estate agent को नीचे डिफाइन कर रखे हैं, कितने वाले लोग हैं वो आएगा आगे। Sir dealers in precious metals, precious stones and other high value goods, मतलब पेंटिंग वेंटिंग बेचते हैं वो लोग भी वो हो जाएंगे persons with designated business. Persons engaged in safe keeping and emission of cash and liquid securities on behalf of other persons as may be notified by CG. It could be like कोई पेमेंट ट्रांसफर एजेंट हो गया, मतलब वेस्टर्न यूनियन मनी थॉमस को वो लोग, and persons carrying on such other activities as may be notified by CG, as may be notified by CG. अब नीचे रियल एस्टेट वालों को डिफाइन किया। सर रियल एस्टेट का मतलब कौन वाला होगा? Sir a person engage in providing services in relation to purchase sale of real estate and having at annual turnover of rupees 20 lakhs और अबव, रुपीज 20 लैक्स अबव मतलब मिनिमम 20 लाख रुपीज का, मिनिमम 20 लाख रुपीज का। सर जो ऊपर बोला ना कि जो कैश का ट्रांजैक्शन दिखता होगा पूरा, it means a person dealer in precious metal, precious stones, a person carrying on designated business profession को वहां पर डिफाइन किया कि if they engage in a cash transaction with a customer equal to rupees 10 lakhs, 10 rupees 10 lakh equal to और अबव रुपीज 10 lakhs, तो मिनिमम 10 लैक्स।
Either carried out in a single operation or in several operation that appears to be linked. मैं बोलता हूँ क्या हुआ, मैंने पेंटिंग बनाया, मंग-, मंगवाया, 15 लाख रुपए कैश दे दिया, तो उसको दिया ना पेंटिंग बेचने वाले को, तो पेंटिंग बेचने वाला कौन हो जाएगा, person carrying on designated business और प्रोफेशन, तो उसको मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट लग जाएगा, तो उसको इंटीमेट करना पड़ेगा अथॉरिटी जो यहाँ पर डिफाइन की गई है। अच्छा मैं क्या बोलता हूँ, अज्यूम करो मैं आ, कोई राजा महाराज के कोई, कोई एंसेस्ट्रल कोई प्रॉपर्टी थी, उनकी छोटी छोटी चीजें मैं लेकर आता हूँ, तो मैंने बोला अगर यार 10 लाख का एक साथ लूंगा तो टेंशन आ जाएगी, पहले 3 लाख का एक सामान लेकर आया मैं, कोई राजा का हार था, फिर राजा का कोई अंगूठी था वो लेकर आया, सर राजा का, राजा का एक बेल्ट था वो लेकर आया, तो ऐसे 2.5 लाख का क्या, फिर 3 लाख का, फिर 2.5 लाख का, फिर 3 लाख का, पर, पर ये तो सर एक ही चीज ट्रांजेक्शन लग रही है ना सर, लिंक लग रही है ना, तो सर यू आर कवर्ड, आपको इंटीमेट करना पड़ेगा किसको, पॉमेला की अथॉरिटी को। किसको इंटीमेट करना पड़ेगा, अच्छा पॉमेला की अथॉरिटी को। सब नई चीजें हैं, आ सकती है एग्जाम में, बहुत लोग नहीं पढ़ते, पढ़ना चाहिए इन चीजों को। तो देखो, तो यहाँ पर सारी डेफिनेशन लिखी है जो मैंने आपको अभी पढ़ाई है। मनी लॉन्ड्रिंग पढ़नी है, प्रोसीड्स ऑफ क्राइम पढ़नी है, प्रॉपर्टी पढ़नी है, पेमेंट सिस्टम पढ़नी है, schedule offence A B C B में 1 करोड़ रुपए की अमाउंट है, फिर बेनिफिशियल ओनर कौन होता है, क्लाइंट कौन होता है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन क्या है, इंटरमीडिएट क्या है, रिपोर्टिंग एंटिटी क्या है। रिपोर्टिंग एंटिटी में 5 नए लोग आए हैं, ठीक है, यहाँ पर लिखो, मैंने वही लिख दिया यहाँ पर, person carrying on designated business और प्रोफेशन कौन कौन सर, पहला कसिनो वाले लोग हो गए, number 2 inspector general as per registration act हो गया, real estate agent having turnover of minimum rupees 20 lakhs, फिर dealers in precious stone, precious metal, high value goods, if they engage in cash transaction with a person of minimum rupees 10 lakhs with a single or multi operations, sir engage in safe keeping of cash and liquid transactions, sir फिर और such other as may be notified by CG। ये नया आया है, याद रखना पड़ेगा आपको, पहचानने के लिए आ सकता है। क्लियर हो गया? डेफिनेशंस आर इंपॉर्टेंट, मतलब मान लीजिए 2 से 4 कोई ना कोई एक दिख ही जाएगा पेपर में आपको। एक सेकेंड ना, ठीक है, So guys I hope आपको समझ में आ गया होगा कुछ डेफिनेशन से ए टू जे की, ये इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़नी पड़ेगी। 20 लाख का रियल एस्टेट के अमाउंट है और वो जो प्रीशियस मेटल्स है वहां पर 10 लाख की अमाउंट है। क्लियर? नेक्स्ट, नेक्स्ट आंसर आता है आपका punishment under POMILA. Punishment under POMILA very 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 important. Section 4 बोलता है कौन सा एक्ट का prevention of money laundering act 2002। So exam में पॉमेला लिख सकते हैं, आंसर इज नो, आपको पूरा लिखना पड़ेगा। बहुत सिंपल है। If any person commits offence of money laundering he will be liable to minimum imprisonment 3 years to 7 years and fine. Amount नहीं है, minimum 3 to 7 years and fine, minimum 3 to 7 years and fine, 3 years to minimum 3 years, maximum is 7, 3 to 7 years and fine. But if, if the offense, offense relates to narcotic drugs and psychotropic substance act, psychotropic substance act, if the offense relates to narcotic drugs and psychotropic substance act 1985, 1985, 1985, then minimum jail आता सेम ही रहेगी 3 years की, maximum हो जाएगा 10 years and a fine, and a fine, minimum 3 years, maximum 10 years and fine, minimum 3 years, maximum 10 years and fine. 4 mark का आंसर है, रिपीटेटिव। सर अगर कोई इंसान है कांड करता है किसका, मनी लॉन्ड्रिंग का, तो minimum is 3 years, maximum is 7 years and fine. अगर ऑफेंस है narcotic drugs and psychotropic substance act 1985 से रिलेटेड, तो minimum 3 years, maximum 10 years and fine, 3 to 7 and fine, 3 to 10 and fine. 1985 पूरा लिखना पड़ेगा, narcotic drugs and psychotropic substance act 1985। Section number कौन सा होता है बेटा ये? सेक्शन नंबर 4, किसका? पॉमेला का। Section number 4 of POMILA 2002। Sir next answer होता है obligation of FBI. Sir obligation of FBI मतलब obligation of reporting entity. Obligation का मतलब कर्तव्य। सर कर्तव्य क्या होता है? डिस्क्रिप्टिव आंसर है, स्ट्रेट फॉरवर्ड थियरी क्वेश्चन आता है। What is the obligation of reporting entity? It says the reporting entity has to keep records and inform the inform the prescribed transaction to the director. Sir director कौन होगा? पॉमेला में जो अथॉरिटी है उसको इंटीमेट करने का। क्या? Who is, who is appointed under this act? क्या इंटीमेट करने का सर? अब अज्यूम करो मेरा जो बैंक अकाउंट है, अ, अ, मेरा नहीं, अपना राहुल का, राहुल का जो बैंक अकाउंट है वो है अज्यूम करो बीओबी में, भाई का जो अकाउंट है हमारे बैंक ऑफ बड़ौदा में है, आर्टिकलशिप चल रही है भाई की, एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल 4000 का स्टाइपेंड आता है, 500 रुपए छोड़ गए, 3500 रुपए डेबिट, विड्रॉ, एटीएम विड्रॉ, फिर 4000 आया, 500 काट के फिर विड्रॉ। ऐसा सालों से, मतलब डेढ़ दो साल से ये ट्रांजेक्शन चल रहा था। अचानक से राहुल के अकाउंट में 1 करोड़ रुपए आता है। वो भाई छोटी बात है कि बड़ी बात है? देखो खुश हो रहा है। <laughs> छोटी बात है कि बड़ी बात है? अरे सर बहुत बहुत बहुत, अरे सर बहुत बड़ी, 1 करोड़ रुपए आ गया। बैंक वाला भी बोला अरे रे रे रे, जिस टीचर के अकाउंट में सालों से डेढ़ साल से 4000 आता है, डुप्पू करके 3500 डेबिट, 4000 आता 3500 डेबिट, बराबर, उसके अकाउंट में अचानक से 1 करोड़ रुपए आ गया।
बहुत बड़ी बात है सर, गुनाह क्या क्या वो कोई नहीं, कोई गलत काम है, मे बी सर वो सीए बन गया होगा, उसकी जॉब लग गई होगी सर, मे बी उसके कोई बिजनेस किया होगा सर, सेल्स के पैसे आए होंगे, लीगल भी तो हो सकता है ना ये, बराबर, थोड़ी इलीगल, लीगल भी तो हो सकता है ना सर ये, हाँ बरोबर। तो सर अब क्या करने का, कुछ नहीं। सो बेटा FBI, financial institution banking company intermediary, मतलब कौन, रिपोर्टिंग एंटिटी, तेरा कर्तव्य है क्या करने का, इसको इंटीमेट कर। किसको इंटीमेट कर, डायरेक्टर को। कौन से डायरेक्टर को, बैंक के नहीं नहीं नहीं, फॉर्मूला के डायरेक्टर को। कौन से फॉर्म में, प्रिस्क्राइब फॉर्म में। कितना फीस, प्रिस्क्राइब फीस, कितना days, prescribe days. So you have to intimate it to the director of Formula within prescribed form, uh, prescribed fees within prescribed days. ठीक है, दैट्स वन ट्रांजैक्शन. सर भाई साहब के अकाउंट में पहले 4 लाख आया, फिर 10 लाख आया, फिर 3 लाख आया, फिर 8 लाख आया, फिर 25 लाख आया। एक महीने के अंदर इतना सारा पैसा आ गया, एक महीने के अंदर। Sir it was not one transaction, it was a series of transaction integrally connected with each other. It is not one transaction, it is series of transaction integrally connected with each other. तो सर एफबीआई तेरा कर्तव्य है क्या कर, इंटीमेट कर, किसको, डायरेक्टर ऑफ फॉर्मूला को, within prescribe form, prescribe days in with prescribe fees. समझा आपको? सो या तो वो वन ट्रांजैक्शन हो या सीरीज ऑफ ट्रांजैक्शन हो integrally connected with each other in one month period. अच्छा भाई साहब क्या कर रहे, 48,000 कैश में डिपॉजिट कर रहे, फिर 42 डिपॉजिट किया, फिर 49 डिपॉजिट किया, फिर 48 फिर डिपॉजिट किया, 43 डिपॉजिट किया। मतलब ये जो पता है अपने एक अमाउंट होती है, अगर आपने कभी कैश डिपॉजिट किया होगा बैंक में 49,999, वहां पर एक अमाउंट होती है, उसको नहीं तोड़ रहा है वो, 49,999 है, उतने तक कैश अलाउड है। अगर जैसे 50 रुपए हो गया तो प्रॉब्लम क्या हो जाएगी बेटा, सर आपको पैन कार्ड देना पड़ेगा, पैन कार्ड। तो भाई साहब क्या कर रहे हैं, भाई साहब क्या कर रहे हैं, वो उसको अमाउंट को तोड़ नहीं रहे, बराबर। ये बात भी आप क्या करोगे, आप इंटीमेट करोगे किसको, फॉर्मूला के डायरेक्टर को। फॉर्मूला कौन इंटीमेट करेगा, रिपोर्टिंग एंटिटी। अच्छा रिपोर्टिंग एंटिटी तेरे को केवाईसी मेंटेन करके रखना है, तो बेटा तेरे को केवाईसी मेंटेन करके रखना है कितने साल तक, 5 साल तक। 5 साल तक, 5 साल कब से, from the date of start of transaction, from the date of start of transaction. So आप केवाईसी मेंटेन करके रखोगे, सॉरी आप डिटेल्स ऑफ ट्रांजैक्शन मेंटेन करके रखोगे, डिटेल्स ऑफ ट्रांजैक्शन मेंटेन करके रखोगे for 5 years from the date of start of transaction. और आप केवाईसी मेंटेन करके रखोगे from the date of cessation of transaction. Details of transaction जिस दिन ट्रांजैक्शन शुरू हुई वहां से 5 साल है, वहां से 5 साल, मतलब अगर अज्यूम करो ये 4 अप्रैल को ट्रांजैक्शन शुरू होती है तो वहां से 5 साल तक आपको डिटेल्स रखनी है, क्या पैसा आया था, कितना पैसा आया था, किसको गया था, किससे आया था। अच्छा अब अकाउंट अगर बंद हो जाता है या जो लास्ट ट्रांजैक्शन है whichever is later, whichever is later, वहां से 5 साल तक आप क्या मेंटेन करके रखोगे, केवाईसी मेंटेन करके रखोगे। बच्चों क्या मेंटेन करके रखोगे, केवाईसी मेंटेन करोगे। सर देखो यहां पर क्या है, कुछ नहीं है, बस एकदम एकदम इजी भाषा में लिखा हुआ है पूरा। Every reporting entity shall maintain a record of all transaction which may be prescribed.
And furnish such information to the director within such time as may be prescribed. मैंने आपको एग्जांपल्स दे दिए। सी और डी डिलीट कर दिया गया। And they should maintain documents relating to the identity of its clients and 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 beneficial owner. I hope यह क्लियर है। Clients Ramu, beneficial owner AB, AB, as well as the business correspondence and the relating to the client, business correspondence relating to the client. क्या पैसा आया, क्या सेल्स था, जीएसटी गया था, एक्सपोर्ट हुआ था, जो भी डॉक्यूमेंट है सब मेंटेन करके रखो। किसकी ड्यूटी है? बैंकों की ड्यूटी है। Sir the records refer to in clause A, मतलब the details of transaction, details of transaction shall be maintained for 5 years. 5 years कब से? From the date of transaction between a client and the reporting entity, जिस दिन ट्रांजैक्शन शुरू हुआ, details. So the records refer in clause E, मतलब क्या? KYC, Aadhaar card, PAN card, address, जो भी जो भी उसका डिटेल्स है, shall be maintained for 5 years. Same point, from the date of cessation of transaction, जिस दिन आखिरी ट्रांजैक्शन हुई, और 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 the account closure, और the account closure, whichever is later, whichever is later, whichever is later. समझा? पांच साल, पांच साल आपको डिटेल्स मेंटेन करके रखनी है। पांच साल from the date of start of transaction. KYC maintain करनी है फ्रॉम द डेट ऑफ सेसेशन, मतलब स्टॉपेज ऑफ ट्रांजैक्शन, और the account closure, whichever is later, whichever is later. फिर मैंने कुछ लिखा है रेफर पेज 3.16 मॉड्यूल, एक कुछ है खाली आपको रीड करने है एमसीक्यू के लिए। Sir every reporting entity shall maintain the records of the following. काय का? Sir cash transaction, cash transaction of more than 10 lakhs in foreign currency, series of cash transaction, cash cash cash, ठीक है, if total in a month exceeds 10 lakhs in foreign currency, so same है 10 lakhs 10 lakhs, ठीक है। फिर cash transaction where forged or counterfeit currency or bank notes have been used as a genuine or very any forgery of a valuable security or document has taken place facilitating the transaction, मतलब बोगस बाय एलसी वेलसी, नीरव मोदी वाला केस, सबका ट्रांजैक्शन रखो। ऑल सस्पिशियस ट्रांजैक्शन अगर शक है सबका रखो। डीमैट में, सिक्योरिटी अकाउंट में, money transfer, loan, cheque, cash कैसे भी आया होगा सर, सबका रखो। Sir all transaction involving receipts by NPO, NPO non profit organisation और रुपीज 10 लैक्स और इट्स इक्विवेलेंट इन फॉरेन करेंसी। तो देखो तीनों में कैश ट्रांजैक्शन हुआ, सीरीज ऑफ कैश ट्रांजैक्शन एनपीओ का हुआ, सो 10 लाख के ऊपर इन फॉरेन करेंसी, 10 लाख के ऊपर इन फॉरेन करेंसी, बराबर। अच्छा, कैश ट्रांजैक्शन जहां पर फॉर्जरी हो रखी है पूरा डिटेल्स रखना पड़ेगा, सस्पिशियस ट्रांजैक्शन है सबका रखना पड़ेगा। सो 10 लाख को याद करके रखो, एमसीक्यू के लिए आ सकता है, नया चीजें पहले नहीं हुआ करता था, बहुत लोगों ने नहीं पढ़ा होगा, इसी बात पे 2 रुपया स्विस बैंक में, ठीक है। सो हमने मैपिंग कर रखी है पूरी कि भैया कहां से क्या पढ़ने का अपने को पूरा मैपिंग कर रखा है। Sir power of director to impose fine section 13, read 3.818 and 3.19 module. कुछ नहीं, खाली रीडिंग वाला है।
सो सर डायरेक्टर कौन है पर? पॉमेला का जो ऑफिसर है वो क्या करेगा सर? द डायरेक्टर में मेक इंक्वायरी और cause inquiry to be made अगर उसको ऐसा लगता है तो, या तो खुद से मतलब सुओ मोटो और an application made by any authority officer और पर्सन। क्या करवाएगा वो? इंक्वायरी करवाएगा। सर इंक्वायरी करवाते हुए क्या करेगा सर वो? He will issue a warning in writing, he will direct to comply with the specific instruction कि आपको ये फॉलो करना पड़ेगा। पीरियोडिकल रिपोर्ट्स में भी आज के भी रिपोर्ट बना के दिए 3 महीने की, 6 महीने की, 12 महीने की, और इंपोज पेनल्टी 10,000 से लेके 1 लाख पर फेलियर, पर फेलियर। तो खाली ये रीड करना है। Power of director to impose fine section number 13 read करना है। Never ever asked in the exam, पर ठीक है डायग्राम दे रखा है इंस्टीट्यूट ने तो भरोसा नहीं, पूछ लिया तो। देन नेक्स्ट आंसर मेरा आता है very important answer, appeal to AT and high court, appeal to AT and high court, very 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 important. Section number 26। तो एक तो बेटा वो जो अपनी पेनल्टी ना 3 years to 7 years and fine वाली, एंड अगर narcotic drugs and psychotropic substance act 1985 हुआ तो sir 3 years to 10 years and fine, very important. Obligation of FBI, repetitive answer है और एक ही answer, appeal to AT and high court, appeal to AT and high court. क्या कहता है देखो, एनी रिपोर्टिंग एंटिटी मतलब कौन? Bank, aggrieved by the order of director. समझो कॉन्सेप्ट को, ऑर्डर ऑफ डायरेक्टर मतलब सर मनी लॉन्ड्रिंग के लोगों ने पकड़ लिया। सर कैसे, क्यों पकड़ेंगे? अब देखो जैसे मैंने आपको मेरा एग्जाम्पल दिया था कि मैंने कांड किया था, सुमित ने मेरी मदद की थी, अतुल के घर पे पैसे रखे हुए थे, तो एबी को पकड़ के लेके गए, बराबर, सुमित को पकड़ के लेके गए और अतुल को भी लेके चले गए, बराबर, सबको लेके चले गए। सेम एग्जाम्पल अज्यूम करो मैं मेरा इलीगल मनी बैंक में रखता हूं, तो मैंने कांड किया तो मेरे को लेके जाएंगे, सुमित ने मेरी मदद की, सुमित को लेके जाएंगे, पर क्या बैंक वालों को लेके जा सकते हैं? नहीं सर। बैंक को क्यों लेके जाएंगे? क्योंकि बैंक को थोड़ी पता होता है कि वो पैसा इलीगल है कि इलीगल है, वो तो पैसा है ना सर। हाँ, बैंक ने अगर अपनी ड्यूटी पूरी नहीं की वो इंटीमेट करने की, in such form such fees allowance such period as may be prescribed, तो वो गिल्टी है। बट जस्ट बिकॉज उन्होंने पैसा रखा था किसी का, वो इलीगल पैसा था, बैंक को थोड़ी पता होता वो चीज, तो वो लोग अग्रीव्ड हो जाएंगे, बराबर। So any aggrieved, any reporting entity aggrieved by the order of director और a director और any person aggrieved by the order of आ, आ मतलब एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी। आई होप आपको पहला वाला समझा होगा, पहला वाला कि रिपोर्टिंग एंटिटी कब अग्रीव्ड होगी। दूसरे में क्या लिखा है, डायरेक्टर या एनी पर्सन अग्रीव्ड। अज्यूम करो वहां पर जेल यात्रा है मिनिमम 3 टू लेके 7 इयर्स, मेरे को खाली 3 साल की सजा दी है कि मैंने कांड किया है, तो डायरेक्टर को मिर्ची लग गया, बोलते सर ये भी नहीं इतना बड़ा कांड करके खाली 3 साल की सजा, नहीं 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 मैं अग्रीव्ड हूं। वाइसा वर्षा मेरे को 7 साल की सजा दे दी, मैंने बोला अरे यार सर छोटा सा कांड था सर, 7 साल तो सर कितने अटेम्प्ट निकल जाएंगे बच्चों के, बच्चे मुझे भूल जाएंगे सर, इतना मत दो सर, तो मैं अग्रीव्ड हूं। तो ये जो डिसीजन होता है ये थ्री इयर्स का देना है, सेवन इयर्स का देना, अपने कंपनी एक्ट में सीखा था स्पेशल कोर्ट में एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी होती है। सो यहाँ पर क्या है, वो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी वो डिसीजन देगी। सो अगर एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी से या तो मैं अग्रीव्ड हूं, मतलब पर्सन, अगर मेरे को कम सजा दी है तो जो डायरेक्टर है वो अग्रीव्ड हो जाएगा। डायरेक्टर कौन है सर? पॉमेला का ऑफिसर, वो अग्रीव्ड हो गया सर। या फिर रिपोर्टिंग एंटिटी अग्रीव्ड है, रिपोर्टिंग एंटिटी किससे अग्रीव्ड होगी? डायरेक्टर के ऑर्डर से। तो या तो रिपोर्टिंग एंटिटी अग्रीव्ड डायरेक्टर के ऑर्डर से सर, या तो डायरेक्टर अग्रीव्ड है या तो पर्सन अग्रीव्ड है, किसके ऑर्डर से? आ के ऑर्डर से। कोई भी अग्रीव्ड हो, कोई भी अग्रीव्ड, कहां जाएंगे sir? Shall file an appeal to AT, shall file an appeal to AT, appellate tribunal, appellate tribunal. पहली अपील हम लोग सीखा था, सेम पॉइंट है, within within 45 days, within 45 days from the date of order, from the date of order किसका? अगर हम लोग रिपोर्टिंग एंटिटी की बात करते हैं तो from the date of the order of correct director. अगर हम लोग डायरेक्टर की बातें करते हैं या पर्सन की बात करते हैं from the date of order of आ, तो देखो कैसा लिखा है, from the date of order of director और आ एज अ केस में भी। आई होप आपको समझ में आ गया एज अ केस में भी क्यों, कोई भी पॉइंट में अगर अट्रैक्ट होता है तो। In the prescribed form along with the prescribed fees, मेरा favourite, in the prescribed form along with the prescribed fees, clear है? So any reporting entity aggrieved by the order of director और any director or any person authorized by the uh, aggrieved by the order of A shall file an appeal to AT within 45 days. पहली appeal 45 days from the date of the order of A or the director as the case may be in the prescribed form along with prescribed fees. Sir, you stay in a country called India. यहाँ पर तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, अगर आप अग्रीव्ड हो, एक्सटेंशन मांगोगे, भीख मांगोगे, एटी में allow extension if sufficient cause is shown. वो होगा 45 डेज का, पर एक्ट में लिखा हुआ नहीं, अपने मॉडल में लिखा हुआ नहीं है, तो मैंने 45 डेज लिखा नहीं, आप बोल दोगे सफिशिएंट कॉज है तो एक्सटेंशन मिल जाएगा। एटी क्या करेगा? एटी में confirm, modify, set aside the order, बराबर। AT shall dispose of the appeal within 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 6 months from the date of date of filing of the appeal. उनके पास जब आए तो 6 महीने का टाइम है उनको डिस्पोज ऑफ करने के लिए। पॉमेला का, पॉमेला हम कंपनीज एक्ट में कुछ और सीखे थे, कंपनीज एक्ट में 3 महीना था, एक्सटेंशन 90 दिन था, याद है ऐसा कुछ? एनसीएलएटी को। यहाँ पर जो पॉमेला का एटी है उसके बाद 6 महीना है, 6 महीना। Any person aggrieved by the order of AT, कोई भी हो सकता है, डायरेक्टर हो सकता है, अपना पर्सन हो सकता है, या रिपोर्टिंग एंटिटी हो सकता है, कोई भी अग्रीड हो सकता है ना एटी के ऑर्डर से। तो वो कहाँ जाएंगे आगे? हाई कोर्ट के पास जाएंगे। हाई कोर्ट, हाई को, हाई को, हाई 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 को, हाई हाई कोर्ट के पास within 60 days, second appeal 60 days, बराबर। अच्छा, दिन खत्म हो गया, एक्सटेंशन की भी मांगोगे कितना? Maximum 60 days, extension 60 days. तो यहाँ पर 45 है, एक्सटेंशन का डेज नहीं है पहली अपील के लिए। सेकंड अपील जाएगी हाई कोर्ट के पास, हाई कोर्ट के पास एक्सटेंशन 60 डेज, नॉर्मल टाइम में 60 days, extension 60 days. इधर on the question of law, question of fact, इधर on the question of law, question of fact. अरे डीटी के महान बच्चों, मिक्स मत करना, ए बी अलग है, बी बी अलग है, दोनों अलग अलग है, मिक्स नहीं करना है, नहीं करना है। इधर यहाँ लिखा है, इधर ऑन क्वेश्चन ऑफ Law और क्वेश्चन ऑफ फैक्ट लिखा है ना यहाँ पर, ये फॉलो करने का सर। सो पहला अपील है 45 डेज, एक्सटेंशन का डेज नहीं दिया पर मिल जाएगा, होगा वो 45 पर डेज नहीं दिया है। सेकंड अपील जाएगी हाई कोर्ट के पास, टाइम लिमिट है 60 डेज, एक्सटेंशन 60 डेज। सर कौन सा हाई कोर्ट, कौन सा हाई कोर्ट, ये पढ़ चुके हैं हम लोग।
ये आपको मैंने बोला था ना कि जब मैं कंपनीज एक्ट पढ़ता हूं तब भी सेम होता है, कोई भी एक्ट पढ़ोगे तो भी सेम होता है हाई कोर्ट। सर अगर किसी इंसान की बातें होती है, किसी इंसान की बातें, तो जब जहां वो रहता होगा या वो काम करता होगा, वो उसके जुरिस्डिक्शन में जो हाई कोर्ट आएगा वो डिसीजन देगा। Sir high court means high court within the jurisdiction where aggrieved person resides, carries on business और पर्सनली वर्क्स फॉर गेन, मतलब धंधा करता है। और where CG is a aggrieved party, एक सेकेंड, कौन अग्रीड अब? सीजी। अब अज्यूम करो मेरे को अगर छोड़ दिया होगा, हवाला ट्रांजैक्शन मैंने किया, मेरे को छोड़ दिया, तो सर डायरेक्टर ऑफ फॉर्मूला को मिर्ची लगी, मतलब किसको सर, मतलब अथॉरिटी है ना उसको मिर्ची लगी, मतलब सरकार को मिर्ची लगी, मोदी जी को मिर्ची लगी, साला ये भी हवाला कर रहा है यहां पर और छोड़ दिया उसको क्योंकि पत्ता सबूत नहीं मिले, सबूत नहीं मिला, छोड़ दिया अपने को, कोई सबूत ही नहीं अपने खिलाफ भाई, नवाब मलिक भाई अपने सबूत ही नहीं भाई, कोई सबूत क्या करेगा, क्या करेगा, छोड़ दिया अपने को, छोड़ दिया तो मिर्ची किसको लगा? सीजी को मिर्ची लगा। हाँ भाई किसको मिर्ची लगा? सीजी को मिर्ची लगा। तो सीजी को जो मिर्ची लगेगा तो भैया अभी हाई कोर्ट में अपन जाके सेकंड अपील करेंगे साठ दिन के अंदर। तो सर कौन सी, कौन सी हाई कोर्ट के पास है? ध्यान सुनना, the high court within the jurisdiction of which respondent, मतलब मिर्ची सीजी को लगी है, एबी को छोड़ा है, तो रिस्पोंडेंट कौन होगा? एबी। और where there are more than one respondents, any of the respondent resides, carries on business or personally works for gain, carries on business or personally works for gain, मतलब जहां पर ए बी अगर तीन चार लोग इन्वॉल्व है, मैं, सुमित, अतुल इन्वॉल्व है, हम में से कोई भी जहां रहता होगा उसके हाई कोर्ट में, उसके एरिया में जो भी हाई कोर्ट आएगा, हम जहां रहते हैं, जहां हम लोग काम करते हैं, उस हाई कोर्ट में आपको केस करना होगा। एग्जाम में आया हुआ है। कौन से हाई कोर्ट में केस करना है, कौन से हाई कोर्ट में? सर पॉमेला के लिए क्या बोलता है, जो जो अग्रीड पर्सन है जहां वो रहता है या कैरीज ऑन बिजनेस या पर्सनली वर्क्स फॉर गेन, उस वाले हाई कोर्ट में करने का है। पर जहां पर सीजी अग्रीव्ड है तो जो रिस्पोंडेंट है, जो रिस्पोंडेंट है जहां वो अगर रहता है, या फिर अगर एक से ज्यादा रिस्पोंडेंट है जहां कोई भी एक इंसान रहता है, काम करता है और पर्सनली वर्क्स फॉर गेन, उस हाई कोर्ट में आप केस करोगे। कॉमन आंसर है, यही कंपनीज एक्ट में पढ़ते हैं, यही हम लोग सेबी में पढ़ते हैं, यही इसमें पढ़ते हैं, फेमा में भी यही पढ़ते हैं हम लोग, हर जगह यही आंसर चलता है। क्लियर? सो अपील का आंसर बहुत इंपॉर्टेंट है, आता है एग्जाम में। सर क्या बोलता है, any reporting entity aggrieved by the order of director और any director or person authorized may aggrieved by the order of R may file an appeal within 45 days, within 45 days from the date of order of director or R in the prescribed form along with prescribed fees. Extension मिल जाएगी if sufficient cause is shown. AT may set aside, confirm or modify the order. Sir, AT will dispose of the appeal within 6 months from the date of the filing of appeal. Sir, अगर पर्सन अग्रीव्ड है AT से आगे जाएगा हाई कोर्ट के पास within 60 days, extension 60 days का, बराबर। सर इधर ऑन क्वेश्चन ऑफ Law और क्वेश्चन ऑफ फैक्ट। सर कौन से हाई कोर्ट के पास जाएगा वो? सर अगर अगर आप अग्रीव्ड हो तो जहां आप रहते हो रिसाइड्स, कैरीज ऑन बिजनेस और पर्सनली वर्क्स फॉर गेन। पर अगर जहां पर सीजी रिस्पोंडेंट, सीजी वहां पर अग्रीव्ड है तो जहां पर वो जो रिस्पोंडेंट है ना, जो रिप्लाई करेगा, रिप्लाई करेगा वो या तो वहां रहता है या काम करता है या बिजनेस करता है, या फिर अगर एक से ज्यादा रिस्पोंडेंट है तो कोई भी एक जहां रहता है या काम करता है या पर्सनली वर्क्स फॉर गेन, उस हाई कोर्ट में आप केस कर दीजिए। एग्जाम में आया हुआ है ये पॉइंट।
Sir next, decisions to be taken by majority. क्या कहता है बच्चों ये? Decisions to be taken by majority मतलब कॉमन पॉइंट है ये भी, मतलब ये Law का प्रोसीजरल पार्ट है। सर बेंच होता है, बेंच बराबर, हम लोग गए एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के, वो लोग डिसीजन लेंगे, तो जनरली जब डिसीजन होगा वो हमेशा मेजोरिटी से होगा। जनरली किससे होगा? वो मेजोरिटी से। Sir generally the decision to be taken by majority. Boss generally the decision to be taken by by majority, majority. तो जितने भी बेंच पे लोग बैठे, तीन लोग बैठे, तो दो लोग ने जो बोला वो डिसीजन माना जाएगा कि ए बी गिल्टी है तो ए बी गिल्टी है, ए बी नॉट गिल्टी तो ए बी नॉट गिल्टी। बट अगर एक बेंच पे दो ही लोग हैं, एक बोलता है हाँ ए बी गिल्टी है, एक बोलता है ना ए बी गिल्टी नहीं है, तो इधर हाँ इधर ना, एक बोलता है हाँ ए बी गिल्टी है, एक बोलता है ए बी गिल्टी नहीं है, सो क्या बोलता है? तो ये लोग क्या करेंगे, केस लेके आएंगे चेयरपर्सन के पास, चेयरपर्सन के पास। चेयरपर्सन क्या करेगा, तो खुद से खुद से डिसीजन दे देगा, मतलब उसका कास्टिंग वोट होगा, वो अपना वोट देगा, बराबर। या फिर या फिर क्या करेगा वो, बाकी जो दूसरे बेंच वाले ना, ए दिल्ली बेंच आना जरा, ए चंडीगढ़ बेंच आना, ए कलकत्ता बेंच आना जरा, आना बैठो तुम लोग भी, सबको फिर से केस सुनाया जाएगा। फिर जितने भी अब जो लोग हैं ना, इंक्लूडिंग दोस्त जो पहले जिन्होंने सुना था, सब लोग वापस से वोट करेंगे एंड जो नई मेजोरिटी आएगी वो डिसीजन फाइनल होगा, जो नई मेजोरिटी आएगी वो डिसीजन फाइनल होगा। सर या तो देखो पहला क्या बोलते हैं, जनरली हमेशा मेजोरिटी से आना चाहिए, बट अगर मेजोरिटी नहीं है, मतलब अगर इवन नंबर है वहां पर, तो क्या होगा, केस जाएगा चेयरपर्सन के पास, तो चेयरपर्सन खुद अपना डिसीजन दे सकता है, या फिर या फिर वो जितने भी बाकी जो बेंच के लोग हैं सबको बुलाएगा, और जो ये जो पुराने लोग थे दो लोग उनको भी बिठाएगा, बोलेगा वापस से सुनो, वापस से सुनो और वापस से वोट दो। जो नई मेजोरिटी का जो डिसीजन आएगा ना वो वोट मान लिया जाएगा। सर वापस से टाई हुआ तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वो हमेशा देखेगा कि वो इवन नंबर ना बने वहां पर, एंड अगर होता भी है तो चेयरपर्सन का हमेशा सेकंड वोट कास्टिंग वोट होता ही है ना। देखो हावेवर इफ अ बैच नहीं, बेंच होगा, विनय भाई तुमने रॉन्ग लिखा है, if a bench consisting of two members, bench consisting of two members differ in opinion, हाँ ना, then they shall state the point of points on which they differ and and make a reference to the chairperson. तो chairperson के पास जाएगा, who shall hear the case himself, या तो खुद सुनवाई कर लेगा, और forward the case to the third members of AT and the decision will be given by the new majority of the members of AT including including those who first heard it. तो चंडीगढ़, कलकत्ता, दिल्ली वालों को बुलाएगा, साथ में जो मुंबई वाले थे जिन्होंने केस सुना था उनको बुलाएगा, एंड वापस जो नई मेजोरिटी आएगी वो डिसीजन देगी। चार मार्क का आंसर एग्जाम में आ चुका है। यही सेम एनसीएलटी में हुआ करता था, पर हमको वो सेक्शन डिलीट कर दिया सिलेबस में से, प्रैक्टिकल लाइफ में है आज भी, बेर एक्ट में आज भी है, क्योंकि कॉमन है, ये Law की प्रोसीजर रिक्वायरमेंट है कि कोई भी अगर आप Law पढ़ते हो तो जो भी जब डिसीजन देना होता है ना कोई भी अथॉरिटी को, तो हमेशा मेजोरिटी से होता है। अगर वो इक्वल नंबर है, मतलब इवन नंबर है, तो कहाँ जाएगा सर, वो चेयरपर्सन के पास। चेयरपर्सन खुद देगा, अगर चेयरपर्सन नहीं दे पा रहा है तो बाकी बेंच के वालों को बुलाएगा, बोलेगा नया मेजोरिटी बनाओ एंड वोट दीजिए वहां पर। कॉमन आंसर, ठीक है। नेक्स्ट, Sir no civil court will have उंगली करने का, ये अपन कर चुके हैं। कोई भी अगर फॉर्मूला चल रहा है, कंपनीज एक्ट चल रहा है तो कंपनीज एक्ट चलेगा, कोई भी आके कोर्ट उंगली नहीं करेगा। सर अगर फॉर्मूला चल रहा है तो फॉर्मूला चलेगा sir. No civil court will have any any jurisdiction और entertain any suit और pass any injunction under order under POMILA. कोई भी कोर्ट आके बीच में उंगली नहीं कर सकता। एमसीक्यू छोटा सा पॉइंट, या एक मार्क का डेढ़ मार्क का छोटा सा क्वेश्चन, क्लियर। अभी आगे बढ़ते हैं हम लोग। अभी हम पढ़ रहे हैं स्पेशल कोर्ट के बारे में। जैसे कंपनीज एक्ट में मैंने सिखाया था आपको कि भाई स्पेशल कोर्ट बनता है, जब भी कंपनीज एक्ट का ऑफेंस होगा तो बॉस अपने को सुनवाई करने के लिए कोर्ट बनेगा, तो नया कोर्ट नहीं बनता रेती सीमेंट लेके बराबर, कोई चमकी वमकी नहीं लगती। जो एग्जिस्टिंग कोर्ट है उसी को डेसिग्नेट कर देते हैं। कौन करता है sir? CG in consultation with chief justice of high court, same answer. ये भी एग्जाम क्वेश्चन है। So it says the CG in consultation, same point है बेटा, the CG in consultation with Chief Justice of High Court, the CG in consultation with Chief Justice of High Court for the trial of offence of money laundering shall designate, जितने चाहिए उसकी, जैसे लाइक फादर की शादी हो, shall designate one or more courts of session as special court or special courts for such area or areas or class or group of cases as may be prescribed. तो सीजी की इच्छा होगी in consultation with Chief Justice of High Court, जितने उसको चाहिए उतने उतने कोर्ट को वो डेसिग्नेट कर देगा for the trial of offence of money laundering. Sir, special court shall also try the offence with which the accused may be charged at the same trial under Criminal Procedure Code 1973. So Criminal Procedure Code में अगर उसने कांड कर दिया है तो ये स्पेशल कोर्ट है मनी लॉन्ड्रिंग का, वही सुनवाई कर लेगा, वही सुनवाई कर लेगा। पॉइंट नंबर थ्री मैंने इंपॉर्टेंट लिखा है, मतलब एग्जाम में आया होगा फॉर श्योर। छोटा सा point, the special court can not take cognizance of offence. कल किए थे अपन, कॉग्निजेंस मतलब sir recording, recording of offence. Sir special court तभी अपनी बुक में रिकॉर्ड करेगा, नोट करेगा, कब? जब किसने कंप्लेन की होगी। कौन कंप्लेन करेगा सर? या तो पॉमेला का जो ऑफिसर है, कौन है वो? डायरेक्टर, या फिर एन ऑफिसर ऑफ सीजी और एसजी। क्योंकि देखो यहाँ पर क्या है, हवाला ट्रांजेक्शन और किडनैपिंग हो सकता, गलत काम तो सरकार को तकलीफ होगी, तो an officer of CG SG. Point number three, exam question, the special court will record the offence only only if a complaint is writing is made by या तो पॉमेला का डायरेक्टर या फिर या फिर एन ऑफिसर ऑफ सीजी और SG who is authorised in writing in this behalf by the CG, either by a general order or special order made in this behalf by that particular government. तो अगर सीजी का ऑफिसर होगा तो सीजी ने ऑथराइज किया होगा, एसजी का ऑफिसर होगा तो एसजी ने ऑथराइज कर रखा होगा वहां पर। Sir, the police officer can investigate offence under this act only if he is authorised. Police तभी आ सकती है जब भैया उसको ऑथराइज किया होगा, क्योंकि यहाँ पर अपन ने सीखा हुआ है कोई भी बंदा आके बीच में उंगली नहीं करेगा, ना कोई एक्ट है, ना कोई कोर्ट है, ना कोई कानून है, पुलिस भी नहीं कर सकता जब तक उसको ऑथराइज नहीं किया गया होगा। The special court while trying an offence under POMILA shall hold the trial as per the provisions of Criminal Procedure Code 1973। तो जो प्रोसीजर कहां से फॉलो करेंगे अपन? सीआरपीसी 1973 से। कहां से? सीआरपीसी 1973 से। सो इसमें जो पॉइंट नंबर वन है कि CG in consultation with chief justice of high court, ये सेम पॉइंट अपन ने सीखा था स्पेशल कोर्ट के अंदर, सेम पॉइंट यहां पर भी है, सेम पॉइंट हर एक्ट में आएगा जब जब स्पेशल कोर्ट बनेगा। अच्छा सर वो जो ताकत है कहां से आएगी सर? वो सीआरपीसी 1973 से आएगी, जो प्रोसीजर रिक्वायरमेंट है। सर जो सीआरपीसी 1973 में जो कांड किया वो स्पेशल कोर्ट सुन लेगा। सर स्पेशल कोर्ट ऑफेंस को तभी रिकॉर्ड कर जब वो किसने कंप्लेन किया। कौन कंप्लेन करेगा सर? या तो डायरेक्टर कंप्लेन करेगा या फिर an officer of CGSG who is authorized by that particular government in this behalf. ठीक है। Eighth sir, when the bail when the bail can be granted under POMILA. क्या बोलते हैं? When the bail can be granted under POMILA, when the bail can be granted under POMILA. अब सुनो, आपको मैं सिखा देता कॉग्निजेबल नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस। तुम्हारे हिसाब से मुझे बताओ, पोमेला का कांड हुआ है, पोमेला का कांड हुआ है, कॉग्निजेबल होगा कि नॉन कॉग्निजेबल होगा? पोमेला का कांड हुआ है, कॉग्निजेबल या non cognizable? Sir money laundering का कांड क्या है, किडनैपिंग किया है सर, ड्रग्स व्रग्स बेचा है सर, हवाला का ट्रांजेक्शन, सर बहुत बड़ा कांड है, बहुत मोटा मोटा कांड है, तो सर क्या हो जाएगा? कॉग्निजेबल। बेटा अगर कॉग्निजेबल होता तो बेल मिलता है कि नहीं मिलता? सर बेल नहीं मिलता, बेल नहीं मिलता क्योंकि बड़ा कांड है। Sir all the offence under POMILA shall be shall be cognizable, all the offences under POMILA shall be cognizable and non-bailable. All the offences under POMILA shall be cognizable and non-bailable. All the offences, all मतलब sir सब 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 all the offences under POMILA shall be cognizable and non-bailable, non-bailable. However, bail can be granted. कब? नीचे। अब क्या है, अज्यूम करो मेरे खिलाफ सबूत नहीं मिला तो क्या हो जाएगा, मेरे को बाइज्जत बरी कर दिया जाएगा। तो सामने जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट को तकलीफ होगी बराबर कि एबी को क्यों बाइज्जत बरी कर लिया। तो सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगी, अपने लॉयर को भेजेगी। अपने लॉयर मतलब कौन? Public prosecutor. Sir the public prosecutor has been given an opportunity to oppose the application for such release. मतलब कोर्ट अगर मेरे को रिलीज कर रहा था तो जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर वो मेरे खिलाफ एप्लीकेशन करेगा। And where the public prosecutor oppose the application, court is satisfied that कि एबी ने कांड नहीं किया है, एबी ने कांड नहीं किया है, and and he will not commit any offence while on bail. मैं कोर्ट को बोलता कि भाई देख मैंने तो कांड नहीं किया और मैं जब बेल पर मैं कांड नहीं करेगा, मैंने नहीं किया, मैं मेरा काम नहीं है सब यार, मेरा काम है पढ़ाने का, मैं पढ़ाएगा, मैं क्या कांड वांड करेगा। Where the public prosecutor oppose the application, the court is satisfied that there are reasonable grounds for believing that AB is not guilty of such offense and that he is not likely to commit any offense, likely to commit any offense while on bail. तो भैया जब मैं बेल पर मैं कांड नहीं करूंगा। और if a person is less than less than 16 years, छोटा है less than 16 years, और is a woman, और is sick बीमार है, और is infirm mentally unstable है, ठीक है, और और either alone or along with other co-accused is accused of money laundering for sum of less than 1 crore, less than 1 crore, less than 1 crore.
मतलब सर या तो देखो पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने अपोज किया है उसको जब मौका दिया, कोर्ट इज सेटिस्फाइड आपने कांड नहीं किया, या फिर सर आप वुमेन हो, या फिर लेस देन 16 ईयर्स हो, या तो आप इन्फॉर्म हो, या तो आप सिक हो, या फिर आपने कांड कर रखा है लेस देन 1 करोड़ रुपए का, लेस देन 1 करोड़ रुपए का, तो क्या हो जाएगा? He may be release on bail if special court so directs. He may be released on bail if special court so directs. He may be released on bail if special court so directs. हो सकता है। सो, कितने रीजंस हो गए सर? एक पीपी वाला हो गया, पब्लिक प्रोसिक्यूटर वाला, दूसरा लेस देन 16 इयर्स, तीसरा वुमेन, ये सब और है मतलब और, चौथा सिख है, पांचवा इन्फॉर्म है, छठा विद को एक्यूज लेस देन 1 करोड़ का कांड किया, लेस देन 1 करोड़ का कांड किया। Clear sir? नेक्स्ट, नेक्स्ट बोलता है sir punishment for vexatious search. क्या बच्चों, पनिशमेंट फॉर वेक्सेशियस सर्च मतलब सर फेक, फेक सर्च। क्या हुआ यहां पर? मैंने कांड नहीं किया था, पर क्या है लोगों में चर्बी बहुत है, अब people will start getting jealous, बराबर। किसी ने कंप्लेन कर दी मेरी, रेड मूवी में कंप्लेन कर दी, अब पुलिस आ गई, बाद में पता चलता भैया कुछ कांड ही नहीं, अपन तो सब सब कुछ जीएसटी बराबर भरते, इनकम टैक्स बराबर भरते, अपन ने तो कोई कांड नहीं कर रखा है। अब पुलिस वाले को खुन्नस था, बहुत बहुत खुन्नस था, बदला लेने का था मेरे से। So it says any officer or authority under this act who without any reason, without any reason to be recorded in writing, searches or causes to be searched any building or place, मतलब मेरा जो ऑफिस है, मेरा जो गोदाम है, मेरी जो बिल्डिंग है, मेरा जो घर है, बाकी सर्च किया, और, और डिटेन्स और सर्चेस और अरेस्ट एनी पर्सन, मेरे को उठा के लेके चला गया, यूं ही क्योंकि खुन्नस था, बदला लेने के था मेरे से, उठा के लेके चला गया उस ऑफिसर को, उस ऑफिसर को क्या हो जाएगा sir? He shall be liable, याद करना पड़ेगा, he shall be liable up to 2 years, up to 50,000 और both, up to 2 years, up to 50,000 और both, up to 2 years, up to 50,000 और both, up to 2 years, up to 50,000 और बोथ। सर अगर फेक सर्च हुआ है, वेक्सेशियस सर्च हुआ है, या मेरे को जानबूझ के उठा के लेके, मैंने कोई कांड नहीं किया था, फिर भी मेरा प्रीमाइसिस सर्च कराया गया, मेरे को डिटेन कर दिया, मेरे को बोलते ना वो नजर बंद कर दिया, डिटेन करना मतलब नजर बंद कर दिया है, तो सर कितनी पेनल्टी लगेगी? मेरे को नहीं, उस ऑफिसर को, up to 2 years, up to 50,000 और both, up to 50,000, up to 2 years और, और बोथ। क्लियर सर? अभी तक पूरे चैप्टर में दो ही पेनल्टी आई है। पहला आया था हमारा सेक्शन 4 का अपन, अ, कांड किया आपने, मनी लॉन्ड्रिंग का कांड किया, तो minimum 3 to 7 years and fine. Drugs बेचा बचा तो 3 to 10 years and fine, बराबर, ये क्लियर है। ऑफिसर ने फेक सर्च किया, फेक डिटेंशन किया किसी इंसान का, तो उस ऑफिसर के फॉर्मूला के जो ऑफिसर उसको लगे कितना, up to 50,000, up to 2 years और बोथ। एग्जाम क्वेश्चन है सारे आए। फिर punishment for false information, if any person wilfully gives any false information और cause an arrest और सर्च टू बी मेड, मतलब वो ऑफिसर ने जो जाके अरेस्ट किया ना, वो किसी और के कंप्लेन पे किया मेरे को अरेस्ट, किसी इंसान ने कंप्लेन किया, अज्यूम करो राहुल ने कंप्लेन कर दिया मेरा, बोलता नहीं ये भी इसका बहुत पैसा है, गरीब आदमी है, मैं गरीब आदमी है। तो देखो ऑफिसर ने सर्च किया, उसको कितना, up to 2 years, up to 50,000 और बोथ। राहुल ने फेक कंप्लेन की मेरी, राहुल को भी लगे same penalty, up to 2 years, up to 50,000 और both. If any person who willfully give any false information or arrest or search to be made shall be liable. मतलब ऑफिसर को भी पेनल्टी है, राहुल को भी पेनल्टी है, इतना क्लियर है? Up to 50,000, up to 2 years और both. Sir if any person, अब अज्यूम करो मेरे को अरेस्ट कर लिया है, ठीक है, अब दूसरा केस है, मेरे को अरेस्ट कर लिया, बोलते हैं सर आप जो भी कह रहे हो सच के सच के सिवा कुछ मत कहना। मैंने बता दिया सब कि पैसा कहाँ कहाँ से आता है, सब बता दिया। अब वो जो इंस्पेक्टर था वो लिख रहा था, मतलब जो ऑफिसर था पॉमेला का वो लिख रहा था, मैं लिख, अच्छा हैंडराइटिंग सुधार अपना लिख, वो लिखा, बोलते चल साइन कर इस पे। मैं बोला नहीं, मैं साइन नहीं करेगा, मैं साइन नहीं करेगा, नहीं मैं साइन नहीं करेगा, नहीं। मुझसे कुछ पूछा, बोल तूने चोरी की है कि नहीं की है, डरा रहे मेरे को। मैं बोला ये सब बच्चे लोग करते रहे, मेरे को इसे कोई फर्क नहीं पड़ता। सॉरी अगर किसी को डर लगा तो। अरे वो मूवीज में तो ऐसा वो टेबल होता है, ऊपर लाइट होता है, अरे सीआईडी में देखो ना, दया दया चमड़ मारता है, बराबर। तो मैं बैठा था वहां पर एकदम झुकेगा नहीं, बोल। इंस्पेक्टर बोलता है सर ये पैसा कहां से आया, पता नहीं। तुमने हवाला किया, पता नहीं। तुमने किडनैपिंग किया, पता नहीं। मैं जवाब नहीं दे रहा हूं, या मैंने कुछ बोला जवाब दिया पर मैं कागज पे साइन नहीं कर रहा हूं, ठीक है। या वो लोग मेरे को बुलाए, ए भी सर जरा प्रोसीडिंग में आना, जरा आपको बुलाया, मैं गया नहीं। मैं बोला मेरे को amendment पढ़ाने के बच्चों को Revision रिकॉर्ड करने का था, मैं नहीं गया। तो मैंने क्या किया, जो प्रोसीडिंग्स है उसमें उनको छिड़का नहीं की, मतलब या तो मैं गया नहीं, गया तो मैंने जवाब दिया नहीं, जवाब दिया तो मैंने उस पर साइन नहीं किया, मतलब कुछ भी कांड किया मैंने। So he shall be liable, he shall be liable, he shall be liable for minimum 500, maximum 10,000 for each default. तो मेरे को पेनल्टी लगेगी minimum 500, maximum 10,000 for each default. Before passing any order मेरे को क्या दे देगा, भौंकने का मौका। ओ ओ मतलब क्या, अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड। क्या दे देगा अपने को, एक opportunity of being heard. Clear है? तो एक और पेनल्टी लगे पचास, पांच सौ रुपए से लेके दस हजार तक, पांच सौ से लेके दस हजार तक। नेक्स्ट 500 से लेके 10,000 तक। तो अभी तक तीन पेनल्टी सीखी, फिर से रिकॉल कर लेते हैं। सेक्शन 4 की पेनल्टी सर क्या है, 3 to 7 years and fine. Sir drugs बेचा तो 3 to 10 years and fine. Clear इतना चीज? अच्छा सर अगर अपन ने वैक्सेशियस सर्च करवाया है तो जिसने कंप्लेन किया और जिस ऑफिसर ने फेक सर्च किया वहां पर, so up to 50,000 up to 2 years और बोथ है। आपको बुलाया गया सर, आप गए नहीं, आप गए आपने जवाब दिया नहीं, आपने जवाब दिया आपने साइन नहीं किया, तो 500 से लेके 10,000 रुपए, 500 से लेके 10,000 रुपए for each default. Before passing any order क्या दिया जाएगा आपको सर, एक opportunity of being heard. Sir next, रिकवरी ऑफ फाइन और पेनल्टी। अब ठीक है, फाइन ठोक दिया है, अब आपको पेनल्टी लगेगी। So if any fine और penalty is impose under section 13, section 13 कौन सा, जब वो डायरेक्टर आपको पेनल्टी ठोकता है, 13 जो मैंने आपको बताया मॉडल से रीड करना है, और 63 जो भी आप पढ़कर आए, ये वाला, ये वाला जिस इंसान पर, अब अगर मैं नहीं दे रहा हूं and it is not paid, कितने दिन के अंदर बेटा, 6 मंथ्स, एमसीक्यू डिस्क्रिप्टिव भी आ सकता है, from the date of imposition of the fine और पेनल्टी, देन तो जो डायरेक्टर या ऑफिसर है फॉर्म में लगा, shall recover the amount from the said person, कैसा, इन द सेम मैनर जो इनकम टैक्स एक्ट में दिया हुआ है, इन द सेम मैनर जो इनकम टैक्स में दिया हुआ है for recovery of arrears, and he shall have the same powers as a of tax recovery officer as, as mentioned in that said schedule, as mentioned in the said, said schedule, as mentioned in the said schedule. Sir बहुत सिंपल है, अगर 13 और 63 में पेनल्टी दी गई है तो आप पे कर दीजिए, आपने पे नहीं किया, 6 महीना बीत गए, तो जो डायरेक्टर फॉर्म में लगा है, कोई और ऑफिसर यहाँ पर जो ऑथराइज कर रखा है, कैसा वसूलेगा, जैसे इनकम टैक्स में वसूलते हैं, उठा के ले जाते बराबर। अरे सिखाओ ना सर्च एंड सर्वे में, शादी चल रही है, शादी होने देगा, खाना खाएगा, जैसे लड़की विदा हुई, चल बाबू चल बाबू चल चल चल, उठा के लेके जाएगा, like a tax recovery officer as mention in the said schedule. Clear? Read this answer. Done. नीचे ऑफेंसेस बाय कंपनीज, क्या बोलते हैं? ऑफेंसेस बाय कंपनीज। अब सुनो, सो फॉर्मूला में इंसान ने कांड किया, अपने को पता है कि सर इंसान ने कांड किया तो उसको पेनल्टी लग जाएगी। अब सवाल ये उठता है अगर कंपनी ने कांड किया तो, तो जो उसके ऑफिसर्स है उनको लगेगा, वही बोला गया है सर अगर वो छोड़ के चले गए स्टिल दे आर लायबल, पर अगर वो प्रूव कर दे कि सर उन्होंने गुड फेथ में एक्सेस किया, सारी पावर्स वावर्स की थी, तो वो फिर, फिर वो लायबल नहीं है, फिर वो लायबल नहीं है। सेम आंसर आप एफसीआरए में, सेम आंसर आप आर्बिट्रेशन में, सेम आंसर आप फेमा में पढ़ते हो, कॉमन है आंसर हर जगह पर। सर अगर पार्टनरशिप फर्म हुआ तो बोलता है जहां जहां वर्ड कंपनी यूज किया गया है वहां पार्टनरशिप फर्म समझने का, जहां जहां वर्ड डायरेक्टर यूज किया गया है, जहां जहां डायरेक्टर यूज किया वहां पर पार्टनर समझने का। देखो अभी, if an offence is committed under POMILA by a company, by a company, then every officer who was responsible for the conduct of business of the company as well as the company, मतलब कंपनी खुद, मतलब ऑफिसर एंड एंड कंपनी खुद as well as the company shall be guilty and punished accordingly, shall be guilty and punished accordingly. However, if he proves that he has exercised all due diligence to prevent such contravention, then he will not be guilty. अगर आपने प्रूव कर दिया then you are not guilty. Sir, if the offense under POMILA is committed with the consent or connivance, मतलब रजामंदी किससे, director, manager, secretary, then, then such director, manager, secretary shall also be deemed to be guilty and punished accordingly. वो भी guilty होंगे। Sir, for the purpose of this section, company means any body corporate and includes a firm or other association of individuals. Sir, director मतलब क्या? In relation to a firm means a partner in the firm. तो अगर पार्टनरशिप फर्म का एग्जाम में क्वेश्चन तो बोल दोगे हाँ partnership firm guilty and and partners भी गिल्टी एंड पार्टनर्स भी गिल्टी। क्लियर? एग्जाम क्वेश्चन कराए तो हाथ क्या आपको बाबू किधर गया? क्वेश्चन 19 देखो सामने। Mister Ramesh was a partner in a firm Rajkumar and Sons. The said firm was established by Rajkumar, ठीक है, who is the director of Shubh Labh Private Limited, which is a one person company, ठीक है। Shubh Labh Private Limited have foreign income from the clientele being of outside India, ठीक है। Company's generation of foreign income was invested by Rajkumar in its firm without being disclosed in the financial records. Mr. Ramesh was not aware of such undisclosed flow of fund in the firm. Give your answer. Liability of Mr. Ramesh being a partner of the firm which is involved, which is involved in the use of income of Shubh Labh Limited obtained from the foreign client. And, and, and Liability of Mr. Rajkumar who is being a director of Shubh Labh Private Limited. बोलो, अगर मेरे को पता था मैंने कांड किया है, मैं मेरी किसी की रजामंदी से कांड करता था, I am guilty of offence of money laundering, company भी गिल्टी है एंड डायरेक्टर भी गिल्टी है। वही सेम चीज अगर पार्टनरशिप फर्म होता तो पार्टनरशिप फर्म भी गिल्टी है एंड एंड पार्टनर भी गिल्टी है। बट अगर मेरे को पता ही नहीं है, मैंने प्रूव कर दिया, I was not aware of it, तो यू आर नॉट लाइबल। तो सेम जो भी अपन ने थ्योरी पढ़ी सेक्शन 70 का पूरा वो थ्योरी लोग ने लिखा हुआ है। अब नीचे देखो, Mister Ramesh he was not aware, Mister Ramesh क्या बोलेगा, Mister Ramesh was not aware of the proceeds of crime, therefore he will not be liable for the offence of committed by Mister Rajkumar, क्योंकि उसने कांड किया था। However the firm, however the firm, the firm, the firm is liable for the commission of schedule offence. So section 70 theory and then you will give conclusion. So Ramesh guilty है, सॉरी रमेश गिल्टी नहीं है, बट जो फर्म है उसने कांड किया है तो वो, वो गिल्टी है। सर दूसरे केस में, दूसरे केस में both Rajkumar the director of Shubh Private Limited the company, तो राजकुमार भी और जो कंपनी है वो खुद भी are liable for the commission of schedule offence as per the above provision. समझा आपको? सो बेटा देखो, कंपनी आप गिल्टी, डायरेक्टर आप गिल्टी, फर्म आप गिल्टी, पर जिसको पता नहीं था, पार्टनर को तूने कांड किया तो तू भी गिल्टी, पर अगर तूने तेरे को पता ही नहीं है या तूने अगर ड्यू डिलिजेंस किया है तो सर आप गिल्टी नहीं हो, आप गिल्टी नहीं हो। इजी है। ऐसा ही क्वेश्चन, ये एक ही क्वेश्चन इस कॉन्सेप्ट एग्जाम में आया हुआ है। Question number 13, it says continuation of proceeding in the event of death और इंसॉल्वेंसी। लॉजिकल है, इंसान मर गया है तो अपील फाइल की होगी आपने कहां पर, या तो एटी के पास या फिर सब्सिक्वेंटली हाई कोर्ट के पास, बराबर। मर गया है तो कौन आएगा पिक्चर में सर? उसका लीगल हीर। कौन आएगा बच्चा उसका पिक्चर में? Legal heir, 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 H E I R. Sir अगर इंसान जिंदा है पर वो क्या हो गया, इंसॉल्वेंट हो गया है, तो कौन आएगा सर? उसका ऑफिशियल रिसीवर या फिर ऑफिशियल असाइनी। कौन लड़ेगा सर? ऑफिशियल रिसीवर और official assignee. That says where the property of a person is attached and no appeal has been made, or where the appeal has been made to AT but where person dies. Sir appeal आपने किया ही नहीं है, या अगर आपने किया पर वो इंसान मर गया है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? अगर वो पर्सन मर जाता है तो पिक्चर में कौन आएगा sir? Legal representative. But but अगर वो person becomes insolvent, becomes insolvent, then कौन आएगा पिक्चर में? ऑफिशियल रिसीवर और official assignee of such person file और कंटिन्यू द अपील। समझा आपको? अगर अपील फाइल नहीं किए तो फाइल करवा देगा, अपील फाइल कर दी थी पर आप या तो मर गए हो या तो आप इंसॉल्वेंट हो गए तो वो अपील आप कंटिन्यू कर सकते हो। तो दोनों केस में। अब पहला पॉइंट था अपना एटी वाला, अब नीचे आ जाएगा high court. When on the decision of AT no appeal has been made to high court, और अपील फाइल की थी पर या तो आप मर गए हो या तो आप इंसॉल्वेंट हो गए हो, तो क्या आएगा पिक्चर में? लीगल रिप्रेजेंटेटिव और द ऑफिशियल रिसीवर और असाइनी, या तो अपील फाइल करेगा या तो वो कंटिन्यू करेगा। सेम पॉइंट है। सी, या तो आपने अपील फाइल नहीं की थी, आप मर गए या आप इंसॉल्वेंट हो गए, या आपने अपील फाइल की थी पर आप मर गए या आप, आप इंसॉल्वेंट हो गए, तो दोनों केस में अगर आप मर गए हो तो कौन आएगा सर पिक्चर में?
ऑफिशियल, सॉरी मर गए तो लीगल रिप्रेजेंटेटिव, अगर आप जिंदा हो पर इंसॉल्वेंट हो तो ऑफिशियल रिसीवर असाइनी, अगर अपील फाइल नहीं की तो वो लोग अपील फाइल कर देंगे, जहां भी एटी में या हाई कोर्ट में अपील फाइल कर दी थी पर आप मर गए या फिर आप इंसॉल्वेंट हो गए तो वो कंटिन्यू कर देंगे। हो गया आंसर खत्म। रीड, छोटा सा आंसर एग्जाम में आ सकता है ये भी। डन है। नेक्स्ट 14, अब आ जाओ 14, 15, 16, 17, यानी चार आंसर बचेंगे हमारे इसमें। अटैचमेंट, अटैच, सेक्शन नंबर 5। अब क्या होता है, मतलब आजकल ट्रेंड में यही सारे आंसर चल रहे हैं अभी।
अटैचमेंट। तो यह फॉर्मूला की जब आप पे प्रोसीडिंग चल रही होगी तो क्या ये टेम्पररी आपकी प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया जाएगा, उसको बोलते हैं अपन प्रोविजनल अटैचमेंट। क्या बोलेंगे बच्चों? प्रोविजनल अटैचमेंट। कितने दिन के लिए सर? 180 दिन के लिए, one, one eighty days, one eighty days के लिए आपकी प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया जाएगा, ठीक है। अच्छा सर, जब प्रॉपर्टी जब्त करके क्या, क्या प्रॉपर्टी एंजॉय कर सकते हो? Yes, I can stay in that immovable property. आप बिंदास उस प्रॉपर्टी में रह सकते हो। Sir it says where the director और any officer not below the rank of deputy director, मतलब डेप्यूटी डायरेक्टर या उसके ऊपर, डेप्यूटी डायरेक्टर या उसके ऊपर। तो sir where the director और any officer not below the rank of deputy director has reason to believe that any person who is in possession of any proceeds of crime and, and उसको लगता है कि such proceeds is likely to be concealed or to be transferred, तो क्या कर देगा? He may by order provisionally, provisionally, provisionally attach the property, attach the property for maximum 180 दिन, for maximum 180 दिन, for maximum 180 दिन। सर जब आप 180 दिन कैलकुलेट करेंगे, बाय चांस, बाय चांस अगर कोई जो सामने वाला इंसान है, तो भैया ऑफिसर ने तो क्या अटैच कर लिया, डेप्यूटी डायरेक्टर ऑफ फॉर्मूला या डायरेक्टर ऑफ फॉर्मूला, मतलब डेप्यूटी डायरेक्टर या उसके ऊपर वाले लोग ने प्रॉपर्टी को अटैच कर दी, ऑर्डर पास करवा दिया। अब सामने वाला क्या लेकर आएगा? स्टे ऑर्डर लेकर आ गया। आपने वो मुन्ना भाई वाली मूवी में सेकंड इनिंग्स हाउस, पता है वो टेम्पररी स्टे ऑर्डर लेकर आते हैं, स्टे ऑर्डर इंजंक्शन जिसको बोलते हैं अपन, वो लेकर आ गया। तो बोले जितना भी दिन का वो स्टे ऑर्डर लेकर आएगा सर आप उसको माइनस कर दीजिए, क्योंकि आप उस टाइम पे तो काम नहीं कर पाओगे। So 180 days minus stay order period, high court stay order period. अब ऑफिसर तेरे को तो नुकसान हो गया, तो वो क्या बोलता है, हम आपको ताकत देंगे, कॉम्प ऑफ देंगे वहां पर, आप, आप एक काम कीजिए 30 दिन ऐड कर दीजिए। कितना ऐड कर दीजिए? 30 दिन। सर सामने वाला 40 दिन का स्टे ऑर्डर लेकर आया, तो 180 माइनस 40 प्लस 30, 180 माइनस 40 प्लस 30। अरे सर सामने वाला 20 दिन का स्टे ऑर्डर लेकर आया, सो 180 माइनस 20 प्लस 20, मैक्सिमम इज 30 ना, नहीं तो एक्चुअली देखो हमेशा कितना होएगा सर, 180 माइनस 20 प्लस 20 करेंगे, क्योंकि ऑफिसर को तो कोई नुकसान ही नहीं हुआ ना। फिर अगर आप सोचोगे मैं पूरा 30 ऐड कर लूं तो सर वो 180 दिन ब्रीच हो जाएगा। तो सर अगर एक्चुअल स्टे ऑर्डर 30 दिन से कम है तो उतना आपको कॉम्प ऑफ मिल जाएगा, पर भैया अगर 30 दिन से ज्यादा स्टे ऑर्डर है तो आपको खाली 30 दिन का ही कॉम्प ऑफ मिलेगा, 30 दिन का ही। So it says for computing 180 days, the period of High Court stay order shall be excluded, shall be excluded, shall be excluded, and, and a period of maximum, period of maximum, maximum 30 दिन shall be added, shall be added, shall be added. कैसे करना है सर? That is 180, 180 minus High Court stay order, add 30, add 30, add 30. आ चुका एग्जाम में, minus High Court stay order, add 30. Sir, no order of attachment shall be made unless a report has been forwarded to किसको? Magistrate as per Criminal Procedure Code 1973। तो एमसीक्यू में आ सकता है, रिपोर्ट कहां जाएगी बेटा? मैजिस्ट्रेट को। अटैचमेंट का ऑर्डर पास करने से पहले आप कहां जाओगे सर? आप मैजिस्ट्रेट को एक रिपोर्ट दोगे। और a complaint has been filed by the person before the magistrate और कोर्ट, तो या तो आप रिपोर्ट दे दीजिए या आप, आप कंप्लेन कर दीजिए। सर द डायरेक्टर और officer not with the rank of deputy director, Shall forward the order copy, जैसे उसने ऑर्डर पास कर दिया, किसको? एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को, within 30 days from the order of such attachment. किसको दे देगा सर? वो जाके आपको कॉपी दे देगा, भैया मैंने तो ऑर्डर पास कर दिया अटैचमेंट का। तो अटैचमेंट का ऑर्डर कौन पास करता है? या तो डेप्यूटी डायरेक्टर या उसके ऊपर वाला ऑफिसर, डेप्यूटी डायरेक्टर या उसके ऊपर वाला ऑफिसर। एंड जैसे ऑर्डर पास हो गया, कॉपी जाएगी आ के पास। Sir every order of attachment shall cease, logical है, अटैचमेंट क्योंकि प्रोविजनल हुई है सर, वो उस दिन कब सीज हो जाएगा, कब रुक जाएगा? After the expiry of 180 days, after the expiry of 180 days, बराबर। और, और एन ऑर्डर फॉर एडजुडिकेशन और order made under section 8 that is adjudication whichever is earlier. मतलब यहां पर हमने प्रोविजनल अटैचमेंट किया सो दैट टेम्पररी आपके प्रॉपर्टी अटैच कर देंगे, हम लोग प्रोसीडिंग करते रहेंगे, कार्रवाई करेंगे। अब कार्रवाई पूरी हो गई, अब प्रूव हो गया कि आप गिल्टी हो, तो एडजुडिकेशन का ऑर्डर पास हो गया, तो वो सौवें दिन को, 100 डे को अगर ऑर्डर पास होता है तो यहां पर प्रोविजनल अटैचमेंट सीज हो जाएगा, क्योंकि अब वो कॉन्फिस्केशन में चला जाएगा। बट कार्रवाई चल रही है, चल रही है, चल रही है, तो वो 180 दिन के बाद खत्म हो जाएगा, तो प्रॉपर्टी रिलीज हो जाएगी वहां पर, property release. So it's 180 days और the order of adjudication whichever is earlier, whichever is earlier. However the person interested is entitled for the enjoyment of immovable property attached. तो सर जो भी पर्सन इंटरेस्टेड है वो प्रॉपर्टी एंजॉय कर सकता, घर में रह सकते हो, क्योंकि it's a temporary attachment, provisional attachment. Person interested includes all, all persons claiming और entitled to claim any interest in the property. जिसका भी घर वर है सर वो बिंदा जाके रह सकता है, कोई टेंशन नहीं है, रहो सर, ठीक है। इसका क्वेश्चन देख लेते अभी, मॉडल के पीछे क्वेश्चन नंबर 4 है, क्वेश्चन नंबर 4 मॉडल के पीछे, दैट्स ऑन पेज नंबर बेटा 3.37, 3.37। क्या कहता है देखो अभी, it says mister B purchase a flat out of the proceeds earned by drug, drug trafficking, ठीक है, गलत काम से किया है। The flat was attached by the director, ठीक है, अटैच हो गया मतलब अटैच, सेक्शन नंबर 5 ED after complying the procedure under section 5, ठीक है, बोल दिया formula. Mister B got a high court stay order for any proceeding under the said act. The stay was subsequently vacated. State the relevant provisions of formula for completing the period of provisional attachment. तो सेक्शन 5 की theory, 180 minus high court stay order plus 30 days, बराबर। State whether Mister C, son of B, can occupy the flat during the period of provisional attachment. बोलो यस, क्योंकि वो कौन है, पर्सन एंटाइटल्ड है, बिंदास रह सकता है सब फ्लैट में, कोई कोई टेंशन, बिंदास रखो सर, हो गया। एक सेकेंड, हाँ।
ठीक है, तो तीन मार्क का फॉर्मूला था, तीन मार्क का फॉर्मूला, छह mark. That's question number three B, three C, three D, और पीछे भी है तीन, नौ। क्वेश्चन नंबर सिक्स या सिक्स सी, तो नौ मार्क तो मिनिमम था ही यहाँ। मैं आपको दस मार्क के आसपास को आता ही है फॉर्मूला, चेक करो नहीं वाला क्वेश्चन तुमको आता ही है। रीड, बोलो बच्चों। सर बिना कोई रीजन के भाई साहब चले गए अंदर, प्रॉपर्टी सर्च कर ली अप टू फिफ्टी थाउजेंड और अप टू टू इयर्स और both, up to fifty thousand, up to two years और और बोथ हो गया। लोग बोलते पेपर बाहर से आया था, बाहर से। ये देखो ना एक बार, A police officer arrested Mr. Radhe without any warrant for the offense of money laundering. Is the police officer right in his action? नहीं, नहीं, नहीं कर सकता ना सर। सर पुलिस ऑफिसर के पास ताकत ही नहीं तो वैसे अरेस्ट करने के लिए। Is the police officer right in action? No sir, police officer को जब तक ऑथराइज नहीं किया गया तब तक नहीं कर सकता sir. Sir whether can special court can take cognizance of offence? Sir special court का नोटिंग तभी होगी ऑफेंस के जब जब किसी ने कंप्लेन की होगी। कौन? या तो डायरेक्टर ऑफ फॉर्मूला या फिर any officer of CGSG who is authorised by that government in that particular behalf, वो करेगा। छोटी छोटी बातों पे इंस्टीट्यूट ने दिसंबर इक्कीस में पूछा था। ये वाला जो क्वेश्चन है भी करने वाले भी, ये नेक्स्ट आंसर वो ये मेरा। तो अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है आप इजीली आंसर कर सकते हो पेपर में। फॉर्मूला में बड़ा बहुत स्कोरिंग है, बहुत स्कोरिंग है।
आ जाइए एडजुडिकेशन। सो एडजुडिकेशन का जो आंसर है वो ये कार्रवाई है, जैसे अपन कंपनीज एक्ट में कहते हैं खाली एडजुडिकेशन हर एक्ट में होता है, प्रोसेस होता है, आपको ये रीड करना है, मॉडल पेज 3.10 से रीड करना है आपको खाली, ठीक है। Vesting of property in CG section number 9, vesting of property in CG section number 9। Sir पहले क्या होगा, डायरेक्टर या डेप्यूटी डायरेक्टर वो जाएगा, प्रॉपर्टी टेम्पररी अटैच कर देगा, मतलब प्रोविजन अटैच कर देगा 180 दिन। सो कैसे काउंट करना है, 180 minus high court stay plus 30 days आपको ऐड करना है वहां पर, ठीक है। प्रॉपर्टी में रह सकते हो, कार्रवाई हुई, पता चला आप गिल्टी हो, आप गिल्टी हो, तो क्या आगे सारी प्रॉपर्टी जब्त करके कहाँ चले गए, वो सीजे के पास चले गए, क्योंकि यहाँ पर मनी लॉन्ड्रिंग में कांड क्या हो रहा है, इंसान वर्सेस सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि पैसा इन्वॉल्व है ना। So it says where an order of confiscation has been passed in respect of any property of a person, then all, मतलब all, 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 all मतलब सर सब, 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 all the rights and titles in the property shall vest with CG, which will be free from, free from all encumbrances. Sir all encumbrances मतलब without any charge. अब अज्यूम करो मैंने वो पैसे से क्या किया था, प्रॉपर्टी खरीदी, ठीक है, वो पैसा मनी लॉन्ड्रिंग का था, बराबर, तो पता है वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली वो भी सब मनी लॉन्ड्रिंग का प्रोसीड्स ऑफ क्राइम में आ जाएगा। अब मैंने क्या किया, थोड़ा सा लोन ले लिया उस प्रॉपर्टी पे, कल को जाकर पकड़ा भी गया तो अपन बोलते हैं लोन का है, तो बैंक वाले भी इन्वॉल्व हो जाएगा। Law क्या बोलता है, अगर वो प्रॉपर्टी पे लोन भी हुआ ना, प्रॉपर्टी जाएगी सीजे के पास, it will be free from encumbrance. मतलब अरे मस्त टेंशन ही नहीं, आपको लोन भी नहीं भरने का, मस्त एकदम। Law बोलते हैं नहीं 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 नहीं, सीजे के पास जो प्रॉपर्टी जाएगी सर वो तो एनकम्ब्रेंस, फ्री फ्रॉम एनकम्ब्रेंस है, मतलब उस पर कोई चार्ज नहीं होगा। तो वो बैंक के साथ क्या होगा, तुमको लोन भरना पड़ेगा बैंक का, ये भी तुमने कांड किया, तुमको बैंक का लोन भरना पड़ेगा, तुम गिल्टी तो हो ही हो मनी लॉन्ड्रिंग के, जो पेनल्टी वो तो लगेगी लगी, साथ में जो लोन ले रखा था ना वो भी भरना पड़ेगा आपको। देखो नीचे लिया हुआ है sir, if the special court or adjudication authorities of the opinion that any encumbrance on the property or leasehold interest is created with a view to defeat the provision of this chapter, मतलब formula, then it shall declare such encumbrance, such encumbrance as void, such encumbrance or leasehold interest as void, and the property shall vest with CG, which will be free from encumbrances, free from encumbrance, मतलब without any charge. However, the person will still be liable from any liability in respect of such encumbrances even though the property is vested with CG. मतलब बैंक को आप ही लायबल हो, आप गिल्टी तो हो मनी लॉन्ड्रिंग के साथ में बैंक के जो लोन पे करनी नहीं ईएमआई सर वो आप ही भरोगे, आप ही भरोगे। देखो एक सेकेंड, क्वेश्चन नंबर 5 देखो मॉड्यूल का। Mister K use his cars for smuggling cash and the special, uh, and the special court found on the conclusion of trial that an offense of money laundering was committed by Mr. K under the provisions of POMILA. The car was under hypothecation to a nationalized bank for the car loan obtained. Referring to the provisions, examine whether the car can be confiscated despite the existence of encumbrance. बोलो सर सीजे के पास जाएगा फ्री फ्रॉम एनकम्बरेंसेस। हाँ, जो मिस्टर के है वो ईएमआई भरेंगे, मिस्टर के जो है ना सर वो वो ईएमआई भरेंगे। हो गया आंसर, सेम आंसर। लोग कहते हैं कि पेपर बाहर से आता है सर, लोग कहते हैं कि पेपर बाहर से आता है। रीड क्वेश्चन नंबर सी। यहां पर बैंक की जगह पर मोहित को यूज किया, प्रॉपर्टी किसके पास वेस्ट होगी, सीजी के पास होगी, फ्री फ्रॉम एनकम्बरेंसेस। मोहित को जो लोन पे करवाना होगा, मतलब जो देगा कौन देगा सर, रोहित। रोहित तेरे को कांड किया है तो ठीक है, वो तो गिल्टी तो है ही, साथ में जो लोन है वो तो तेरे को ही पे करना पड़ेगा। मोहित कैन नॉट क्लेम क्लेम, क्योंकि वो प्रॉपर्टी किसका जाएगी, वो सीजे के पास जाएगी। समझा आपको चीज क्लियर है, एकदम इजी बेटा। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपको हर आंसर का नौ मार्क का फॉर्मूला आया था और आता ही है, ऐसा नहीं कि पहली बार मई अठारह से अगर आप देखोगे न्यू सिलेबस में तो दस मार्क के आसपास का आपको फॉर्मूला दिखता है। मैं कहता हूँ एक दो मार्क का एमसीक्यू में भी होगा, तो दस से बारह मार्क के चैप्टर का वेटेज है, इतना स्कोरिंग है। पेपर सिक्स डी वालों तुम्हारा पूरा चैप्टर रिवाइज हो गया है, ठीक है, एक लास्ट आंसर छोड़ के बेटा पांच रुपए स्विस बैंक में डिपॉजिट कर देना। Last answer, reciprocal arrangement. Reciprocal arrangement, अरे भैया जैसे वो डीटीए सिखाए होंगे ना बाबर सर तुमको, डीटीए अपना भैया पैसा उधर, उधर का पैसा इधर, सेम वे क्या है, अपना जो इंसान है कांड करके विदेश चला गया, नीरव मोदी, विजय माल्या, तो अपन क्या करेंगे, यूके के गवर्नमेंट को बोलेंगे हमारे आदमी को भेज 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 भेज, क्यों, वाइसा वर्षा आके तुम्हारा कोई बंदा हमारे यहाँ के कांड किया, हम लोग तुम्हारी मदद करेगा, वही रेसिप्रोकल प्रोमिसेस। तो देखो इसमें कुछ प्रोसेस है, तो क्या लिखा है, रेफर पेज 2.3 3.26, फिर 3.24 चार्ट है, 3.25 चार्ट है, 3.26 चार्ट है, और कुछ एग्जाम्पल भी है, ठीक है। आ जाओ एक बार देख लेते फटाफट, चार्ट से पढ़ना है इसको। तो देखो तो एग्जाम्पल है एग्जाम्पल टू ऑन पेज 3.26, तो मैं आपको दिखाता हूँ, आप कर लीजिएगा। 3.26 पे ये एग्जाम्पल 2 है। सी मॉडल के बीच के छोटी छोटी बातें ना ये इंस्टीट्यूट पूछ सकता है, तो ये आपको एग्जाम्पल 2 करना होगा बेटा। अब मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, देखो, the CG with agree, uh, agreement, the CG in agreement with other country for enforcing the provision of this act, मतलब formula, or for exchange of information for prevention of any offense under this act or prevention of offense of the corresponding law in that particular country, जो उनका भी कोई मनी लॉन्ड्रिंग का एक्ट होगा, और for investigation relating to any offense under this act, तो सीजी अग्रीमेंट करेगा विद अदर कंट्री के साथ, ठीक है। अच्छा, उसको क्या बोलते हैं अपन? कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट बोलते हैं। सामने वाली कंट्री को यहाँ पर एक फॉर्मूला में क्या होता है? Contracting state means any country outside India who is in agreement with CG of such country through treaty और अदरवाइज, एक ट्रीटी के थ्रू, ठीक है, उसको अपन कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट बोलते हैं। एमसीक्यू में अगर कभी आ गया तो सामने वाले देश जैसे यूके में नीरव मोदी बैठा हुआ है तो उसको बोलेंगे कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट। तो हमारी जो सरकार है कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट का अग्रीमेंट करेगी for enabling the provision of this act, या फिर exchange of information under POMILA, या उनका कोई एक्ट होगा, या इन्वेस्टिगेशन के लिए। सर कैसे होगा? Sir where an application is received by special court, खाली चार्ट से पढ़ने का बहुत है, that any evidence is request required in respect of investigation. कहां से कौन लेगा? बाय द इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर या कोई उसका सुपीरियर ऑफिसर। एंड उसको क्या लग रहा है, वो जो इन्फॉर्मेशन किधर पड़ी है सर, नीरव मोदी यूके में बैठा है सर, यूके में है वहां पर। Then that the evidence may be available with the contracting state, समझा, कॉन्ट्रैक्टिंग मतलब यूके। अच्छा, then on the satisfaction of special court, on the satisfaction of special court it will be issued to a court or an authority in the contracting state who is competent to deal with such request. तो क्या हो जाएगा, स्पेशल कोर्ट क्या करवाएगा, सीजे के पास जाएगा, सीजे वो लेटर लेकर किसके पास जाएगा, उस, उस कंट्री की, उस कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट की जो अथॉरिटी उनको दे देगा कि हमारे बच्चे लोग हैं, इनको कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए नीरव मोदी के बा-, बा-, बारे में। Sir vice versa, sir if a letter of request is received from the contracting state by CG, कहां से आया सर, कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट, वाइस वर्सा उनका कोई बंदा हमारे यहाँ बैठा हुआ है, ठीक है। So sir, if a request is received by CG from the contracting states for request of investigation into an offense or proceeding under this act, this act अगर क्रॉस एक्ट होगा हमारा, सर क्या हो जाएगा, the CG will forward the request to a special court or to an authority under this act as it thinks fit for the execution of such request. तो vice versa, अरे हम लोग को क्या हुआ सर, हमारे स्पेशल कोर्ट को लगा कि भैया कि जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर उसका कोई ऑफिसर है, सुपीरियर ऑफिसर, कि भैया नीरव मोदी की कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए जो कहाँ पर है, विदेश में, तो स्पेशल कोर्ट कहाँ जाएगा, सीजे के पास। सीजे उसकी जो अथॉरिटी है उस स्टेट की, उसको जाके बोलेगा भैया मदद कर दो बच्चे लोग की। वाइस वर्सा सीजे के पास रिक्वेस्ट है कहाँ से, वहां के कोई स्टेट से, मतलब कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट से आई है, तो सीजे क्या कर देगा, वो जो रिक्वेस्ट आई है किसको फॉरवर्ड करेगा, स्पेशल कोर्ट को या कोई और अथॉरिटी बना के उसको जाके फॉरवर्ड कर देगा, हो गया। फिर नीचे एक एग्जाम्पल 3 है, ये आपको देखना है, एग्जाम्पल 3 खत्म। एग्जाम्पल 3 फिर रेफर 58 बी 59 खाली रीड करना है आपको ये, ये कुछ चार पांच क्वेश्चन है जब खाली रीड करने हैं। So agreements with the foreign country आपको रीड करना है। लेटर ऑफ रिक्वेस्ट हमने रिक्वेस्ट किया या वाइसा वर्सा वाला आंसर आ गया तो ये तो क्या पूरा चार्ट से पढ़ लीजिए, दो दो मार्क का आंसर आ सकता है। और एक 58 बी 59 आपको रीड करना है। पूरा फॉर्मूला खत्म, पूरा फॉर्मूला खत्म, इतना ही है। 17 आंसर है पूरे चैप्टर में, 17 में से कोई भी आंसर मान लीजिए तीन तीन मार्क के, अगर मैं देखूँ लास्ट टाइम का पैटर्न 9 मार्क का है, जनरली ये 9 से लेके 10 मार्क का ही करता है, 2 मार्क एमसीक्यू, तो 12 मार्क का वेटेज का चैप्टर है, फॉर्मूला खत्म। कूल है, तो आपका एक पूरा चैप्टर खत्म हो गया। आ जाओ अभी अपन करेंगे नेक्स्ट चैप्टर। आई होप आपको फॉर्मूला याद आएगा पूरा। फॉर्मूला 2002 पेनल्टी पर रिकॉल कर लेते हैं सर। सेक्शन 4 की जो पेनल्टी है सर 3 इयर्स टू 7 इयर्स है एंड फाइन। ड्रग्स बेचा तो sir 3 years to 10 years and fine. Fake officer ने फेक सर्च किया है या फिर फेक, uh, किसी के कहने पे कंप्लेन किया तो दोनों लोग को अप टू 50,000 और 2 इयर्स, अप टू 2 इयर्स और बोथ। अच्छा मेरे को बुलाया, मैं गया नहीं, मैं गया तो मैंने जवाब नहीं दिया, जवाब दिया तो मैंने लिखा नहीं, तो 500 से लेके 500 से लेके 10,000 for each default. Sir recovery अगर होती है तो सेक्शन 13 की जो पेनल्टी है, 63 की पेनल्टी लगी है और मैं 6 महीने में पे नहीं किए तो जो डायरेक्टर हो और या कोई ऑफिसर उसका ताकत आ जाएगी, टैक्स रिकवरी ऑफिसर जैसे वैसे वसूलेंगे जैसे अरियर्स को करते हैं as per income tax act, as per income tax act. तो ये कुछ आंसर, ये इंपॉर्टेंट आंसर है, इनको ध्यान रखिएगा। सो हमने करीबन I think 1 hour thirty thirty five minutes, 1 hour 40 minutes approx में पूरा फॉर्मूला रिवाइज कर लिया है। जनरली इसको पहली बार जब आप पढ़ते तो 10-12 घंटे लगते हैं, Revision 1.5-2 घंटे में आराम से होता है। इतना ही करना है। हाथ के आपके पास अगर मेरी क्वेश्चन बुक है, कोई और ऑथर की क्वेश्चन बुक है, मॉडल के पीछे के क्वेश्चन है, जो भी है सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लो, चैप्टर खत्म हो जाएगा और स्कोरिंग चैप्टर है। ठीक है, इसके बाद अगर आपको देखना है तो आप नेक्स्ट वीडियो देखेंगे, मतलब इसी, इसी नेक्स्ट चैप्टर देखेंगे, या फिर आप पॉज करके पहले फॉर्मूला के क्वेश्चंस करेंगे तो that you will be secured and then you move on to the next chapter. ठीक है, आई होप आपका इंटरनेट वसूल हुआ होगा। बेटा दुआ दे देना, दुआ दे देना। चलो, so after finishing of Formula, we start with a new chapter that's called as Arbitration and Conciliation Act 1996. So Arbitration Conciliation Act 1996 छोटा सा चैप्टर है, 3 से लेके 6 मार्क, 4 मार्क का तो डिस्क्रिप्टिव आ सकता है या 3 मार्क का क्वेश्चन आएगा और 1-2 मार्क एमसीक्यू में। सो, पिछले टाइम में एफसीआरए भी आया था और आर्बिट्रेशन भी आया था। लास्ट दो टर्म से ये पैटर्न चल रहा है, दोनों चैप्टर आ रहे हैं। एफसीआरए में आपको अलग क्लास में करूंगा, इस क्लास में भी अपन खाली क्या कर रहे हैं, अभी आर्बिट्रेशन कर रहे हैं। आ जाइए, आर्बिट्रेशन कंसिलिएशन एक्ट 1996। आपने टीचर की बुक खोल लीजिए, जो भी आपके पास नोट्स है, मटेरियल है, मेरा बुक है, जो भी आपके पास सामान है सब निकाल लीजिए। देखो क्या कहता है अभी। So it says Arbitration and Conciliation Act. Sir क्या है हमारा, सुमित है, सुमित है।
और ये अपनी बहू है, बहू का नाम है सकूबाई। अब सुमित भी भैया सीए है, सकू भी अपनी सीए है। भाई दुनिया के महान इंसान है, महान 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 इंसान है। अरे अब क्या हुई, दोनों को एकदम फुल डीप शीट लव, एकदम गटर जैसा प्यार, फुल गटर जैसा प्यार, एकदम फुल पलंग तोड़ एकदम। अब क्या हो गया, बट तो बहू जो थी वो घर रहने लग गई, बोले कि मैं घर बन, घर संभाल लूंगी, और सुमित भैया ऑफिस संभालने लग गए। बहू कभी कभी जाती थी, वुमेन एम्पावरमेंट जाती थी। अब क्या हो गया, बट you guys know जुलाई और सितंबर में क्या होता है, अपना एकदम जीवन ऐसा कुत्ते जैसा होता है। आर्टिकलशिप में कुत्ते ऐसा था, इमेजिन अब सीए बन जाओगे तो कितना कितना टफ हो जाएगा। अब भाई साहब सुमित रोज आता था, खाना खाता था, सो जाता था। बहू ने उसको एक दिन फोन किया, एक काम करना, एक डायमंड रिंग, एक किलो कांदा और एक गोल्ड नेकलेस लेकर आना मेरे लिए। बॉयज अगर आप सुमित की जगह पर होगे आप लेके जाओगे? नहीं सर। कोई बात नहीं बेटा, आओ तुम आओ, घर पे आओ, घर पे आओ। एज यूजुअल सुमित भी लेके नहीं गया। गर्ल्स आप मुझे बताओ, इनको लेके जाना चाहिए? ऑब्वियसली सर इनको लेके एक क्या सर एक्स्ट्रा लेकर आना चाहिए लोग को, नहीं लेके गया। बहू ने पूछा नेकलेस किधर है? ए सुमित नेकलेस किधर है? नहीं लाया मैं। कांदा किधर है? कितना काम था वो ओटीपी के चक्कर में यहाँ पर पूरा जीवन बर्बाद हो गया, तुमको यहाँ पर कांदा पड़ा है, तुम घर पर बैठे, तुम जाके ले आती ना। बहू का पारा चढ़ गया, एज यूजुअल चढ़ गया, चढ़ गया, पारा चढ़ गया। बहू बोलते मैं ही तेरे पे सू करेगी, अपना सुमित बोलता मैं ही तेरे पे सू करेगा। दोनों सू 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 खेल रहे हैं। अब दोनों कोर्ट में आए, कोर्ट में आए, कोर्ट में जज में एक तरफ सुमित खड़ा है, एक तरफ अपनी बहू खड़ी है। बहू बोलती है जज साहब जिल्ले इलाही, ये जो सुमित है खाना खाता है, घर पे आता है, खाना खाता है, सो जाता है, सामान लाने बोल तू नहीं लाता है, मैं तो परेशान हो गई भाई साहब, मैं तो जिंदगी बर्बाद हो गई भाई साहब। सुमित कहता है जज साहब आप समझ सकते हो, मैं अबला मर्द क्या क्या देखूं, घर देखूं, ऑफिस देखूं, क्लाइंट देखूं, ओटीपी देखूं, इनकम टैक्स साइट देखूं, एमसीए की साइट देखूं, सर क्या देखूं, amendment देखूं, एक्सटेंशन देखूं, क्या देखूं मैं। अब इंसान आदमी थक जाएगा सर, सोएगा ही ना, और क्या करेगा सर। आप बताओ जज साहब, आप भी तो ऐसे गुजरे हो ऐसे। मैं बोला मैं गुजरा नहीं, मैं भी जिंदा हूं, ठीक है। कुत्ते भी ऐसे झगड़ा, एकदम फुल मादी बहन, एकदम लड़ाई कर रहे, फुल फुल लड़ाई कर रहे लोग, फुल लड़ाई, फुल लड़ाई। मैं बोला एक सेकेंड रुको, ए रुक, शोभा देते हैं तुमको सब करते हुए? हाँ भाऊ, मतलब अपने परिवार की इज्जत तुम पूरे बड़े बाजार में नीलाम किए जा रहे हो, अक्कल है तुम दोनों को? तो लिटिगेशन करना मतलब क्या ये सब चीजें कोर्ट में आने के बाद है, सब घर की बात है, तुम मतलब बड़े बाजार में लोगों के सामने कर रहे हो ये सब चीजें।
ये संस्कार दे मैंने तुम लोग को, ये संस्कार नहीं नहीं सर, आओ अपन बाहर बैठते, अपन एक प्राइवेट रूम में बातें करते। तो मैं जब प्राइवेट रूम में लेके गया उनको, जब मैं उनको कोर्ट में बुलाया था, जब कोर्ट में चल रहा था चीजें, कोर्ट कोर्ट कोर्ट, जब कोर्ट में सब चीजें चल रही थी तो ये था लिटिगेशन। बट मैंने सर घर का मामला है, ये सब चीजें सर, ये सब ऐसा करना होता है अपने को, नहीं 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 नहीं, ये सब ऐसा नहीं करना। और बाहर बैठते अपन कमरे में अलग बैठते, उस कमरे में मैं, सुमित और बहू तीनों बैठे बातें कर रहे हैं। मैं दोनों देखो क्या है, बहू एक काम कर सुन, बेचारा फ्रस्ट्रेटेड है जीवन से, ले जा कहीं ले जा। तो बहू बोलती है सर मैं मेरे मर्द को लेके जाएगी बांग्लादेश घुमाने को। मैं बोला मस्त जगह है, लेके जा बांग्लादेश घूम कर मस्त एकदम फुल, मालदीव से भी बेटर प्लेस है बांग्लादेश, लेके जा। तो ये अपने मर्द को लेके गई बांग्लादेश घुमाने के लिए। तो मैंने क्या किया, इनका मांडवली करा दिया, मैंने इनका सेटलमेंट करा दिया। मैं सुमित तू बहू को टाइम देगा, ठीक है, जाते वक्त पप्पी, आते वक्त पप्पी, आने के बाद पप्पी, आने से पहले पप्पी, पप्पी पप्पी पप्पी, फुल पप्पी देने का है, पप्पी देगा तू, पप्पी देगा। सोचा सर ठीक है डन। मैंने प्यार मोहब्बत मांडवली करा दिया, घर का मामला था। तो यहां पर कुछ विनिंग और लूजिंग नहीं हुआ है, यहां पर बेटा कुछ विनिंग और लूजिंग नहीं हुआ है, मांडवली करा दिए। क्या बोलेंगे इसको अपन, आर्बिट्रेशन या कंसिलिएशन? क्या बोलेंगे बच्चों, क्या बोलेंगे सर इसको? कंसिलिएशन। क्या हो गया? कंसिलिएशन। मैं कौन? कंसिलिएटर्स। ये दोनों कौन? Parties. So it's a private settlement between the parties where there is no winning और लूजिंग। थोड़ी बहू को ऐसा नहीं सुमित मैं तेरे को हराएगी, अरे आंसू आ तो हराएगी सुमित, नहीं नहीं मैं तेरे को हराएगा, नहीं नहीं ऐसा थोड़ी होता है। विनिंग और लूजिंग नहीं है, मांडवली है। अभी दो दोस्तों में झगड़ा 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 जब हो जाता है तो कोई मीडिएटर होता है ना, कोई बीच वाला आदमी सेटलमेंट करवा देता है। हस्बैंड वाइफ का झगड़ा हो गया, कोई घर का बड़ा हो गया जो सेटलमेंट करा देगा, क्या बोलते हैं उसको अपन? कंसिलेशन। तो इट्स लीगल प्रोसीजर होता है, आप लीगली जाएंगे and the decision given by the conciliator is binding on the parties, it is binding on the parties. So ये होता है conciliation. Sir what is arbitration then? What is arbitration? अब क्या हुआ, मैंने तुमको समझा ना कंसिलेशन, मैंने आपके आपको ओवरव्यू दिया, बैकग्राउंड दिया, चैप्टर में भी घुसेंगे अपन अंदर, बहुत छोटा सा चैप्टर है, फट से हो जाएगा। Sir what do you mean by the word arbitration? अब क्या है, मैंने माल दिया मुकेश को, अपना कौन है ये? मुखिया। कौन है बच्चा ये? अपना मुखिया। मुखिया मेरे को क्या देगा? पैसा। मुखिया क्या देगा अपने को? पैसा। सर मैंने दिया माल मुखिया को, मुखिया मेरे को क्या देगा? पैसा। मुक्कू अपना मुकेश या रिलायंस बच्चा है अपना। अब मुकेश पैसा नहीं दे रहा है, मुकेश पैसा नहीं दे रहा है। आपने ऐसा सुना होगा ऐसा एक बिल जब बनता है, बिल में नीचे नीचे लिखा होता है all the disputes will be arbitrated at Mumbai jurisdiction only, ऐसा लिखा होगा ना, देखा होगा आपने। तो मेरे पास क्या हक है, अगर मुकेश ने पैसा नहीं दिया तो I can sue on him, sue, तो अपन सू सू कर सकते हैं, लीगल केस, लिटिगेशन तो आप हमेशा कर ही सकते हो। पर मैं क्या बोलता, क्या रे लिटिगेशन करने का, क्यों सर? यहां पर क्या होगा, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, बराबर बार बार कोर्ट जाना पड़ेगा। सर पागल है, काम धंधा नहीं क्या अपने को, amendment है अपना, Revision है, कितना कुछ काम है अपने पास, अपन ये सब नहीं कर सकता। मैं क्या बोला मुकेश को, मुकेश सुन, आज अपन कहीं बैठ जाते, तो हम लोग क्या करें, out of the court settlement करवा रहे हैं, आउट ऑफ द कोर्ट जैसा ही है पर वो कोर्ट नहीं है, कोर्ट जैसा ही है। तो हम गए आर्बिट्रेटर के पास, आर्बिट्रेटर के पास मैं लाया मुकेश मेरे को पैसा नहीं दे रहा है, मुकेश बोलता है कि इसका माल खराब था, तो जो आर्बिट्रेटर होगा वो हमारा डिस्प्यूट रिजॉल्व करेगा। तो सर या तो इसमें से मैं जीतूंगा, दैट्स वन ऑप्शन, या फिर मुकेश जीतेगा, या तो मैं जीतूंगा या तो मुकेश जीतेगा, या तो मैं जीतूंगा या तो मुकेश जीतेगा, बरोबर सर, या तो मैं जीतूंगा या तो मुकेश जीतेगा, या तो मैं जीतूंगा सर या तो मैं मुकेश जीतेगा, तो विनिंग एंड लूजिंग हुआ, बराबर। सो ये लिटिगेशन का छोटा भाई है बच्चों, क्या ये लिटिगेशन का छोटा भाई, इसको क्या बोलते हैं अपन, आर्बिट्रेशन, आर्बिट्रेशन। तो यहां पर विनिंग एंड लूजिंग होगी, इसको बोलते हैं अपन आर्बिट्रेशन, ठीक है। जो डिसीजन देता है उसको बोलते हैं अपन आर्बिट्रेटर, आर्बिट्रेटर, या फिर हम उसको बोलेंगे आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल। तो भले वो एक हो या अनेक हो, हम उनको क्या बोलते हैं, आर्बिट्रेटर या आर्बिट्रेटर्स या आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल, सबका मतलब सेम, सबका मालिक एक, ओम साई राम, सबका मालिक एक, आर्बिट्रेटर, आर्बिट्रेटर्स या आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल, सबका मतलब सेम होता है। तो बेटा ये, ये बहुत ही थिन लाइन डिफरेंस है कि जब मैं कंसिलेशन की बातें करता हूं तो यहाँ पर विनिंग एंड लूजिंग होता है, it's a friendly settlement, the decision is binding. नीचे it's a legal process basically, ठीक है। जब मैं बात करता हूँ आर्बिट्रेशन, यहाँ पर विनिंग एंड लूजिंग होगी, एक पार्टी जीतेगी एक पार्टी हारेगी वहां पर। तो ये लिटिगेशन का छोटा भाई है। मेरे को कोर्ट का जो इतना टाइम पास होना था, तारीख आएगी फिर आप जाओ, फिर जज का मूड बदल गया तो वो एडजॉर्न कर देगा, वो सब में नहीं जाने का, मेरे को आर्बिट्रेशन में जाने का है। तो it's a mini kind of a mini mini litigation बोल सकते हो, ठीक है। सो दोनों को मिला के आर्बिट्रेशन कंसिलेशन एक्ट बनता है। ईयर है मेरा 1996, एग्जाम में पूरा लिखना पड़ेगा 1996, एग्जाम में बच्चा पूरा लिखना पड़ेगा 1996, आर्बिट्रेशन एंड कंसिलेशन एक्ट 1996। क्या कहता है देखो अभी sir, again hand written notes अपने उसी से पढ़ना अपने को। पहला, it says there is no single definition of conciliation. ओ हो हो हो, कोई डेफिनेशन ही नहीं है इसकी कंसिलेशन की, कोई डेफिनेशन नहीं है। It is an alternative method, it is an alternative method of dispute resolution. In this parties, the in this the party come to an agreement through confidential discussion and dialogue. फिर what are the characteristics? अब आपको अगर कहानी याद होगी कंसिलेशन की, सुमित और बहू का लड़ाई हो रहा था, तो अपन क्या किए, एक कमरे में लेके गए, दोनों को बिठाया, शांत किया, मैं वहां पर डिसीजन दे रहा था। तो बहू ने कुछ ऐसी बातें बताई सुमित के बारे में, बताने लायक नहीं है। सुमित ने कुछ बहू की बातें बताई, बराबर। तो ये जो बातें हम तीनों के बीच में ही है, ये बातें हम तीनों के बीच में ही है। सबसे पहला प्रिंसिपल कॉन्फिडेंशियलिटी, सबसे पहला प्रिंसिपल क्या है, कॉन्फिडेंशियलिटी। सर हमेशा ध्यान रखना, confidentiality is the most important principle of कंसिलिएशन। अच्छा, पार्टीज खुद आएंगे मेरे पास, कौन सी party sir? All the parties, all मतलब सर सब, sir unless, unless all the parties involve in the dispute agree for the matter, the matter can not be conciliated. Sir all parties should come. पहला आएगा वी से, अपन बोलेंगे when F C is a code, तो वी से क्या होगा? वॉलंटरी, सारी पार्टीज आनी चाहिए सर, सारी। ए असिस्टेड प्रोसीजर, भाऊ तेरे को क्या दिक्कत है तू बता, सुमित तेरे को क्या दिक्कत है तू बता, ठीक है, तुम कुछ अगर हाइपोथेटिकल बातें करो, नहीं नहीं सर ये पूरा 24 घंटा मेरे साथ है, बोला भाई पागल है क्या, काम धंधा नहीं है क्या इसको? तो बहू को समझाया, इसको समझाया, मैंने मेरे इनपुट भी दिए, तो it's assisted procedure. So the conciliator along with the parties craft a procedure for sharing the information between the parties to reach to an amicable settlement. दोनों को मतलब सबका अच्छा हो जाए, तो that's assisted procedure. N non adversarial, हारना जीतना तो नहीं है यहाँ पर sir. Instead of winning और losing, the parties attempt to find a solution which is beneficial for all the parties involved. तो when V से voluntary, A से assisted procedure, N से non-adversarial, V से voluntary, A से assisted procedure, N से non-adversarial, adversarial. F finality of the settlement, क्या बोलोगे आप इसको sir? Finality of the settlement sir मतलब जो भी फाइनल डिसीजन होगा वो एक सेटलमेंट होगा, मांडवली होगी। Sir settlement agreement is a final outcome which is binding on all the party, which is binding on all the parties, उसको बोलते हैं finality of the settlement. C से कॉन्फिडेंशियलिटी, सी से क्या हो जाएगा? अच्छा कॉन्फिडेंशियलिटी। सो बेटा कंसिलिएशन का जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो है van F C, van F C. Sir voluntary हो गया, वॉलंटरी हो गया, ए से असिस्टेड प्रोसीजर हो गया, एन से नॉन एडवर्सरियल हो गया, एफ से फाइनलिटी ऑफ द सेटलमेंट हो गया, सी से confidential, van F C. So exam में अगर आता है तो 3 या 4 मार्क का डिस्क्रिप्टिव आंसर आ, आ सकता है। तो क्या करने का, there is no definition of conciliation, it means an method of dispute resolution, बराबर। इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? वैन एफ सी, वॉलंटरी है, असिस्टेड प्रोसीजर है, नॉन एडवर्सरियल है, एफ से finality of the settlement and C से confidentiality. Heading is very important, एक एक लाइन में बीकॉम में से एक्सप्लेन करने का है, ठीक है। Next important points sir, the number of conciliators that may range from is 1 2 3, 1 2 3, कितने बड़ा? 1 2 3, a 1 a 2 a 3, mini 1 maxi 3, mini 1 maxi 3, maximum 3 conciliator हो सकते हैं। Conciliators are appointed by dash, are appointed by the parties. However, they can request an institution or some other person to recommend a conciliator. Generally खुद ही जाके अपॉइंट कर लेंगे, या फिर वो आईसीआई को बोलेंगे आईसीआई देना ढूंढ के, ए मुकेश देना ढूंढ के, ए मोदी, ओ मोदी जी ढूंढ के दो जरा हमको, ओ मोदी जी ढूंढ के दीजिए ना प्लीज, मोदी जी बोला मैंने, मोदी जी ढूंढ के दीजिए ना सर। तो एक इंस्टीट्यूशन को बोल सकते हैं, किसी पर्सन को बोल सकते हैं कि आप हमें ढूंढ के दे दीजिए। Sir when the conciliation proceedings are going going, parties can not, can not start arbitration proceedings, very important. मतलब अगर आप कंसिलिएशन चला रहे हो, मतलब मांडवली करा रहे हो, आप अब मैं खुजली बहुत है, नहीं मैं तेरे पे केस करेगा, मैं तेरे लिए आर्बिट्रेशन पे जाएगा, मैं तेरे लिए लिटिगेशन, नहीं नहीं sir, not allowed, not allowed. Sir when the conciliation proceedings are ongoing, parties can not start arbitration proceeding और approach the court regarding same dispute which is a part of conciliation proceedings.
जब कंसिलेशन चल रहा है सो आर्बिट्रेशन लिटिगेशन नहीं घुस सकता। जब कंसिलेशन चल रहा है तो आर्बिट्रेशन लिटिगेशन नहीं घुस सकता। एक काम खत्म होने तो एक्सेप्शन, एक ही exception, except when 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 it concerns preserving its right, except when it concerns preserving its right, except when it concerns preserving its right, except when it concerns preserving its rights. ठीक है, वहां पर मैंने एक एग्जांपल दिया है पेज 5.34 मॉड्यूल, एक सेकंड डाउनलोड करना पड़ेगा। अब देखो रेफर एग्जांपल 17 ऑन पेज 5.34। हम्म, अभी अपन ने क्या बोला कि सर अगर आपका कंसिलेशन चल रहा है तो लिटिगेशन, लिटिगेशन और आर्बिट्रेशन नहीं चल सकता, बराबर, एक ही चीज चलेगी, except when it preserves its right. Exception क्या है sir? When it concerns, when it concerns preserving its right. तो ये एक ही एग्जाम्पल मेरे सामने मॉडल में एक ही दे रखा है और कोई है ही नहीं इसके सामने, सर प्रकाश एंड रूमी वाला एग्जाम्पल। तो इसकी कहानी मैं आपको समझाता हूँ क्या होता है कि प्रकाश एंड रूमी बिजनेस पार्टनर्स थे, ठीक है। वो लोग क्या करते थे, फूल वूल बेचते थे। वो लोग ने क्या किया, अपना बिजनेस किसी और को बेच दिया। वो लोग ने अपना बिजनेस बेचा संजय को, संजय को किसको बेचा, संजय को। अब प्रकाश एंड रूमी जो थे, ये लोग का जो मेन जो बायर था वो था एक ओरिएंट डेकोरेटर्स। ओरिएंट डेकोरेटर्स क्या था, बड़े बड़े शादी के इवेंट करता था। अब ये लोगों ने क्या किया, अपना धंधा संजय को बेच दिया। संजय ने क्या किया, फट से फट से क्या किया, प्राइस इंक्रीज कर दी। अब सबसे ज्यादा अफेक्ट जो, जो अफेक्ट किया किसको किया, ओरियन को फर्क पड़ा। अब ओरियन वाला क्या बोलता है, सर आप प्राइस कम कर दीजिए। सो संजय बोलते हैं मैं प्राइस नहीं कम करेगा। तो ओरियन और संजय क्या बोलते हैं, चलो एक काम करते हैं, अपन एक बार सेटलमेंट करते हैं, अपन कंसिलेशन करवाते हैं। कंसिलेशन चल रहा है यहाँ पर। तो अब, अब शादी का सीजन आ गया, ओरियन वाला बोलता है अरे हमारा तो अग्रीमेंट ऑलरेडी हो रखा था कि भैया हम लोग को फ्लावर्स जो मिलेंगे सस्ते रेट में मिलेंगे मार्केट से भी। संजय बोलते हैं नहीं मैं तो महंगे रेट में दूंगा। बोल रहा है कि अपन कंसेशन चल रहा है ना। तो ओरियन क्या कर सकता है सर, इस केस में ओरियन जा सकता है कोर्ट के पास, काहे के लिए सर यहाँ पर तो कंसिलेशन चल रहा है, पर हाँ कि जब तक कंसिलेशन का डिसीजन नहीं आता, जब तक कंसिलेशन का डिसीजन नहीं आता तब तक तब तक हम संजय को बोल सकते हैं कि आप पुराने रेट पे ही सप्लाई कीजिए, पुराने रेट में सप्लाई, क्योंकि क्या उनका राइट अफेक्ट हो रहा है ना यहाँ पर, उनका राइट अफेक्ट हो रहा है। सो देखो it says even though as per section 77, even though the approach to court is prohibited during conciliation proceedings, as an exception, a party could approach the court to protect its right, to protect its rights. Orient Decorators could approach the court for interim measures whereby till the conclusion of conciliation proceeding, it could request the court to, it could request, see, ऐसा होगा नहीं पता नहीं, but it could request the court to direct Sanjay, to direct Sanjay to continue providing flowers at lower rate. The court would have the power to grant the request measure on the protection of such condition as it deems appropriate. एक यही एग्जाम्पल है अपने सामने। आप हमेशा क्या बोलोगे, जब प्रोसीडिंग चल रही है कंसिलेशन की तो आर्बिट्रेशन लिटिगेशन नहीं चलेगा, but exception preserving its right. एक एग्जाम्पल तो मैंने मैपिंग कर रखी है मॉड्यूल से सीधा।
Then next answer आता है आपका sir distinguish between conciliation versus mediation. अगर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है एग्जाम में, एमसीक्यू तो बहुत रेयर इसमें से, बट अगर डिस्टिंग्विश आता है तो conciliation versus mediation, refer page 5.35, same copy करने का, कोई भी चार पॉइंट। बाई चांस अगर देखो डिस्क्रिप्टिव आ गया, बहुत रेयर प्रोबेबिलिटी अपने को कहानी बनाकर आएगा, अगर आ भी गया कि नहीं, जैसे अगर आप चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, आपका आर्टिकल आपसे जानना चाहता है कि डिस्टिंग्विश क्या है मीडिएशन कंसिलेशन का। Sir mediator plays a facilitative role, conciliator plays a proactive role खुद से। The outcome is an agreement between the parties, यहाँ पर outcome is a settlement agreement. यहाँ पर the agreement is enforced, is a contract enforceable by law. The settlement agreement between the parties the same status as an arbitral award. It will be implemented like a decree of the civil code. Decree मतलब decision. It is governed by CPC 1908. It is governed by Arbitration Conciliation Act 1996. It is governed by confidentiality. It is bound by confidentiality. If the agreement is breached, the parties would follow the procedure as per breach of contract, मतलब इंडियन कॉन्ट्रैक्ट वाला। यहाँ पर अगर सेटलमेंट अग्रीमेंट एनफोर्स किया जाता है लाइक एन अवार्ड, बट जो अगर यहाँ पर ब्रीच हो गया, it will be the same as breach of arbitral award, arbitral award हो गया। सो, कोई भी तीन चार पॉइंट जो तुमको अच्छा लगे इजी से मार्क कर लीजिए, पढ़ लीजिएगा मीडिएशन वर्सेस कंसिलेशन का। Next sir, commencement of conciliation proceedings important, section 62 add हुआ है, ऐड हुआ है, important. So all those people who have studied through me, बेटा ये ऐड हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है, ध्यान रखना, इसको पढ़ना पड़ेगा आपको। Sir it says the party, ये आई थिंक आरटीपी में क्वेश्चन है इसका, आई थिंक हाँ ये है आरटीपी में। The party initiating conciliation shall send a written, shall send a written invitation to the other party. मैं तेरे साथ मांडवली करना चाहती हूँ, briefly identifying the subject of the dispute, कि ये अपनी लड़ाई अपन मांडवली करना चाहते हैं। तो एक पार्टी सुमित ने बहू को भेजा, बहू को भेजा कि मैं तेरे साथ मांडवली करना चाहता हूँ। अब बहू क्या करेगी, बहू conciliation will commence, important point, conciliation will commence when the other party accepts the invitation in writing. बहू ने एक्सेप्ट, अच्छा ठीक है चल माफ किया तेरे को, मैं मांडवली करने का तैयार हूँ। If the other party rejects the invitation, there will be no conciliation proceeding, there will be no no conciliation proceedings. अच्छा, if the party initiating conciliation does not receive a reply within 30 days or within such period as mentioned in the invitation, it shall be deemed to be rejected. Sir, reply कर दीजिएगा आप, नॉर्मल टाइम लिमिट 30 दिन है, मैं बोलता हूँ 20 दिन में रिप्लाई कर दीजिएगा, आपने रिप्लाई नहीं किया, आप हम क्या समझेंगे भैया आप बात ही नहीं करना चाहते, फुल गुस्सा हो हमसे, तो भैया it is not deemed approval, it is deemed rejection, it is deemed rejection. Add हुआ ये। Sir termination of conciliation proceeding, termination of conciliation proceedings, सर कैसे हो सकते हैं? It can be terminated by by signing the settlement agreement, sign कर दिया, चलो ठीक है हमको नहीं कराने का मांडवली, on the date of agreement, on the date of agreement. Sir, by written declaration of the conciliator to the effect that conciliation efforts are no longer justified on the date of declaration. भैया नहीं हो सकता, तुम लोग का लड़ाई इतना ज्यादा है ना, तुम लोग बने ही नहीं दूसरों के लिए, कोई राजा ही ये रांझा ही रांझा नहीं है तुम लोग, तो एकदम एकदम गोबर जैसा सात दिन लड़ते रहते, तुम लोग का नहीं हो सकता। मैं भी मैं मैं भैया मेरे से नहीं होगा sir. On the date of declaration terminate हो जाएगा। Sir, by written declaration by the parties address to the conciliator on the date of declaration, मतलब पार्टीज तो हमको नहीं करने का, अरे सर आप क्यों फालतू तुम्हारे बीच में पड़ा, हमको नहीं करने का, तो पार्टीज ने बोल दिया, तो किस दिन? On the date of declaration. तो बी और सी सिचुएशन में on the date of declaration, A में on the date of agreement, जिस दिन अग्रीमेंट होता है तो। Sir, by written declaration of the party to the other party and the conciliator on the date of declaration. एक पार्टी ने दूसरी पार्टी को अनाउंस करके बोला कि भैया हमको नहीं करने का है, और कंसिलेटर को भी बता दिया, एक पार्टी ने किया, so on the date of declaration. So तीन में on the date of declaration, पहले वाले में on the date of agreement, exam में आ सकता है, नया है, ऐड हुआ है। क्लियर है आपको? पहले वाले में on the date of agreement है, बाकी सब में on the date of declaration, on the date of declaration, on the date of declaration. Sir number two में क्या बोला हुआ है कि कंसिलेटर ने बोला, नंबर थ्री में क्या है, पार्टीज ने कंसिलेटर को बोला, नंबर फोर में क्या है, एक पार्टी ने दूसरी पार्टी को और कंसिलेटर को साथ में बोला। ये फर्क है, ध्यान रखना, एमसीक्यू में आ सकता है, इंटरप्रिटेशन करने के लिए आ सकता है। पहले वाले में खाली क्या on the date of agreement, जब आपस में बोला कि नहीं हमको नहीं करने का तो on the date of agreement, बाकी जब किसने बोला तो on the date of declaration, on the date of declaration. अब इसका एक वो केस है वो कर लेते हैं। ये रहा आरटीपी में क्वेश्चन आया इसका, हाथ कर कर लेते हैं अपन इसको। It says question number 22 of RTP, December, sorry December नहीं, मई, मई 22 की जो आरटीपी है उसमें क्वेश्चन आया, देख लीजिए फाइनल मई 22 के आरटीपी क्या कहता है। A dispute has been arose between the agreement between the management of Paras Furnishing and its laborers. The dispute was to provide the basic facilities to the workplace, air conditioning, environment and hours of work. The management of the company sent an invitation to the leader of the labor. Sent an invitation, sent an invitation, याद करो, to conciliate, to conciliate on the issues raised by the laborers. Conciliate, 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 तो ध्यान रखना arbitration chapter tracked हो गया। The union leader accepted the invitation, accepted the invitation, accept कर लिया। पहला point, sir, when the conciliation process is set to be commenced, कब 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 कब? जब उसने एक्सेप्ट किया, जब उसने एक्सेप्ट किया। How the settlement agreement will be arrived by the conciliator. So अभी अपन जो सेटलमेंट अग्रीमेंट की बात है वो पेंडिंग, IAE इनिशियलाइजेशन अग्रीमेंट एनफोर्समेंट, वो पेंडिंग है। तो पहला वाला क्वेश्चन क्या था, जब उसने एक्सेप्ट कर लिया तो शुरू हो गया, रिजेक्ट कर देता सर वो नहीं होता सर। तीस दिन अगर होता है या फिर अगर डेज लिखे हुए नहीं आए तो इट इज डीम्ड रिजेक्शन। तो ये नया वाला पॉइंट अट्रैक्ट हो, इसलिए इंस्टीट्यूट ने पूछा ये चीज।
सर ये रहा सेटलमेंट अग्रीमेंट IAE। क्या बोलोगे आप सर? IAE। पहला आएगा initial steps, agreement, enforcement. Settlement agreement कैसे आएगा sir? Initial steps, agreement, enforcement. Sir सबसे पहले क्या आएगा? पार्टी, तेरे को क्या कहने का, बहू तेरे को कुछ कहने का, सुमित तेरे को कुछ कहने का, बता। तो तुम जो कहोगे उसके हिसाब से मैं भी कुछ तुमको इनपुट दूंगा। Sir the parties along with the concession identify the possible terms of settlement. इसकी जो 10 बातें होगी, क्या तकलीफ है बता, तेरे को क्या चाहिए, मैं इसको फॉरवर्ड कर दूंगा। तेरे को क्या प्रॉब्लम है, इसको पांच प्रॉब्लम है, ये, ये कहना चाहता है, इसकी बातें बताऊंगा, तो वो पेपर एक्सचेंज कर दिया जाएगा। So the parties reach a settlement, then it has to be written down as an agreement. It is called as settlement agreement और memorandum of conciliation. क्या बोलेंगे इसको? सेटलमेंट अग्रीमेंट या फिर memorandum of conciliation. It has to be signed by the parties and the conciliators. Parties and the conciliator sign करेंगे। सर एनफोर्समेंट, तो the settlement agreement will have the same status like of an arbitral award. अपन सीखें अवार्ड मतलब decision, decision. It is final and binding on the parties. It is final and binding on the parties. Sir, it can be challenged before the court. It can be challenged before the court, or if the challenge was made and it was unsuccessful, आप चैलेंज कर सकते हो। आप अपील नहीं कर सकते। यहाँ पर अपील एंड चैलेंज में डिफरेंस होता है। हम अपील नहीं कर सकते, हम क्या करेंगे? चैलेंज करेंगे। तो हम चैलेंज कर सकते थे, या तो हमने चैलेंज नहीं किया, या चैलेंज किया पर हम लोग जीते नहीं, हम अनसक्सेसफुल थे। Then then it will be enforced as per CPC 1908. It will be enforced as per CPC 1908. It will be enforced as per CPC 1908. Sir क्या कहता है? पहला आएगा आपका initialization, I mean that's initial steps, agreement, enforcement, IAE. So parties और कंसिडर मिलके डिसाइड करके क्या क्या टर्म्स होने चाहिए सेटलमेंट के, सारे सब टर्म्स को रिटर्न डाउन किया जाएगा, उसको बोलते हैं सेटलमेंट अग्रीमेंट या फिर memorandum of conciliation. Sir it has to be signed by the parties and the conciliator. Enforcement, the settlement agreement has the same status that of an arbitral award. आप चैलेंज कर सकते हो, आपने चैलेंज किया, आप हार गए, आपने चैलेंज ही नहीं किया, then it will be enforced as CPC 1908. It will be enforced as CPC 1908. Clear? फिर नेक्स्ट बात आती है बेटा हमारी कॉन्फिडेंशियलिटी की। कॉन्फिडेंशियलिटी सर इसका मतलब क्या होता है? अब याद होगा आपको, मैं कमरे में लेके गया था उनको, मैं था, बहू थी, सुमित, हम तीनों बातें कर रहे थे। ये बातें हम तीनों के बीच में ही रहनी चाहिए, दैट्स कॉन्फिडेंशियलिटी। हाँ, जब एनफोर्स करना होगा तो ऑब्वियसली शेयर किया जाएगा कैसे एनफोर्स करना है, तो तीनों के बातें में होगा ना सर। वो भी आप क्या बोलते हो सर, तीनों को कॉन्फिडेंशियली मेंटेन करनी है, बट जब आप एनफोर्स करोगे उसको तो, तो ऑब्वियसली जैसे कुछ एनफोर्स करने का, घूमने जाने का, तो टिकट वाले को तो बताएंगे कि घूमने जाने का हमको यहाँ जाने का है, तो वो तो आप एनफोर्स करवाओगे तब अलाउड है। अच्छा अब क्या हुआ, मैंने कंसेशन करा दिया, अब मैं बिजी हो गया, छह महीने बाद फिर से इन लोग की लड़ाई हो गया, बहू बोली मैं तो डिवोर्स लूंगी, बहू ने सू कर दिया। जज साहब ने बोला कि किसी सबूत को तो लाओ आप, तो उसने मुझे फोन किया, अरे एबी सर, एबी सर आप आओ ना जरा। मैंने क्यों? अरे आपके सामने सुमित ने एडमिट किया था ना कि वो उसको तकलीफ है कुछ, अब वो तकलीफ क्या है मैं यहाँ नहीं बोल सकता, वो तकलीफ है ना सर कुछ। बोला हाँ, तो सर आप जाके एक बार जज के सामने गवाही दे दो ना वहां पर, सुमित मना कर रहे हैं। बच्चों अपने अपने दिल पे हाथ रख के बताओ, बहू सुमित मेरे बीच में कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन की गई थी कंसिलेशन की।
बहू जा रही है अभी लिटिगेशन के लिए, बच्चों बहू जा रही है लिटिगेशन के लिए, क्या मैं जाके वहां पर गवाही दे सकता हूं? बोलो क्या मैं वहां जाके गवाही दे सकता हूं? नहीं सर, नहीं नहीं नहीं। It says the conciliator and the parties are required to keep all the matters relating to the proceedings and the settlement agreement as confidential. However, it can be disclosed for the purpose of implementation and enforcement of the settlement agreement. तो टिकट बुकट बुक करने वाले घूमने के लिए तो तब आप करोगे, बताओगे एक दूसरे को, बराबर। Sir, he cannot act as a representative, मतलब conciliator cannot act as a representative of any party in arbitral or judicial proceeding, मतलब litigation in respect of the dispute that was subject to judicial proceedings. Nothing can be used as an evidence in respect of judicial proceedings or arbitration. समझा आपको? तो अगर मेरे सामने वो लोग ने कुछ भी एडमिट किया है वो मेरे दिल में ही रहेगा, राज बन के वो जो राज था चला गया उसके साथ ही। अब बाद में अगर आर्बिट्रेशन के जाते हो, बाद में अगर आप लिटिगेशन के जाते हो, it can not be use as an evidence, it can not be use as an evidence. Clear guys? खत्म। तो इसके साथ आपका पूरा कंसिलेशन खत्म होता है। इतना ही है कंसिलेशन में, इतना ही है। कूल, आ जाओ आगे पढ़ते हैं अपन। अभी अभी अपन पढ़ रहे हैं आर्बिट्रेशन की बात है। आर्बिट्रेशन, सर आर्बिट्रेशन का मतलब क्या होता है? सर विनिंग और losing, mini settlement, mini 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 litigation बोल लीजिए इसको, mini. Sir arbitration agreement means an agreement by the parties to submit to arbitration all or certain dispute. ये तो सारी लड़ाई है। मैंने मुकेश को एग्जाम्पल ध्यान रखो, मैंने मुकेश को माल दिया था, मुकेश मुझे पैसे देने वाला था, तो हमारा एक ही डिस्प्यूट है, या फिर पांच बिल की पेमेंट नहीं आई है, तो या तो सारे बिल की मैं बोलूंगा आर्बिट्रेशन के लिए, या फिर दो तीन बिल की मैं बात करूंगा, which have which have arisen और which may arise between them. अच्छा, मेरे को पेमेंट नहीं आई है तो डिस्प्यूट अराइज हो चुका है, या फिर जब मैं उसको बिल पे लिख के दिया था, बिल पे लिख के दिया था कि सर फ्यूचर में अगर कोई डिस्प्यूट होएगा तो अपन उसको आर्बिट्रेट करवाएंगे, फ्यूचर में जो डिस्प्यूट अपन उसको आर्बिट्रेट करवाएंगे, मतलब फ्यूचर में अराइज भी हो सकता है। In respect of a defined legal relationship, whether whether contractual or not, whether contractual or not, in, in respect of a defined legal relationship, जैसे buyer and seller, whether contractual, भले वो अग्रीमेंट बना हो नहीं बना हो, लिखत में हो नहीं हो, चल जाएगा sir. That's called arbitration agreement. अभी आएगा अपने को वो बोलता है आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट लिखत में होना चाहिए, आगे वो मना करेगा, बोलेगा कि राइटिंग में हमेशा होना ही चाहिए। तो यहाँ पर कहते हैं वेदर कॉन्ट्रैक्चुअल और नॉट, भले वो बाइंड कर रहा हो या नहीं कर रहा हो, still it is an arbitral arbitration agreement. Sir मतलब या तो आप सारे डिस्प्यूट या तो कोई और डिस्प्यूट, थोड़े से डिस्प्यूट भेजते हो आर्बिट्रेशन के लिए in respect of existing dispute और in respect of future dispute, in respect of future future dispute, in respect of a defined legal relationship, whether contractual or not, whether contractual or not. अब देखो मेरे और मुकेश के बीच में झगड़ा हो गया, ठीक है। सो हमारे पास पहला हक क्या है बच्चों कि हम लोग जाके सर डिस्प्यूट हुआ है तो हम लोग लिटिगेशन करवा सकते हैं, बराबर, that's first and the foremost right मैं जा सकता हूँ। बट मैं मुकेश को क्या बोलता हूँ, यार लिटिगेशन में क्या आएगा, तेरा भी टाइम वेस्ट होगा मेरा भी टाइम वेस्ट होगा, एक काम करते हैं अपन आर्बिट्रेशन में जाते हैं, आर्बिट्रेशन में। सो जब हम लोग आर्बिट्रेशन में जा रहे हैं तो मेरा डिस्प्यूट आज अराइज हो गया है ना, so it is called as existing dispute. क्या बोलेंगे बच्चों उसको अपन, एग्जिस्टिंग डिस्प्यूट। तो हम लोग क्या करेंगे, अग्रीमेंट बनाएंगे, अग्रीमेंट बनाएंगे, बराबर। उसको बोलेंगे अपन सबमिशन क्लॉज। क्या बोलेंगे? सबमिशन क्लॉज। तो एक क्या होगा मेरा? मेन कॉन्ट्रैक्ट होगा जो बिल बिल गया होगा, बराबर, दैट इज मेन कॉन्ट्रैक्ट। अब मैं अलग से बोलो कि हम लोग आर्बिट्रेशन में जाएंगे तो भैया तू जाना चाहता ना, लिख साइन कर, मैं भी साइन करूंगा, तो उसको बोले अपन क्या? सबमिशन क्लॉज। क्या बोलेंगे अपन इसको? सबमिशन क्लॉज। और एक मेरा होगा आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट। तो इन दोनों का क्या डिफरेंस है, सबमिशन क्लॉज का क्या डिफरेंस है, आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट का क्या डिफरेंस है, वो अपने को आगे मिलेगा। ये मेन मेन दो आंसर यही है, सबमिशन क्लॉज, आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट। ध्यान सुनो अभी। Sir what do you mean by the word arbitral award? बेटा what do you mean by the word arbitral award? It means decision and it also includes an interim award. Interim मतलब temporary, temporary award. Sir what do you mean by the word ICA, international commercial arbitration? मतलब जहां पर एक पार्टी विदेशी होनी चाहिए। It means an arbitration relating to a dispute where at least, at least, at least, at least, at least one, one, one of the parties is individual outside India, body corporate outside India, AOP BOI outside India, uh, government of foreign country. That is called as basically international commercial arbitration. कोई भी एक पार्टी क्या होनी चाहिए आपकी? विदेशी होनी चाहिए। क्लियर? फिर बेसिस, बेसिस नहीं बेटा, बेसिक है, बेसिक फीचर्स ऑफ आर्बिट्रेशन। कुछ छोटी बातें हैं, कुछ आपको नॉलेज के लिए होनी चाहिए, कुछ आपको एमसीक्यू के लिए होनी चाहिए। सर पहला चीज है, has to be an arbitration agreement. पहला एक आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट होना चाहिए। सर द आर्बिट्रेटर और आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल, अब एक हो या अनेक हो, एक इंसान हो या ग्रुप झुंड हो, सबको क्या बोलते हैं अपन, या तो आर्बिट्रेटर बोल लो या आर्बिट्रेटर्स बोल लो या आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल, सबका मतलब एक होता है। Decide the dispute between the parties. Parties have freedom to select the choice of applicable law, procedure, जो भी उनको सिलेक्ट करना, कैसे करना बता दीजिए सर आप। कोई कोई रूल ऐसा Law में लिखा हुआ है आपको वो फॉलो करना, वो फॉलो करना, तुम चाहते हो नहीं नहीं नहीं, हम आपस में डिसाइड करेंगे, आपस में डिसाइड कर लीजिए सर, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, the decision given in arbitration is called as an award, it is called as an award. It cannot be appealed, ध्यान रखना, it cannot be appealed. However, it can be set aside on the few grounds. It can be set, it cannot be appealed, it can be set on aside on few grounds. ठीक है, वो क्या होगा वो आगे मिलेगा अपने को। All the matters of arbitration will be kept confidential, logical है चीज हो, जैसे कंसिलेशन कॉन्फिडेंशियल, ये same confidential. It is simple to enforce arbitral award in the foreign nation when the judgment is rendered by a court. See, जब मैं लिटिगेशन होता है ना तो फॉरेन को, फॉरेन कंट्री में उसको इंप्लीमेंट करना बहुत डिफिकल्ट है, बट आर्बिट्रेशन के थ्रू अगर आता है तो बहुत बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। ठीक है, फिर next answer says difference between litigation and arbitration. Difference between litigation and arbitration, इसको रीड कर लीजिए। लिटिगेशन है कोर्ट, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, रीड कर लीजिए खाली इसको, रीड।
इजी है ये। नीचे sir, very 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 important, it says authorities under the act. भाई ये समझेगा ना तो पहली बार में समझेगा तो जीवन में कभी नहीं समझेगा। नहीं नहीं नहीं, नहीं अरे बाबू बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सुनना भी। पहला क्या बोलते हैं, authorities under the act, judicial authority, full time pass. It is not defined in the act, it is a concept wider than the court. Every court would be a judicial authority, but every judicial authority would not be a court. Every court would be a judicial authority, but every judicial authority will not be a court. मतलब सर जैसे state consumer forum, national consumer forum हो गए, जो लोग डिसीजन देते हैं, बराबर, जुडिशियल अथॉरिटी है, मानेंगे, पर क्या वो कोर्ट है? नहीं, वो कोर्ट नहीं है। So it says every court is a judicial authority, but every judicial authority is not a court. Is not a court. Every court is a judicial authority, every judicial authority is not a court. Okay, जैसे स्टेट कंज्यूमर फोरम हो गया, डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर फोरम हो गया, तो भैया क्या है वो? वो जुडिशियल अथॉरिटी, पर वो कोर्ट नहीं है। पर हर कोर्ट का डिसीजन तो देता ही है ना, तो every court is a judicial authority. In simple भाषा में दोनों में से बाप कौन है? हाँ बाबू, दोनों में से बाप कौन है? सर जुडिशियल अथॉरिटी। दोनों में से बाप कौन है? Judicial authority.
सर अब कोर्ट क्या होगा, ध्यान से सुनना, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत important. Court in case of international commercial arbitration, क्या बेटा, in case of international commercial arbitration, in case of international commercial arbitration, बहुत क्लियर है, बहुत क्लियर है। आईसीए, आईसीए मतलब कौन, इसमें एक पार्टी विदेशी होगी, एक party, court would be high court. कौन सा कोर्ट होगा, हाई कोर्ट। तो जो भी केस करना होगा, जहां एक सुनवाई होगी, कौन से कमरे में होगी, हाई कोर्ट के कमरे में होगी सर। जो प्रोसीजर होगा कौन बताएगा सर, हाई कोर्ट का जो प्रोसीजर है वो फॉलो, आप अलग भी फॉलो कर सकते हो पर आप हाई कोर्ट का भी कर सकते हो। तो जो भी बॉडी होगी जो गवर्न करेगी, कौन करेगी, हाई कोर्ट करेगी। इन केस ऑफ डोमेस्टिक मतलब दोनों पार्टी इंडिया वाले, it will be govern by district court. District court से खुश नहीं तो फिर क्या आएगा, high court, high court in the original jurisdiction. तो पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, फिर हाई कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, फिर हाई कोर्ट है। इंटरनेशनल में हाई कोर्ट है, ध्यान रखना, हाई कोर्ट है। हाई को हाई को हाई हाई, हाई को हाई को हाई हाई। डोमेस्टिक में district and then high court, international में हाई कोर्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सर सुप्रीम कोर्ट कहाँ है, नीचे मिलेगा देखो अभी सर सुप्रीम कोर्ट आएगा, आएगा सुप्रीम कोर्ट आएगा, क्या करेगा सर? सर सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा, आर्बिट्रेटर को अपॉइंट करेगा। किसको अपॉइंट करेगा सर? आर्बिट्रेटर को अपॉइंट करेगा। कैसे सर? पहला क्या होगा, हमेशा first original method would be applied. तो जो भी पार्टीज ने डिसाइड किया होगा, जैसे हम लोग क्या करेंगे, मई 22 के बच्चे को हम लोग हमारा आर्बिट्रेटर बनाएंगे, जो फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर होगा। अगर वो फेल हो जाता है, बच्चा फेल नहीं हुआ मतलब कोई मिल ही नहीं रहा हमको, सब बिजी चल रहे हैं, तो क्या होगा सर? पहला आप क्या करोगे, first original method will be applied, उससे भी पॉसिबल नहीं हो रहा है, then in case of international commercial arbitration Supreme Court will appoint the new arbitrator. In case of domestic arbitration high court will appoint the new arbitrator. High court will appoint the new arbitrator. भाई और बहनों बहुत फर्क है, बहुत क्रक्स है इसमें, ध्यान सुनो, सामने स्क्रीन पे देखो। अभी जब मैं बात करता हूँ कोर्ट की, कोर्ट की, तो इंटरनेशनल के लिए जो आपके लिए कोर्ट है वो कौन है बेटा? High court, high court, high court, high को हाई को high high. In case of domestic arbitration, in case of domestic arbitration it is कौन? District court, district court and then high court and then high court. तो सर सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा? सुप्रीम कोर्ट कुछ नहीं करता, खाली एक ही काम करता है, अपॉइंट करता है। कब? जब आर्बिट्रेटर अपॉइंट नहीं हुआ है, फिर आप ओरिजिनल मेथड लगाओगे, वो भी फेल हो गया, तो सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा? आर्बिट्रेटर को अपॉइंट करेगा, वो भी only in respect of international commercial arbitration, only in respect of international commercial arbitration. अच्छा, अगर डोमेस्टिक को तो कौन अपॉइंट करेगा सर? हाई कोर्ट। पहले दोनों केस में हमेशा ओरिजिनल मेथड लगेगा, वो पॉसिबल नहीं हो रहा है, तो Supreme Court in case of international, high court in case of domestic. समझा आपको? इजी है, एक बार फिर इसको रीड कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है।
नीचे सर आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट क्या था, तो you will refer the definition point one जो अपन ने आगे पढ़ा। It may be in the form of arbitration clause, it will be in the form of arbitration clause in the contract और in the form of a separate agreement, separate agreement, ठीक है। ये देखो ये क्या होता है, सुन लो अभी। Arbitration clause submission agreement, arbitration clause submission agreement, arbitration clause submission agreement, arbitration clause submission agreement. अब मैं क्या बोलता हूं, सेम एग्जांपल, मेरा और मुकेश का डिस्प्यूट हो रखा था। जब बच्चों मेरा और मुकेश का डिस्प्यूट हो रखा था, हमने क्या बोला, हम लिटिगेशन में जा सकते हैं, हम लोग सर आर्बिट्रेशन में भी जा सकते हैं। तो मैंने कहा अपन आर्बिट्रेशन में चलते हैं। डिस्प्यूट अराइज था, हमने एक मेन कॉन्ट्रैक्ट बनाया रखा था, मैंने बिल विल भेजा उसको, उसने माल वाल लिया एंड पेमेंट नहीं कर रहा है। अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्या करते हैं सर, एक अलग से, अलग से कॉन्ट्रैक्ट बनाते हैं। इसमें हम लोग लिखेंगे कि हम लोग हमारा ये जो डिस्प्यूट है वो लेके जा रहे हैं आर्बिट्रेशन के लिए, अलग से बना रहे हैं। इसको बोलते हैं हम लोग इंग्लिश में सबमिशन अग्रीमेंट। क्या बोलेंगे बच्चों इसको अपन? सबमिशन अग्रीमेंट। क्या बोलेंगे इसको अपन? सबमिशन अग्रीमेंट। क्या बोलेंगे बच्चों इसको अपन? सबमिशन अग्रीमेंट। आपने देखा होगा, आपने कोई भी बुक खरीदी होगी, बुक तो ली होगी आपने, ये जैसे मेरे बच्चे अपने अपनी बुक होगी, main book, question book, MCQ book, आप जब देखोगे ना प्रीफेस से पहले लेफ्ट साइड में लिखा होगा all the dispute would be subject to I think Delhi या फरीदाबाद लिखा होगा, फरीदाबाद जुरिस्डिक्शन, दिल्ली आई थिंक, मुझे याद नहीं है, दिल्ली है वहां पर, दिल्ली पुराने वाले में फरीदाबाद होता था, वहां लिखा होगा। अगर आपने देखा होगा कोई बिल जब अपन खरीद के लेकर आते सामान वामान, तो यहाँ लिखा होता ना all the disputes will be arbitrated in Delhi. याद है ऐसा कुछ ही याद है? तो जो भी आपने सामान खरीदा है, हम थोड़ी बोले डिस्प्यूट आज है, तो डिस्प्यूट कब होगा सर? फ्यूचर में अराइज हो सकता है। फ्यूचर में कब हो सकता है बेटा? फ्यूचर में। जब वो फ्यूचर में अराइज होगा तो सर वो आर्बिट्रेशन में जाएगा, कहाँ? दिल्ली में। आप जो भी आपको रीजन लिखना लिख लीजिए, आपको मुंबई, दिल्ली, कलकत्ता जो लिखना लिखो, बट मैंने दिल्ली लिखा हुआ है। तो ये क्या हो गया मेरा सर, आर्बिट्रेशन क्लॉज। क्यों? क्योंकि ये मेन कॉन्ट्रैक्ट में इनकॉर्पोरेटेड है। कौन से डिस्प्यूट की बात कर सर? फ्यूचर डिस्प्यूट की बातें कर रहे हैं। यहाँ पर क्या था? एग्जिस्टिंग। कौन से डिस्प्यूट थे? एग्जिस्टिंग। तो हमने क्या किया, एक नया कॉन्ट्रैक्ट बनाया। तो दो कॉन्ट्रैक्ट बने, एक तो मेन कॉन्ट्रैक्ट होगा मेरा प्रिंसिपल कॉन्ट्रैक्ट और एक होगा मेरा सबमिशन अग्रीमेंट। बेटा दो रास्ते से होता है, एक होता है आर्बिट्रेशन क्लॉज और एक होता है सबमिशन अग्रीमेंट। एक होता है आर्बिट्रेशन क्लॉज और एक होता है सबमिशन अग्रीमेंट। एक होता है आर्बिट्रेशन क्लॉज और एक होता है submission agreement, separate agreement. Sir it shall be in writing, it shall be in writing, it shall be in writing मतलब mandatory, it shall be in writing, it has to be signed, lettered, telex के थ्रू हो सकता है, टेलीग्राम के थ्रू हो सकता है सर, ईमेल कर सकते हो, जैसा आपको करना करो सर, कोई टेंशन नहीं है। What will you do? You will read example 2 and 3 on page 5.12। खाली एग्जाम्पल रीड करना है, उसमें बताया कि राइटिंग है, ईमेल है, ईमेल भी अलाउड है। मैंने ईमेल कर दिया सर, अलाउड है, it's a valid arbitration agreement. Sir अच्छा, मैं क्या बोलता हूँ, मैंने मेरे बिल पे लिखा नहीं ये वाली बात कि all the dispute would be subject to Mumbai jurisdiction only, लिखा नहीं मैंने। मैं क्या बोलता हूँ, all the dispute would be subject to clause number 13 of ICAI का रूल्स रिलेटेड टू डिस्प्यूट्स। मैंने क्या दिया, रेफरेंस दिया किसी और का। मैंने मेरे बिल में क्या किया बच्चों, मैंने उसका रेफरेंस दिया। Is it a valid arbitration agreement? हाँ सर, हाँ sir. The reference in a contract to a document containing an arbitration clause constitutes an arbitration agreement if the contract is in writing and the reference is such as to make that arbitration clause as a part of the contract. तो मैं तो कह रहा हूँ कि अगर कोई डिस्प्यूट हुआ तो हम लोग रेफर करेंगे आईसीआई का जो डिस्प्यूट की जो मैकेनिज्म है उसके थ्रू करेंगे। तो मैंने मेरे में नहीं लिखा, मैंने रेफरेंस दिया, it is a valid arbitration agreement. Same इसका एग्जांपल, एग्जांपल 6 ऑन पेज 5.14, एग्जांपल 6 ऑन पेज 5.1, खाली एग्जांपल आपको रीड करना है। तो sir two types of arbitration agreement होते हैं, ये मैंने आपको बता ही दिया। एक होता है बेटा आपका आर्बिट्रेशन क्लॉज और एक होता है आपका सबमिशन अग्रीमेंट। आर्बिट्रेशन क्लॉज में क्या होता है सर, डिस्प्यूट फ्यूचर में राइज होगा, it is contain in principal contract only, it is contain in principal contract only. Sir यहाँ पर क्या होगा, डिस्प्यूट हो चुका है, अब हम लोग अग्री कर रहे हैं कि हम लोग जाएंगे आर्बिट्रेशन के लिए, तो it will be contain separate agreement, उसको बोलते हैं अपन सबमिशन अग्रीमेंट। तो दो होते हैं, AC SA, arbitration clause, submission agreement, arbitration clause, submission agreement. Sir there must be consensus idem, that is मतलब meeting of minds between the parties. All the parties must agree to go for arbitration. All the parties must agree to go for arbitration. You will refer example 4 page 5.12. खाली एग्जाम्पल देखना तो कौन सा मैंने आपको बता दिया। Sir, the arbitrator should be a neutral, neutral third person and his decision shall be final and binding upon the parties. Sir, the arbitrator should be neutral party, मतलब कोई भी पार्टी से रिलेटेड नहीं होना चाहिए, टोटली अननोन इंसान होना चाहिए, बिल्कुल भी रिश्ता नहीं, कहीं भी थोड़ा सा नेक्सस दिखा, रिलेशन दिखा, तो वो आर्बिट्रेटर नहीं बन सकता। इसके लिए भी एक एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल 5 ऑन पेज 5.13।
Sir, use of the word, use of the word arbitration और arbitrator is not a, is not a necessary requirement. तो आपको एमसीक्यू में आ सकता है use of the word arbitration और the arbitrator is not a necessary requirement. मतलब आपको बाइंडिंग दिखानी है कि हाँ ठीक है हम लोग आर्बिट्रेशन करना चाहते हैं, मैंने रेफरेंस दे दिया तो भी चलेगा, पर वर्ड अगर आर्बिट्रेशन वर्ड नहीं भी तो भी वो वैलिड एग्रीमेंट माना जाएगा if it is in writing. And the matter must be arbitrable, the matter must be arbitrable. मतलब सर अब इसे लड़ाई हो गई है, कौन सी मर्डर वर्डर कर दिया, रेप वेप कर दिया है, डिवोर्स प्रोसीडिंग्स है सर, ये सब चीजें यहाँ पर नहीं आएगी, यहाँ पर नहीं आएगी, वो आर्बिट्रेशन नहीं हो सकती। मैंने आपको समझाने के लिए सब चीजें ली थी पर वो सब नहीं आ सकती। Sir criminal offences, matrimonial disputes, guardianship matters, testamentary matters, वो विल विल से रिलेटेड चीजें होती है ना, विल वसीयत, वो सब चीजें, मॉर्गेज सूट और sale of property can not be arbitrated, can not be arbitrated. तो ये आपको एमसीक्यू में आ सकता है, कौन सा मैटर आर्बिट्रेटेड नहीं हो सकता, important. Sir signature is mandatory, signature is mandatory only when the arbitration agreement is contained in a contract. However, no signature is required if arbitration agreement is contained in the correspondence or exchange of pleadings. मतलब अगर ईमेल ईमेल किया है, लेटर वेटर भेजा है तो सिग्नेचर नहीं दोगे तो भी चलेगा, पर अगर अग्रीमेंट में लिखा है, अलग से सबमिशन अग्रीमेंट बनाया है तो वहां पर सब आपको चाहिएगा। आर्बिट्रेशन क्लॉज होगा तो भी सिग्नेचर का बिल पे साइन तो होता ही है ना वहां पर, या सबमिशन क्लॉज होगा, मतलब या तो आर्बिट्रेशन क्लॉज होगा तो सबमिशन अग्रीमेंट होगा तो उसमें चाहिएगा, पर अगर आपने ईमेल ईमेल भेजा सिग्नेचर नहीं भी किया तो भी चलेगा, क्योंकि वो बाइंडिंग हो ही रही है ना, तभी तो एक्सचेंज हो रहा है। तो ये कुछ दस पॉइंट है जो बेसिक कॉन्सेप्ट आपको हिट करते हैं, छोटी छोटी बातें, एक एक दो दो मार्क की बातें, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा टर्मिनेशन ऑफ आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट। कैसे होगा सर? आपसी, इसको अपन मत दो, मत दो, मत दो, म्यूचुअल कंसेंट, आपस में डिसाइड कर लिया खत्म करना अग्रीमेंट को। Termination of the principal contract, termination of the principal contract, अरे अगर मेन कॉन्ट्रैक्ट खत्म तो आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट खत्म। पार्टीज में गए, डेथ ऑफ द पार्टीज, ओ से ऑपरेशन ऑफ Law, ओ से ऑपरेशन ऑफ, मत दो, मत दो, देखो अभी लिखा हुआ है sir, the parties can jointly agree to put an end to a particular arbitration agreement. Parties ने अग्री कर लिया, इजी था। T, termination of the principal contract, ध्यान सुनना, very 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 important. If a principal contract is terminated through discharge, खत्म हो गए। हमने बात की थी कि मैं आपको दस एसी सप्लाई करूंगा, दस एसी सप्लाई हो गए, ठीक है। और नोवेशन, नोवेशन मतलब नया कॉन्ट्रैक्ट बनाया अपन ने, तो जो उसके अंदर का जो आर्बिट्रेशन क्लॉज था ना, आर्बिट्रेशन वो भी खत्म हो जाएगा, वो भी खत्म हो जाएगा। The arbitration agreement terminates with the contract, the arbitration agreement terminates with the contract. अब मैं बोलता हूं अगर आपने मेरा प्रिंसिपल कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच किया है, ब्रीच, मैंने दस एसी सप्लाई करना था, आप मुझे पेमेंट करने वाले थे, आप मैंने दस सप्लाई कर दिया, आपने मुझे पेमेंट कर दी, तो जो आर्बिट्रेशन की बात है सर खत्म हो गई ना, खत्म हो गई।
या मैं बोलता अभी अपन ने क्या किया, 10 के पे 20 एसी की बात कर ली है, तो अपन ने अग्रीमेंट अपन ने चेंज कर लिया है, तो जो आर्बिट्रेशन की बात है सर वो खत्म हो जाएगी। But if the principal contract is breach, या तो मैंने आपको 10 एसी सप्लाई नहीं किया या आपने मुझे पेमेंट नहीं की, तो प्रिंसिपल अग्रीमेंट क्या हो गया सर, वो ब्रीच हुआ है, ब्रीच हुआ है, तो आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट जिंदा रहेगा। Arbitration agreement will survive because of the operation of doctrine of separability, because of operation of doctrine of separability. Very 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 important. Principal contract discharge होता है, खत्म होता है या नोवेशन होता है, तो आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट खत्म। बट अगर प्रिंसिपल कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच होता है बेटा, ब्रीच होता है, ब्रीच मतलब तोड़ा है, तोड़ा है, तभी तो आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट आएगा ना, उसको बोलते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ सेपरेबिलिटी। तो उसका एक एग्जाम्पल है 7 ऑन पेज वन फाइव पॉइंट वन फोर, वो आपको करना है, ठीक है sir. Death of the parties, an arbitration agreement is not discharged by the death of party and it is enforced by or against the legal representative of deceased. तो भैया जो लीगल रेप है जितने उसकी इनहेरिटेड प्रॉपर्टी होगी उसके उतने प्रति वो चलेगा case. Sir operation law, it can be extinguished by the operation of law. Law ने बोला कि खत्म करो, लॉकडाउन लग गया तब खत्म, अभी नहीं चलेगा आर्बिट्रेशन, Law ने बोला, Law क्यों चाहिए मत दो। Mutual termination, death, operation of law, mutual termination, death, operation of law, mutual termination, death, operation of law, mutual termination, death, operation of law. Clear? Next sir, next कहता है मेरा आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल, आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल सुनो अभी, तो ये इंपॉर्टेंट था मत दो वाला, mutual, mutual consent, termination, death, operation. Arbitral tribunal बहुत सिंपल है, एक इंसान हो, अनेक इंसान हो, झुंड हो, आर्बिट्रेटर बोलो, आर्बिट्रेटर्स बोलो, आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल बोलो। सर एन आर्बिट्रेटर और ट्रेटर्स और arbitral tribunal shall mean the same, it performs the function of a जज। A person capable of contracting can be arbitrator, जिसमें दिमाग को बन सकता है। Parties are free to decide the arbitrator, the procedure for appointment of arbitration. जो तुमको करना है ऐसा करना है वैसा करो। मेरे को आर्बिट्रेशन का क्या प्रोसीडिंग चाहिए, आर्बिट्रेटर को कैसे अपॉइंट करूं, टॉस ऑफ अ कॉइन, चिट्ठी निकालो, जो मेरे को करना है, Law कोई रोकता नहीं है, आपकी इच्छा है। The parties are also free to determine the number of arbitrators, provided that such number, such number shall not be an even number, that is it should be an odd number. नहीं तो लड़ाई हो जाएगी ना, नहीं तो लड़ाई हो जाएगी। Failing the determination the AT shall consist of a sole arbitrator, मतलब एक होगा, तीन होगा, पांच होगा, सात होगा, नौ होगा, ग्यारह चलेगा। It has to be an odd number. अगर आपको ज्यादा नहीं चाहिए तो नॉर्मली हमेशा एक ही होगा, मिनिमम एक है, मैक्सिमम नो लिमिट। आर्बिट्रेशन में बेटा मिनिमम एक है, maximum no limit. But conciliation में मिनिमम वन है, मैक्सिमम थ्री है, मिनिमम वन है, मैक्सिमम थ्री है, मिनिमम वन है, मैक्सिमम थ्री है। यहां पर मिनिमम वन है, मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है, पर ऑड नंबर होना चाहिए, ऑड नंबर चाहिए। फिर नीचे क्या बोलते हैं, even number is also possibility. एक केस है लोहिया वर्सेस लोहिया वाला, even number of arbitrators is also possible as per the case of Lohia versus Lohia, मतलब नारायण प्रसाद लोहिया वर्सेस निकुंज कुमार लोहिया, बाप और बेटा के जो केस है उसके हिसाब से इवन नंबर भी हो सकता है। हम लोग क्या अज्यूम करेंगे हमेशा, सर ये लोग की लड़ाई हो रही थी पार्टीज की, मुकेश और एबी की लड़ाई हो रही है, तो हमने क्या किया, दो आर्बिट्रेटर को अपॉइंट किया।
तो अगर एबी ने एक को अपॉइंट किया, मुकेश ने एक को अपॉइंट किया, तो सर ये लोग भी तो लड़ सकते हैं ना, तो इसलिए क्या बोलते हैं सर एक और काम करो, एक और ऊपर अपॉइंट करो, आप हमेशा ऑड नंबर रखो। बट ये तो हम अज्यूम करके ये लोग दोनों लड़ेंगे, there could also a possibility ना कि ये लोग लड़ेंगे नहीं, ये लोग बराबर डिसीजन देंगे। पर एमसीक्यू में अगर एग्जाम में आता है हमेशा बोलोगे ऑड नंबर होना चाहिए, हमेशा ऑड नंबर होना चाहिए। कोई केस अट्रैक्ट किया, कोई कहानी अट्रैक्ट किया, तो बोलोगे even number is also a possibility as per Lohia versus Lohia case, Narayan Prasad Lohia versus Nikunj Kumar Lohia. Refer example, refer page 5.1 है, वहां पर दे रखा है वो लोग ने। Sir the most common procedure for appointment, for appointment of arbitrator कैसे होएगा? द पार्टीज विल, पहला क्या है, the parties will jointly appoint, that is one. AB और मुकेश मिलके अच्छा एक काम करते हैं, अपन गंगूबाई को अपॉइंट कर लेते हैं, गंगूबाई को अपॉइंट कर लेते हैं, गंगूबाई अपॉइंट हो जाएगी। नंबर टू, एबी अपना बंदा लेकर आएगा, मुकेश अपना बंदा लेकर आएगा। Each party will appoint and the two arbitrator will appoint the rest. So AB ने अपॉइंट किया, अज्यूम करो एबी ने अपॉइंट किया धोनी को, मुकेश ने अपॉइंट किया, अज्यूम करो सचिन, सचिन को अपॉइंट किया। अब धोनी और सचिन मिलके अपने गंगूबाई को अपॉइंट करते हैं, बराबर। Appointment would be made by unrelated person और द इंस्टीट्यूशन, या फिर एबी और मुकेश दोनों चाहते हैं आईसीआई के पास, ए आईसीआई माई बाप तू अपॉइंट कर देना, या फिर जो आर्बिट्रेशन की जो बॉडीज अलग अलग एक्ट में बॉडी बना रखी है सर आप अपॉइंट कर देना, वो भी चलेगा। तो the parties can jointly appoint, या एक पार्टी एक एक नाम देगा, या ये लोग दो दो देंगे फिर वो लोग ऊपर अपॉइंट करेंगे, या फिर वो लोग किसी इंस्टीट्यूशन को भी रेफर कर सकते हैं, ठीक है। Requirements of arbitral tribunal, requirements of arbitral tribunal page 5.20, ये रीड कर लेते एक बार। सिंपल है, डेटेड होना चाहिए, साइन होना चाहिए, पार्टीज के हित में होना चाहिए। देखो sir, the arbitrator could be of any nationality, he should be capable of contracting, he should not be biased, sir, he should be independent, he should have impartial behavior, ठीक है, he should be independent, he should have an impartial behavior. And नीचे एक एग्जांपल है, एग्जांपल आपको रीड करना है, एग्जांपल आपको रीड करना है। सो बेसिकली जो हमारा आर्बिट्रेटर हो या आर्बिट्रेटर्स हो या आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल, सबका मतलब सेम होता है। इंडिपेंडेंट होना चाहिए, फेवरिज्म नहीं होना चाहिए, शुड बी कंप्लीटली बायस, ठीक है, मतलब बायस नहीं होना चाहिए, अनबायस होना चाहिए सर। एंड देन ये एग्जाम्पल है। Then sir, once appointed, the party who has agreed for the appointment for the arbitrator could not raise a challenge on the very same ground, but they can raise a challenge on the any new ground. मतलब एबी और मुकेश की लड़ाई हो गई थी, हमने क्या बोला, हम अपॉइंट करते हैं गंगूबाई को। मैंने मुकेश को बोला कि मैं गंगू को जानता हूँ पहले से, टाइम से, बहुत टाइम से जानते हैं। जो बच्चों ने गंगूबाई देखी है गलत मतलब समझे, दोस्त है मेरी वो गंगू, ठीक है, गंगा नाम था उसका, तब से जानता हूं मैं उसको।
ठीक है, अब क्या है, मैं और गंगू मिलने लग गए बहुत बार, हो जाता ना। तो मुकेश बोलता है नहीं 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 ये भी गलत किया तूने, तू तो इसको जानता है तो देखो फेवरिज्म कर रही है, then it can not be challenge. क्यों? क्योंकि पहले मैंने मुकेश को बता दिया था ना, बता दिया था ना कि मैं गंगू को जानता हूँ। हाँ, अगर मैंने नहीं बताया था तो मुकेश चैलेंज कर सकता है, या इसके अलावा कोई और ग्राउंड हो तो मुकेश चैलेंज कर सकता है अपॉइंटमेंट को, नहीं तो नहीं कर सकता। रेफर एग्जाम्पल 13 पेज 5.22, यहाँ क्लियर हो जाएगा। और प्लीज रीड एग्जाम्पल 13, रीड कर लीजिए, इजी है। तो देखो हर कॉन्सेप्ट के आगे मैंने मैपिंग कर रखी है कि अगर बाई चांस कॉन्सेप्ट खत्म हो गया, एग्जाम्पल जाके देख लो, अगर इंस्टीट्यूट ने पूछ लिया तो अपने को पता होना चाहिए सब चीजें। Sir termination removal substitution of AT, terminal removal substitution of AT, बहुत सिंपल है सर। एटी मतलब सर एक हो अनेक हो। Sir when the arbitrator leaves voluntarily, छोड़ के आ सकता है, रीजन बताने का जरूरत नहीं है, मेरे को आपके साथ काम नहीं करना है, कुछ भी हो सकता है, जाओ, कोई टेंशन नहीं है। When all the parties decides that arbitrator should be removed, अबे जिसको अपॉइंट किया उसको पता ही नहीं है। अभी हम लोग कंस्ट्रक्शन वाले थे, पता ही नहीं साले को कंस्ट्रक्शन के बारे में कुछ भी पता ही नहीं क्या होता है, निकालो साले को। तो ऑपरेशन ऑफ Law, जैसे arbitral tribunal is unable to continue या फिर आर्बिट्रेशन प्रोसेस एंड्स, बीमार हो गया है, कोविड हो गया है, निकालो sir. When the court decide that the arbitrator should be removed, when the court decide that the arbitrator should be removed, ठीक है, तो या तो खुद छोड़ के जा सकते हैं, रीजन देने का जरूरत नहीं है, या फिर ऑल द पार्टी डिसाइड तो आप उसको निकाल सकते हो। सर ऑपरेशन ऑफ Law होता है। सर चौथा, when the court decides to remove, निकाल सकते हैं। The arbitrator has to make an award, has to make an award, decision देना पड़ेगा उसको within within 12 months from the date of submission of proceeding to it. तो एमसीक्यू में आ सकता है 12 महीने में उनको डिसीजन देना पड़ेगा। तो आर्बिट्रेटर बोल लो सर, आर्बिट्रेटर्स बोल लो सर, आर्बिट्रेटर ट्राइब्यूनल बोलो, सबका मतलब एक, सबका मतलब एक।
Sir challenge for bias and appointment, challenge for bias and appointment तुमको आता है बायस। सर अगर इंटरनेशनल कमर्शियल आर्बिट्रेशन है या डोमेस्टिक आर्बिट्रेशन है, पहला चैलेंज वहीं करोगे जहां से डिसीजन आया। हमेशा अपन लिटिगेशन में क्या बोलते हैं, छोटे कोर्ट ने डिसीजन दिया, you move on to the next court, फिर उससे अग्रीड हो तो अपन आगे जाएंगे, बराबर। अपन ऐसा सीखते हैं नॉर्मल लिटिगेशन में। आर्बिट्रेशन में क्या बोलता है, आप यहां पर अपील तो कर नहीं सकते हो, तो पहले आप चैलेंज करोगे किसके सामने, जिसने डिसीजन दिया। तो सर पहला डिसीजन हमेशा कौन देगा, एटी। तो पहला चैलेंज किसके सामने करोगे आप, हमेशा एटी के सामने करोगे। पहला चैलेंज हमेशा किसके सामने करोगे आप, एटी के सामने। पर अगर डोमेस्टिक आर्बिट्रेशन है तो आप जाओगे फिर किसके पास, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास, फिर जाओगे आप हाई कोर्ट के पास, हाई कोर्ट के पास, ठीक है। अच्छा, अगर मेरा इंटरनेशनल कमर्शियल आर्बिट्रेशन, आर्बिट्रेशन तो पहला चैलेंज मैं कहां करूंगा सर, मैं एटी के पास ही करूंगा। फिर कहां जाऊंगा मैं, हाई कोर्ट के पास, क्योंकि याद है कोर्ट अपन ने आगे किया था कोर्ट, इंटरनेशनल कमर्शियल आर्बिट्रेशन के लिए जो कोर्ट है वो हाई कोर्ट है, डोमेस्टिक के लिए पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है फिर वो हाई कोर्ट है। पर चैलेंज के लिए पहले अपने को जहां से डिसीजन है वहां देना पड़ेगा। नॉर्मल लिटिगेशन में अलग बोलते हैं अपन, अपन जहां से डिसीजन अपन नेक्स्ट कोर्ट, जैसे एनसीएलटी ने दिया अपन जाएंगे एनसीएलटी के पास, एनसीएलटी से अग्रीड है तो आगे आएंगे सुप्रीम कोर्ट के पास, बराबर। ऐसा सीखा था अपन ने। यहां पर आपको क्या है, चैलेंज है, तो जिसने डिसीजन दिया पहले आप उसी के पास जाओगे। सर अपॉइंटमेंट में अगर मेरा ओरिजिनल मेथड फेल होता है, पहले आप लगाओगे ओरिजिनल मेथड, अगर ओरिजिनल मेथड फेल होता है देन देन इंटरनेशनल कमर्शियल आर्बिट्रेशन आप किसके पास आओगे, सुप्रीम कोर्ट के पास, क्योंकि यहाँ पर अपॉइंटमेंट की बारी हो रही है। एंड अगर डोमेस्टिक है तो किसके पास, हाई कोर्ट के पास। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, एक बार देख लीजिए, फिर एग्जाम्पल देखना पड़ेगा इसका, बहुत इंपॉर्टेंट है। छोटी छोटी चीजें जब एमसीक्यू में आ सकती है, इंटरप्रिटेशन में आ सकती है, दो दो तीन तीन मार्क के क्वेश्चन आ सकते हैं। रुक जाओ, 5.25 example 14, please read example 14।
आई होप आपको क्लियर हो गया होगा एग्जाम्पल से। सो ध्यान रखना, जब मैं बात करता हूँ बायस की तो पहला चैलेंज होगा जहां से डिसीजन आया, मतलब 80 80। डोमेस्टिक है तो district court and then high court, ठीक है। अगर इंटरनेशनल है तो 80 के बाद हाई कोर्ट। अच्छा, जब मैं बात करता हूँ अपॉइंटमेंट की तो पहले ओरिजिनल मेथड लगाओगे, if the original method fails then अगर इंटरनेशनल तो सुप्रीम कोर्ट अपॉइंट करेगा, अगर डोमेस्टिक है तो सर कौन अपॉइंट करेगा, डिस्ट्रिक्ट हाई कोर्ट अपॉइंट करेगा, हाई कोर्ट अपॉइंट करेगा, ठीक है। Then sir what is arbitral award? It is a decision given by the court, वैसा ही होता है same. Sir arbitral award is similar to the judgment given by the court of law. Only a party to the arbitration can challenge an arbitral award. आप चैलेंज कर सकते हो। पहला चैलेंज कहाँ होगा? एटी के सामने, देखो वही लिखा हुआ है, it can be challenge in the following manner. Sir अगर इंटरनेशनल है तो AT and then high court, domestic है तो AT, district court and high court, जो ऊपर पड़ा तो सेम बात है। Sir challenge against arbitral award can be made within within three months, within three months decision आएगा बारह महीने में, चैलेंज कर सकते हो within three months from the date when the award is received, when the award is received by the party, it is received by the party, max extension 30 days more by the court. Uh, within 3 months extension 30 days, जब मिलेगा उसी दिन। अच्छा, there is no, ये एग्जाम में आ चुका है, there is no automatic stay, there is no automatic stay on the enforcement. A party has to specifically request for the stay and the court at the time of granting stay can impose certain condition. तो अगर आपको स्टे ऑर्डर लाने का है डिसीजन पर, ठीक है, तो आपको स्पेसिफिकली रिक्वेस्ट करना पड़ेगा, ऑटोमेटिक स्टे नहीं मिलता, नहीं मिलता। Read point 25 module page 5.23, point 25 read. Sir, where the court is satisfied that the prima facie case is made out that the arbitration agreement or contract which is the basis for the award or making the award was induced or induced affected by the fraud, it shall stay the award unconditionally pending disposal of the challenge. So stay लगा सकती है, stay लगा सकते हैं, मतलब यही है, stay लगा सकती है। So there is no automatic stay, you have to specifically request for the stay order. ध्यान रखना, there is no automatic stay, you have to request for the stay.
Then sir types of arbitral award, types of arbitral award, फिजा फाइनल, एकदम फाइनल कर दिया। इंटरिम, बीच का अवार्ड, कि जब तक फाइनल नहीं आता तब तक टेम्पररी आप डिसीजन ले लीजिए, तो ये जो टेम्पररी वाला इसको आगे फाइनल कर देंगे या इसको खारिज करके नया फाइनल दे देंगे आपको। एस सेटलमेंट, मांडवली कर दिया, क्या हो गया, मांडवली करवा दिया। ए से एडिशनल, एडिशनल मतलब अरे जो बातें थी ना सर वो रह गई, छूट गई, तो पार्टी जाके बोल सकते सर हमको दे दीजिए। सर आप एडिशनल के लिए कितना दिन में जाओगे, थर्टी डेज में जाओगे, थर्टी डेज में, तो उसको अपन फिजा, फिजा। सर एफ से final, it is an award which finally adjudicates the issue submitted for adjudication. Sir there are two types of interim, one which remains in force till the final award is rendered, तो नया फाइनल जाएगा, मतलब ये आगे जाके फाइनल बन जाएगा। Number two, another is final as regards the matter it deals with. एक रिमेन इन एनफोर्स जब तक फाइनल आएगा, तो भैया ये तब तक रहेगा जब तक फाइनल नहीं आता, फिर फाइनल नया आ जाएगा। नंबर टू, इसी को हम आगे जाके फाइनल बना देंगे। Sir settlement, the parties may decide to settle the matter instead of adjudication. The forms of settlement will be made by the part of an award, this is called as settlement award. तो भैया जो भी अग्रीमेंट होगा उसको हम सेटलमेंट में बना देंगे, वो हो जाएगा मैं सेटलमेंट अवार्ड। चौथा additional, if the final award is rendered but later it is find, found that certain disputes are not yet resolved, then the parties can make request to the AT to give an additional award within 30 days from the date of final award. तो आप 30 डेज में आप जा सकते हो एडिशनल अवार्ड के लिए। तो फिजा final interim settlement additional, final interim settlement additional. Sir arbitral tribunal को 12 महीने में डिसीजन देने का है। अच्छा डिसीजन दे दिया, आप खुश नहीं, आप चैलेंज करोगे, चैलेंज करने के लिए आपका टाइम लिमिट है 3 मंथ्स, एक्सटेंशन 30 डेज, 3 मंथ्स एक्सटेंशन 30 डेज, ठीक है। अच्छा जब अपन चैलेंज करें तो पहला चैलेंज एटी के सामने आएगा, एटी के सामने, फिर नीचे हाई कोर्ट अगर, अ, इंटरनेशनल होता है तो। अच्छा अगर डोमेस्टिक होता है तो फिर district court and then high court. Next है मेरा requirement of award, you have to read page 5.28 only for MCQs. Read कर लेते एक बार फटाफट। सर रिक्वायरमेंट्स क्या क्या है? It has to be given by a majority, it must be in writing, signed, dated, heading is important, there should be proper reason, it should be proper reasoned. Sir it must, must not be vague, fake नहीं होना चाहिए, फालतू सारे तुम चांद तोड़ के ले आओ, ठीक है, प्लेन के ऊपर चढ़ के तुमको काम करना पड़ेगा। Sir it should be capable of being performed, it must not be illegal, it must not be illegal. Sir next answer is challenging an award. तो 13 16 34, 13 16 34, 13 16 34, 13 16 34, 13 16 34. So challenge can be made on as per section 13, which is bias against the AT. If AT is favoring one party, then the other party can challenge the award on the grounds of bias. So section 13, bias per. 16. If during the proceedings the AT does not have a required jurisdiction, this can be challenged by the parties. अबे इंटरनेशनल वाला कौन सुनेगा? हाई कोर्ट। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सुन रहा है, साला फालतू। चैलेंज कर सकते हो, चैलेंज कर सकते हो सर। सर डोमेस्टिक वाला सुप्रीम कोर्ट सुन रहा है, चैलेंज कर लो, उनका जुरिस्डिक्शन ही नहीं है, जुरिस्डिक्शन ही नहीं है ना। तो 13 is bias, 16 is jurisdiction, overstepping of jurisdiction, ठीक है। 34, 34 क्या है सर? 3 4 7 ग्राउंड्स है। सेक्शन 34 क्या है? 7 ग्राउंड्स है। सर, पहला है 5 ग्राउंड्स एंड एक सुओ मोटो का 2 ग्राउंड है, 5 एंड 2 ब्रेकअप है। 34 is basically 7 ground, so that's 5 and 2 का ब्रेकअप है। क्या है वो ground sir? Sir parties is under some incapacity, दौरे पड़ रहे, कोविड हो गया है, लकवा मार गया, कुछ भी हो गया sir. The basic necessity is invalid arbitration agreement. साला आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट ही इनवैलिड है तो, तो सर डिस्प्यूट ही नहीं हो सकता ना, क्योंकि मेन इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट क्या आपका आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट होना चाहिए, या तो आर्बिट्रेशन क्लॉज के थ्रू या फिर सबमिशन अग्रीमेंट के थ्रू। आपका बेसिक इंग्रेडिएंट ही खराब है तो सर कैसे आप डिस्प्यूट कर सकते हो? आप चैलेंज कर सकते हो। Sir parties is not given proper notice about the appointment procedure, notice ही नहीं दिया, मेरे को बताया नहीं, हमसे किसी ने कहा ही नहीं। चौथा, award deals with the disputes not submitted for arbitration. 15 बातों में लड़ाई थी तो हमने 10 ही बातें सबमिट की, 1 टू 10 ही की, 11 पे डिसीजन दे रहा है। अब जो तेरे को बोला ही नहीं तो उस पर डिसीजन दे रहा है, चैलेंज करो। अच्छा, 80 और the procedure was not as per the law, the arbitral tribunal और the procedure was not as per the law. 5 grounds, incapacity है, इनवैलिड आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट हो गया sir, party is not given proper notice हो गया, award deals with dispute not submitted for arbitration and the procedure is not as per law. 2 grounds, the subject matter of the dispute which is can not be arbitrated, जैसे मैट्रिमोनियल मैटर्स हो गए, क्रिमिनल मैटर्स हो गए, रेप वाले केसेस हो गए। अच्छा, the award is in contravention of public policy of India, आप चैलेंज कर सकते हो। तो 7 ग्राउंड्स है सर। चैलेंज करने के लिए क्या है, ध्यान से सुनना भी सर। 3 है, 13, 16, 34। 13 किस पर है बेटा? बायस पर है, बायस। 13 किस पर है? बायस पे। 16 किस पे है सर? ओवरस्टेपिंग ऑफ जुरिस्डिक्शन पर है। 34 में 3 प्लस 4 7 ग्राउंड्स है, 7 का ब्रेकअप है 5 एंड 2। 5 में क्या है सर? इनकैपेसिटी है, इनवैलिड आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट है, नोटिस नहीं दिया है वहां पर, प्रोसीजर इनवैलिड है, it is not as per law and it is not, it deals with dispute which is not submitted for arbitration. अच्छा, दो ग्राउंड कौन से सर? एक ऐसा बात है जो कैनॉट बी आर्बिट्रेटेड, दूसरा it is against the public policy of India. तो आप अपील नहीं फाइल कर सकते, आप चैलेंज कर सकते हो सर। 13, 16, 34, 34 में 3 प्लस 4 7 ग्राउंड है, 5 एंड 2 का ब्रेकअप है। चैलेंज कहाँ होगा? पहले 80 में, फिर district court, high court and high court. I hope ये क्लियर होगा। अपॉइंटमेंट की बात होती है पहले ओरिजिनल मेथड लगेगा, अगर ओरिजिनल मेथड फेल होता है then supreme court for international and high court for domestic. Sir जब अपन ने चैलेंज किया तो क्या हो सकता है? हमको पता है, तो सेट असाइड हो सकता है, कंफर्म हो सकता है, मॉडिफाई हो सकता है, ये तीन तो हम हर जगह पढ़ते ही है। रेमिट बैक भी हो सकता है, remit back to 80, remit back to, वापस एक बार तो सुन लेना, सेट असाइड मतलब कैंसिल, कंफर्म मतलब एज इट इज, मॉडिफाई मतलब चेंज, और रेमिट बैक मतलब वापस 80 के पास आ सकता है। सर Enforcement can happen as per CPC 1908 in the same manner as it were a decree of the court, मतलब decision of the court. It will happen as per CPC 1908. अपन ने वो कंसिलेशन में भी सीखा था कि कंसिलेशन का जो सेटलमेंट अग्रीमेंट होता है it will be enforced as an arbitral award. Arbitral award कैसे होता है? It will be enforced as per CPC 1908. जैसे सीपीसी 1908 में प्रोसीजर दिया वैसे आप इसको इंप्लीमेंट करोगे CPC 1908 as if it were a decision of the court. Decree मतलब डिसीजन, खत्म। आई थिंक क्लोज टू सवा घंटा लगा अपने को, खत्म हो गया, हो गया खत्म। पूरा चैप्टर मैंने आपको करा दिया। जो जो एग्जाम्पल्स देखने थे वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, मैंने मैपिंग कर रखे, जिसके पास भी नोट्स है अब वहां से एग्जाम्पल देखो, कॉन्सेप्ट समझो, हाथ का एग्जाम्पल देखो, solve the question whatever is given in your question bank, module, teacher का बुक, ऑथर का बुक, मेरा बुक, इतना कर लो बहुत है। तो यहाँ पर मैंने आपको और दो चैप्टर्स करा दिए, फॉर्मूला हो गया हमारा और आर्बिट्रेशन हो गया। 3 से लेके 6 मार्क की वेटेज करता है आर्बिट्रेशन और 10 से लेके 12 मार्क वेटेज करता है फॉर्मूला। तो मोटा मोटी आपका यहाँ पर 15-16 मार्क और कवर हो गए इस लेक्चर में, ठीक है। सो इस वीडियो को पसंद आया तो डू लाइक करना, comment, share with your friends and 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 guys aim for a rank, aim for a rank, aim for a rank, क्योंकि अब की बार आखिरी बार, अब की बार मैं पार, ठीक है। Bye guys, I will be coming up with the new videos very soon. अगली रिकॉर्डिंग में आपको नए चैप्टर्स और सिखाऊंगा आपको। कूल है, बाय बाय, टेक केयर।